ऑलराइट, क्या हाल चाल चल रहा है भाई? आज के इस वीडियो में तुमको बताने वाला हूं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज का, जो कि एक लेटेस्ट अपडेट आया हुआ है। तो इसके अंदर बहुत ही लाइक एक कमाल का फीचर आया कि जिससे तुम कभी भी एनी टाइम डाउट पूछ सकते हो। तो बेसिकली सबसे पहली बात तो ये फीचर टोटली फ्री है, मतलब तुमको इसके लिए कोई एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन की जरूरत नहीं, कोई एक्स्ट्रा कॉस्ट देने की जरूरत नहीं है। सिर्फ तुमको ऐप डाउनलोड करने के बाद में अनलॉक करना है इसको using the code PC zero zero one. तो बेसिकली ऐप के अंदर बहुत सारे फ्री फीचर्स होते हैं, तो उन फ्री फीचर्स को देखो, अलग अलग टाइप के फीचर होते हैं ऐप के अंदर। एक तो होता है फ्री फीचर जिसमें तुम्हारी स्पेशल क्लास होती है, लाइव क्विज होती है, अब ये डाउट वाले फीचर होते हैं, ये सारी चीजें होती है। उसके बाद में कुछ होते हैं जो प्लस सब्सक्रिप्शन में होते हैं, और जो कुछ होते हैं वो होता है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में। तो जब भी तुमको किसी भी टाइप का कोर्स अनलॉक करना हो या किसी भी टाइप का सब्सक्रिप्शन अनलॉक करना हो, तो वहां पर तुमको कोड यूज करना है P C zero zero one. तो बेसिकली अगर तुम फ्री कोर्स पे P C zero zero one apply करते हो तो मतलब जितनी भी फ्री फैसिलिटीज, जितने भी फ्री फीचर्स वो सब अनलॉक हो जाएंगे। और अगर तुम किसी पेड सब्सक्रिप्शन पे P C zero zero one code लगाते हो तो तुमको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो बेसिकली अभी मैं तुम लोगों को बताने वाला हूं कि बेसिकली आज का डाउट फीचर काम कैसे करता है। तो सबसे पहली बात तो ये सिर्फ नाइन्थ या टेंथ के लिए नहीं है, ये पूरी सिक्स्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के लिए सबके लिए वैलिड है। तो ये एक बहुत ही तगड़ी चीज है कि मतलब आप कोई सी भी क्लास में हो, मैक्सिमम जो क्लास स्पैन है सिक्स टू ट्वेल्व वाला वो ये कवर कर लेता है एक ही बार में। अब देखो बेसिकली इसके मेन मेन फंडे क्या क्या है कि भैया ये आस्क डाउट फीचर है क्या। क्या भैया मैं एक ही बार डाउट पूछ सकता हूं, दस बार पूछ सकता हूं, पचास बार पूछ सकता हूं? भाई आप अनलिमिटेड डाउट पूछ सकते हो, कितने भी डाउट पूछ सकते हो। दूसरी बात, क्या मैं डाउट सिर्फ तभी पूछ सकता हूं जब कोई क्लास चल रही होगी? नहीं, ऐसा भी जरूरी नहीं है। आप डाउट्स किसी भी टाइम पे पूछ सकते हो। मतलब मान लो कि रात की तीन बजे आउट ऑफ नोवेयर अगर आपकी पढ़ने की इच्छा हो, अगर आप पढ़ रहे हो रात की तीन बजे और अगर आपको बीच में डाउट आ जाता है तो आपको वेट नहीं करना है किसी भी क्लास के चालू होने का, आप कभी भी उस टाइम पे ऐप खोल के अपना डाउट पूछ सकते हो। ठीक है, तो ये सबसे बात अच्छी बात है। तीसरी चीज कि आपको हाई क्वालिटी वीडियो सॉल्यूशन मिलेंगे, मतलब ऐसा ही नहीं कि सिर्फ वहां पे लिखा हुआ आंसर, आपको वीडियो सॉल्यूशन भी मिलेंगे। और मान लो बाय चांस कि अगर आप कोई नया क्वेश्चन लेके आया तो जो कि आपने प्रकट कर दिया वहां पे ऐप के ऊपर, वो ऑलरेडी था नहीं, तो उसका भी सॉल्यूशन आपको बहुत ही चंद मिनटों में देखने को मिल जाएगा। और फिर इसी के साथ आप कंट्रीब्यूट भी कर रहे हो कि बाकी अगर किसी ने वो क्वेश्चन सर्च किया तो उसको वीडियो सॉल्यूशन इमीडिएटली मिल जाएगा। मतलब जितना हो सके आप उतना डाउट इसमें पूछ सकते हो, आपको डायरेक्ट एग्जैक्ट मैच मिलेगा उस क्वेश्चन के लिए। ठीक है, सेम वैल्यूज के साथ में आपको सॉल्यूशन मिलेगा। कई बार क्या होता है कि हमको बोल देते हैं कि भैया फॉर्मूला इसको लगा के देख लो, पर वो भी नहीं हो पाता है। तो वैसे केस में आपको एग्जैक्ट सेम वैल्यूज के साथ में चीज देखने को मिल जाएगी। Obtain instant and accurate solutions to lakhs of question, ढेर सारे क्वेश्चन, मतलब मैक्सिमम जितने भी क्वेश्चन होते हैं, देखो सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक में मैक्सिमम जो क्वेश्चन होते हैं ना वो वही रिपीटेड गोल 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 घूमे हुए होता है। तो ये सबसे तगड़ी चीज है। और बाकी अगर आपको होमवर्क में कोई असिस्टेंस चाहिए, मतलब ऐसा भी नहीं कि सारे होमवर्क के क्वेश्चन आप उसमें देख रहे हो, बट एक तरह से क्या होता है कि जब आप होमवर्क कर रहे होते हो और मान लो कोई क्वेश्चन आप बहुत बुरी तरीके से अटक गए कि आप एक दो घंटे से लगे हुए पर वो हो नहीं रहा, तो ऐसे में आप आस्क डाउट कभी भी खुद सेल्फ डिपेंडेंट होकर अपनी ऐप के थ्रू उसको यूज कर सकते हो। इस फ्री फीचर को करना क्या है आपको, आस्क डाउट फीचर के लिए अपनी ऐप में जाना है। ऐप के अंदर सबसे पहले आपको अगर अनलॉक करने का पूछ रहा है तो आपको ये कोड लगाना है P C zero zero one, क्योंकि ये फ्री फीचर है, इसको अनलॉक करने के लिए एक कोड लगाना पड़ेगा। भाई ये राइटिंग थोड़ी सी गंदी आ रही है, ठीक है, I don't know why it is liking, but anyway P C zero zero one, Pranay Chauhan का P C zero zero one, आपको आस्क डाउट पे क्लिक करना है। उसके बाद में तुमको टेक अ पिक्चर का ऑप्शन मिलेगा।
ये देखो स्टेप टू दिख रहे हैं यहाँ पे, बिल्कुल क्लियरली यहाँ पे देख रखा, बहुत ही शानदार प्रेजेंटेशन बनी हुई है। तो आपको टेक अ पिक्चर पे क्लिक करना है और फिर उसके बाद में जो भी फोटो है आपको अपनी गैलरी में से या फिर गैलरी में से भी ले सकते हो। जैसे मान लो आपको किसी और ने क्वेश्चन भेजा तो आप वो भी कर सकते हो। दूसरी चीज आप खुद फोटो भी ले सकते हो। और आपने जब फोटो लिया उसके बाद में आपको क्रॉप करना है कि वो क्वेश्चन कहां पे है। जैसे कि आपने बुक का फोटो लिया, आपको डायरेक्टली बस अपनी बुक का फोटो लेना ऊपर से क्लियर तरीके से और क्वेश्चन सिलेक्ट कर देना कौन सा है। अब यहां पर आपको क्वेश्चन जैसे आप सिलेक्ट करोगे तो क्वेश्चन ऑटोमेटिकली फीड हो जाएगा और आपको उसका जो आंसर है वो बहुत जल्दी मिल जाएगा। एक ऑटोमेटेड टाइप बॉट टाइप का तुम समझ सकते हो। तो वो एक बहुत तगड़ी चीज लगी मुझे, मतलब पर्सनली मुझे बहुत सही लगा ये। अब इसके अंदर ये काम करना कि यार एक बार में सिर्फ एक ही डाउट पूछना, वरना ऐप जो है वो कंफ्यूज हो जाएगी कि आपको क्वेश्चन कौन सा एग्जैक्टली। ठीक है, अगर किसी क्वेश्चन के सब पार्ट्स हैं तो उनका एक एक क्वेश्चन के रूप में आप उनसे पूछो। मतलब जैसे कि question two A question two B, अगर वो दोनों क्वेश्चंस अलग अलग है टोटली, एक दूसरे से रिलेटेड नहीं है, तो क्वेश्चन टू ए अगर आपको पूछना है तो आप पहले उसको पूछो, फिर क्वेश्चन टू बी ऐसा करके पूछो। उसके बाद में आपको देखो, अगर आपको कोई एमसीक्यू है तो आपको सारे ऑप्शंस भी उसके अंदर दिखने चाहिए। ठीक है, मतलब समझ रहे हो ना कि एमसीक्यू क्वेश्चन है तो आपको ऑप्शंस भी दिखने चाहिए, तभी आप एबीसीडी आंसर वहां पे पता लगा पाओगे क्या है। सब पार्ट्स मैंने बता दिया। और फिर आप डायरेक्टली किसी भी बुक या फिर सॉफ्ट कॉपी से भी ले सकते हो। मतलब मान लो अगर आप किसी पीडीएफ से पढ़ रहे हो तो आप पीडीएफ का भी स्क्रीनशॉट या फोटो लेके छोटा सा जो उतना उतना क्रॉप करके उसको डाल सकते हो, तो भी काम हो जाएगा। और ये अनअकैडमी की ऐप होगा टोटली फॉर फ्री। बस ये मत करना कि आपने एक ही क्वेश्चन के अंदर ढेर सारे डाउट्स पूछ ले, मतलब पांच दस क्वेश्चन लिखे और आपने डाउट पूछ ले तो वो थोड़ा कंफ्यूजिंग होगा। और हैंड रिटन क्वेश्चन मत डालना, मतलब क्या होता है कि ऐप के लिए डिटेक्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए जितना हो सके प्रिंटेड का यूज करना और ब्लर्ड इमेजेस या फिर ऐसा इनकम्प्लीट क्वेश्चन डालना, पूरे के पूरे जो लेटर्स हैं वो क्लियरली दिखें तो आप उसको इजीली यूज कर सकते हो। अगर आपको ये फीचर अनलॉक करना है तो एज I said आपको ये कोड यूज करना पड़ेगा पीसी जीरो जीरो वन। एक काम करो, देखो मैं बहुत ही तगड़ी चीज बताता हूं, अभी अगर तुमको कोई डाउट नहीं भी है तो भी एटलीस्ट ऐप के अंदर वो फीचर अनलॉक करके रख लो, ठीक है, ताकि बाद में जब आपको अर्जेंटली डाउट लगे तो ऐसा ना हो कि आपको इधर उधर ढूंढना पड़े। तो क्या करो कि तुम पीसी जीरो जीरो कोड डाल दो और कोई सा भी एक रैंडम सा अपना आ, कोई सा भी एक मान लो कोई भी डाउट पूछ के देख लो, ताकि आपका जो फीचर है वो अनलॉक हो जाए, फिर बाद में आपको जब भी जरूरत पड़ता है आप यूज कर सकते हो। But at least for now आप अनलॉक करने के लिए पीसी जीरो जीरो कोड डाल दो और कोई सा भी एक रैंडम डाउट पूछ लो किसी भी चैप्टर का, किसी भी क्वेश्चन का, सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक, तो वो आप कर सकते हो। और अगर आपको कोई सब्सक्रिप्शन भी लेना है तो ये जो पीसी जीरो जीरो कोड मैं बता रहा हूं, इससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा ओनली फॉर फरवरी 2021। तो मेक श्योर कि अगर आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो this is the best time to get a subscription, क्योंकि एनीवे उसके जो प्राइस है वो बढ़ने वाले हैं, जैसे कि तुम लोग पता ही होगा ऐप पे नोटिफिकेशन भी आ गया, और तुम दस परसेंट का डिस्काउंट भी अवेल कर सकते हो। तो मान लो अगर कोई सब्सक्रिप्शन, और दस परसेंट का डिस्काउंट अनलिमिटेड है, मतलब इसके कोई कैप नहीं है कि ten percent up to five hundred, ten percent up to thousand. मान लो दस हजार का सब्सक्रिप्शन है तो आपको बिल्कुल टेन परसेंट फ्लैट एक हजार रुपये ऑफ मिल जाएगा। मान लो अगर तुम चालीस हजार का कोई सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो तुमको वहां पर चार हजार फ्लैट सब्सक्रिप्शन फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ऐसी कोई कैप नहीं लगी हुई कि सिर्फ एक हजार ही मिलेगा, दो हजार ही मिलेगा। तो एक सबसे तगड़ी चीज तगड़ी चीज है, तो डेफिनेटली आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और बस इतना ही है, डेफिनेटली आज का डाउट का फीचर चेकआउट करना, it's totally free to use. एक बार ऐप में उसको करके देख लो ताकि अनलॉक हो जाए, ताकि बाद में जब जरूरत पड़े तो आपको इधर उधर कोड ढूंढने के लिए भागना ना पड़े। तो with this, thank you for watching this video, I hope you liked it. और अगर इसके बाद में कोई सेशन है, अगर ये वीडियो किसी सेशन के पहले चल रहा है तो मेक श्योर आप सेशन को देखना कंटिन्यू करो, अदरवाइज एंजॉय करो। Thank you.
ऑल राइट, क्या हाल चाल चल रहे हैं भाई? बहुत सही, बहुत सही, बहुत सारे लोग आ चुके हैं, बहुत ही प्यारी बात है ये तो। हेलो अंश, हेलो मुकुल, चेतना कुमार हाय, ध्रुव हाय, किसना हाय, वैभव हाय भाई कैसे हो, कनिष्का हाय, कनिष्का, शिवम, मुकुल, रोहन, हाँ भाई सबको पहचानता हूं मैं, ठीक है, सबके नाम याद है मुझे। <laughs> ओके आफ्टरनून सर, thank आप thank you को बोल रहा हूँ यार, मैं thank you को बोल रहा हूँ, मैं पागल हो गया हो गया मैं। <laughs> चलो कनिष्का I am boy, नहीं नहीं भाई ये कनिष्का भी है हमारे बीच, शायद नाम ऊपर गया, ठीक है। आज हम करने वाले हैं पूरा का पूरा केमिस्ट्री खत्म, उठा के फेंक देंगे पूरी तरीके से, और बिल्कुल तुम्हारा जो जीवन है वो हो जाएगा बिल्कुल सॉर्टेड सा, ठीक है। Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon भाई, क्या हालचाल? पहले तो भाई बताओ आपकी एनर्जी कैसी है सब लोगों की, ठीक है। हमको हमारी एनर्जी को सुपर डुपर हाई रखना है, लाइक कर करके बताते जाओ, ठीक है। धक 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 लाइक कर दो, ठीक है। आ, क्या है यहाँ पढ़ने कौन आया? मैं तो चिल करने आया हूं। अक्षय क्या बात है भाई, मतलब वही चिल करते करते पढ़ेंगे यार, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही चिल करेंगे, ठीक है। चिल भाषा के अंदर हम पढ़ाई को ऐसे इंटरलिंक कर देंगे कि बिल्कुल जीवन जो है बहुत ही सही हो जाएगा। कितने चैप्टर होंगे आज भाई? ग्रैंड फुल तीनों चैप्टर, ठीक है, ऑल थ्री चैप्टर्स कर लेंगे आज हम केमिस्ट्री के, तो बिल्कुल जीवन जो है सॉर्टेड है, कोई दिक्कत नहीं है। और जितने लोग आ रहे हो, जितने लोग ज्वाइन हुए हो, जिनकी एनर्जी हाई है, तुमको एटलीस्ट 15 से 20 मिनट इस सेशन के अंदर बैठे रहना है, उठ के मत जाना, क्योंकि जो उठ के चलेगा वो रिग्रेट करेगा, क्योंकि हम 3 घंटे में चिल करते करते सेशन कंप्लीट करेंगे, ठीक है। 3 घंटे से भी कम है भाई, 2:30 में, ठीक है। चलो क्या लिखा है ये, आप चिल्ला दो तो फीलिंग आती है, एनर्जी सारी की एनर्जी हाई हो जाती है। ओके और थोड़ा चिल्ला लूंगा भाई, आज तो हमने खाना भी नहीं खाया, आज हम बिना खाना खाया चिल्लाएंगे, ठीक है। और मेरी बात सुनो, जितने भी लोग अभी देख रहे हो, आज मुझे शाम को 6 बजे Unacademy 9th and 10th YouTube channel के ऊपर तुम सब चाहिए, क्योंकि उस पर हम करेंगे फिजिक्स के जो बाकी के 2 चैप्टर के क्विज है ना वो, ठीक है। तुम्हारा क्या होगा, कंसेप्ट इससे झड़ जाएगा थोड़ा, ठीक है, तुम्हारे जो जाले हैं दिमाग के वो सब झड़ जाएंगे, तो बढ़िया शानदार तरीके से फील आ जाएगी, ठीक है। चलो आप चिल्लाओ मत, स्पीकर फट जाएगा भाई, आवाज कम कर लो, बट हम चिल्लाना कम नहीं, मतलब <laughs> ठीक है नहीं चिल्लाएंगे यार, तुम लोग बोल रहे हो तो। और भाई जितने भी लोग देख रहे हो यार, जितने भी लोग सेशन को ना बिना लाइक किए छोड़ के चले जाते हो, ठीक है, ऐसा मत किया करो यार, ठीक है। वॉइस is not audible भाई, आ रही है आवाज तो यार, मेरे हिसाब से सही चल रहा है, आ रही है ना आवाज? अरे यस यस लिख के बोलो, आ रही है। आ जाऊंगी शाम को 6 बजे, यस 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 यस। चलो आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। ये टेलीग्राम चैनल है, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि टेलीग्राम चैनल भैया कहाँ है, कैसा है, ठीक है। ऐप तुम्हारे पास में होपफुली होगी, यहां से तुम स्पेशल क्लास एक्सेस कर सकते हो इस तरीके से। और इट्स हाई टाइम, जैसे एनर्जी हम सबकी हाई है ना, वैसे ये टाइम भी हाई है, तो मेक श्योर कि अगर तुमने अभी तक कोई सब्सक्रिप्शन लिए नहीं लिया है तो थोड़ी सीरियस प्रिपरेशन कर लो।
एक महीने का सब्सक्रिप्शन फिर से लाइव करवा दिया गया है तुम्हारे लिए, जो सिर्फ तुमको तीन हजार का पड़ेगा, पर उसमें मैं हूं तुम्हारा भाई, तुमको डिस्काउंट दिलवाएगा। तुमको P C zero zero one code लगाना है, चाहे जो सब्सक्रिप्शन लेने की इच्छा हो, तो तुमको फ्लैट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा कोई से भी सब्सक्रिप्शन पे, ठीक है। तुम्हारे भैया दीदी वगैरह को भी लेना हो ना कोई सब्सक्रिप्शन यूपीएससी वगैरह का किसी भी चीज का, तो तुम मेक श्योर कि तुम ये कर सकते हो, ठीक है, ये वाला कोड यूज कर सकते हो पीसी जीरो जीरो वन। तो मेक श्योर भाई, इसमें बहुत सारे तगड़े तगड़े फीचर्स है, डेडिकेटेड डाउट सॉल्विंग सेशन है, टेस्ट सीरीज है, क्विजेस है, ये सब ढेर सारी चीजें हैं। तो मेक श्योर कि तुम प्लस सब्सक्रिप्शन लो, बहुत ही टॉप एडुकेटर्स वहां पर तुमको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए तुम सब्सक्रिप्शन चेकआउट कर सकते हो। मैं तुमको रिकमेंड करता हूं कि तुम छह महीने का या बारह महीने, ज्यादा जितने ज्यादा महीने का लोगे उतना सस्ता पड़ता जाएगा, ठीक है। जैसे आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी है, ये थोड़ा सा महंगा है क्योंकि इसमें एक्स्ट्रा फीचर्स भी एडेड है, ठीक है। तो ये भी सब्सक्रिप्शन तुम चेकआउट कर सकते हो। इसमें भी तुमको वही सेम कोड लगाना है P C zero zero one for extra ten percent discount, ten percent unlimited discount. मतलब ऐसी कोई कैप नहीं है कि टेन परसेंट अप टू पांच सौ रुपए ना, अगर पचास हजार का कोई सब्सक्रिप्शन है तो पांच हजार रुपए ऑफ हो जाएगा तुमको, ठीक है। तो मेक श्योर कि तुम्हें टेन परसेंट वाला कोड लगा रहे हो सब जगह। चलो बहुत ही बढ़िया भाई, ये कॉम्बो सब्सक्रिप्शन भी आया है जिसके अंदर नाइन ट्वेल्व, मतलब ये जो तुम्हारा सीबीएसई वाला पोर्शन है वो प्लस फाउंडेशन दोनों एक साथ तुमको देखने को मिल जाएगा। तो इसकी प्राइस एक साल की सिर्फ ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज है, मतलब एक महीने का तुमको सिर्फ दो हजार एक सौ रुपए देना है, ठीक है। तो इसमें भी अगर तुम कोड लगा देते हो तुमको एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट, मतलब ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड में तुमको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलकर कितना हो जाएगा, टू छब्बीस रुपए डिस्काउंट हो जाएगा, ठीक है, ओके। और ये बुक क्लास का फीचर जो है, मैं टेंथ वाले जितने भी भाई बंधु हैं तुम्हारे टेंथ वाले, उन सबको बोल देना कि मैं बुक क्लास के अंदर बहुत सारी क्लासेस लेने वाला हूं, ठीक है। चलो तो और फ्री अनलॉक, जो भी कंटेंट तुमको अनलॉक करना है ऐप के ऊपर, उसके लिए तुमको ये डालना पड़ेगा कोड। जैसे किसी की भी स्पेशल क्लास तुमको अनलॉक करनी है तो तुम ये पीसी जीरो जीरो वन कोड डाल सकते हो और अनलॉक कर सकते हो, ठीक है। बताओ क्या कोड है, सब लोगों को याद हुआ कि नहीं हुआ पीसी जीरो जीरो वन? <laughs> और मेरी बात सुनो, it is a three hour long class भाई, मेरे हिसाब से तीन घंटे के पहले ही कर लेंगे, क्योंकि आज हम चलेंगे बहुत ही खतरनाक स्पीड में, क्योंकि हमने बहुत आराम आराम से पूरा केमिस्ट्री किया है। आज हम करेंगे बस फटाफट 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 रिवीजन। तो जितने भी लोग अभी देख रहे हो, मैं तुम लोगों से ये रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर तुमको लग रहा है कि अरे यार कौन बैठेगा एक दो घंटे, तो मैं तुमको बोल देता हूं कि वैसे भी तुम एक दो घंटे कुछ खतरनाक कर नहीं लोगे, ठीक है। अगर तुमको दोस्त बुला रहे तो उनको बोलते कि भाई शाम को मिलेंगे, ठीक है। कोई तुमको घर वाले परेशान कर रहे तो उनको बोल दो कि बाद में परेशान करना, क्योंकि अभी दो घंटे बैठ के मैं अपना रिवीजन करने वाली हूं या रिवीजन करने वाला हूं, ठीक है। चलो अच्छे से पढ़ाओ भाई, अच्छे से। चलो Afra just subscribe using PC zero zero one code. Afra कोई तो है जिन्होंने सब्सक्रिप्शन लिया है, ये मेरे पास में आ गया है, ठीक है भाई। हम उस स्पीड से रिवीजन करेंगे कि हमारी एग्जाम आने वाली है, ठीक है। चलो ओके, तो आ, उठा के पटक देंगे भाई, पूरी तरह उठा के पटक देंगे। तो मेरे हिसाब से ना हमको चलना चाहिए थ्री टू वन, ये सबसे सही स्ट्रेटेजी मैं तुमको हमेशा बता चुका हूं। structure of atom पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद में atoms and molecules कर लेंगे, फिर is matter around us pure कर लेंगे। जो टॉपिक इंपॉर्टेंट है उस पर हम एक्स्ट्रा फोकस करेंगे, और जो थोड़े बहुत ऐसे हल्के फुल्के हैं उस पर हमको ज्यादा फोकस करने की जरूरत नहीं है। इसके पहले मैं तुम लोगों को बता दूं, स्टार्ट करने से पहले आ, थोड़ा सा भैया, थोड़ा सा आप है ना टीज कर रहे हो फालतू में, ठीक है। <laughs> ठीक है, शाम को छह बजे Unacademy ninth and tenth channel के ऊपर मैं लेने वाला हूं एक क्विज। उस क्विज के अंदर हम लाइक्स का टारगेट रखेंगे पांच सौ लाइक्स का।
तो जितने भी लोग अभी देख रहे हो ना भाई, तुम लोगों को 500 लाइक्स लाके देना है यार उसको इसके ऊपर। आज शाम को 6 बजे लाइव होने वाली है, ठीक है। चलो हाय सर, तान्या का कब से अपने ड्रेस ट्राई करते पापा के फोन से आ, फिर स्टार्ट कर लिया। ओके आर्यन, आर्यन मतलब तान्या। चलो बस एक बार करो, रेस्ट दे दो भाई। चैप्टर टू भी करेंगे भाई, तो मेरे हिसाब से हमको ना थ्री टू वन चलना चाहिए। पहले थर्ड चैप्टर, सेकंड चैप्टर। भाई नोट्स की खुशखबरी मैंने तुमको बताया था ना, आज या कल में तुमको मिल जाएगी, ठीक है। नोट्स की खुशखबरी जो अनाउंसमेंट है वो तुमको आज या कल में मिल जाएगी। थ्री टू वन चले, ठीक है। चलो लाइक कर दो, फिर हम स्टार्ट करते हैं थ्री टू वन, ठीक है। जल्दी स्टार्ट करेंगे और आराम आराम से चलेंगे। देखो जितना हमको है ना, मेरा टारगेट है ढाई घंटे के अंदर सब कंप्लीट करना। ढाई घंटे के बाद फिर हमारी दूसरी क्लास है, तो हम ढाई घंटे के अंदर सब कुछ कंप्लीट कर लेंगे। structure of atom से स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। भैया आप नहाए नहीं क्या कल वाले कपड़े? भाई मेरे पास में दो जैकेट है और दो टी शर्ट है, ठीक है। और वैसे भी हम लड़के हैं <laughs> ठीक है। वैसे तो मैं नहा लिया हूं आज, बट हमारा कितना सही होता है ना लड़कों का, कोई दिक्कत ही नहीं होती जीवन में नहाने धोने की, ठीक है। वैसे नहा लेना चाहिए, ऐसी बात नहीं है कि नहीं नहाते हैं, नहा लेते हैं, बट क्या होता है कि चिल रहता है। थ्री टू वन या फोर थ्री टू, भाई फोर थ्री टू वही यार, इतना भावुक मत हुआ करो। चलो करें, ओके। तो चलो स्टार्ट करते हैं। Let's go in five four three two one. Okay, structure of atom, what's gonna happen in the next few minutes. पहले मैं तुमको एक्चुअल देखो इस चैप्टर के अंदर, अब चलो ध्यान से थोड़े पढ़ाई के मोड में आ जाता है <laughs> नहीं <laughs> ऐसे करते हैं, ठीक है। हम थोड़े पढ़ाई के मोड में आ जाते हैं। अब मेरी चाय कहाँ है भाई, वो मेरी चाय वो नहीं है यार, अभी सेशन के बाद पियेंगे थोड़ी देर, ठीक है। पोल भी दे देंगे भाई बीच में, लाइक करते जाओ, लाइक करते जाओ, वन के के ऊपर दिखना चाहिए यहाँ पे, मजा आएगा, ठीक है। बहुत सही, बहुत सही, बहुत ही सही। ओके, तो structure of atom, atoms की विस्तृत चर्चा, ठीक है। इस चैप्टर के अंदर हम क्या करने वाले, जो एटम है हमारा उसके बारे में थोड़ी डिस्क्रिप्टिव चर्चा करने वाले। चलो एक काम करता हूं, बॉटल ये रही भाई, बॉटल ये रही <laughs> बॉटल ये रही। हेलो भैया, कल मेरा एग्जाम था, बहुत अच्छा गया, thank you thank you thank you thank you thank you, ठीक है। अभी मेरी बात सुनो, मैं तुमको पहले बता देता हूं कि तुम्हारी जो तीनों चैप्टर केमिस्ट्री के, उसका सार क्या है। उसका सार कुछ ऐसा है कि हम पहले तो atoms की चर्चा करते हैं, ठीक है, फिर उसके, उसके बाद में हम atoms से बने मॉलिक्यूल्स की चर्चा करते हैं, ठीक है, फिर हम उन मॉलिक्यूल्स और एटम से बने एलिमेंट्स की चर्चा, एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स की चर्चा करते हैं, ठीक है, फिर हम उन एलिमेंट्स को मिक्स करके देखते हैं कि ये मिक्सचर कैसा है, ठीक है, या फिर उनको रिएक्ट करके देखते हैं, ठीक है। तो बेसिकली है कुछ नहीं, हमको atoms से ही, atoms के ऊपर ही हमारी पूरी कहानी जो है वो विस्तृत तरीके से लिखी हुई है, और उसमें हमको धीरे धीरे आगे बढ़ना है। जैसे एटम से हमने मॉलिक्यूल बना लिया, मॉलिक्यूल से हमने एलिमेंट और कंपाउंड बना लिए, और एलिमेंट और कंपाउंड को हमने मिक्स वगैरह रिएक्ट वगैरह करके अलग अलग चीजें ढूंढ के निकाल ली, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया। बायोलॉजी, Hi sir, it was fabulous really, thank you. कल Kakul, Kakul, I am sorry if I pronounce your name wrong. Anyway, ठीक है, चलो तो पहला, तो तुम्हारी जो केमिस्ट्री है ना उसमें ना चैप्टर्स उल्टे लिखे हुए हैं, मेरे हिसाब से ना इस टाइप से होना चाहिए था। अगर मैं तुम्हारी किताब लिखता केमिस्ट्री की तो मैं पक्का ऐसे ही लिखता, पर कोई बात नहीं, मेरे को वो चांस मिला नहीं, बट मुझे चांस मिल चुका है कि मैं तुम लोगों को समझा दूं। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं structure of atom की, ठीक है। तो पहले हमें ना atoms की चर्चा करते हैं, फिर एटम से मॉलिक्यूल्स की, फिर इससे इसकी और इससे इसकी, ठीक है। हम बिल्कुल अंदर से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलो करें स्टार्ट भाई। एनर्जी सब है ना हाई थोड़ी उठा लो अपनी अपनी, सब ऐसे ऐसे ऊपर करके, और अब हम शुरू कर लेते हैं। वैसे दस मिनट हो गए हमारी क्लास को। ओके, बहुत बढ़िया, चलो हाँ यहां पे हम, ठीक है। तो पहले तो मैं तुमको बताता हूँ structure of atom होता कैसा है। मैं तुमको पहले बता देता हूं कि एटम कैसे होता है। अब ये मत बोलना भैया ऐसा क्यों होता है, मैंने नहीं बनाया <laughs> ठीक है, ये तो बस बना बनाया मिल गया हमको लाखों करोड़ों सालों से। एटम कुछ ऐसा होता है, ये क्या बना दिया भैया सर्कल, अरे स्फेरिकल होता है, ठीक है। कुछ कुछ चीजें नोट करते जाओ कि एटम जो होता है उसका स्ट्रक्चर स्फेरिकल होता है, ठीक है। अब इस एटम के बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में क्या होता है, सेंटर में क्या होता है, न्यूक्लियस, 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 ठीक है। प्रणय भैया फॉर एनसीईआरटी बुक्स <laughs> न्यूक्लियस होता है, ठीक है, सेंटर में न्यूक्लियस होता है, ओके। अब ये जो तुम्हारा एटम है इसके आसपास, ठीक है, ऐसी ऑर्बिट्स होती है, ठीक है, ऑर्बिट्स होती है। अब इन ऑर्बिट्स में घूम रहे होते हैं इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो ये तुमको देखना है किसके साथ दिख रहा है। अरे ये तो सोलर सिस्टम जैसा दिख रहा है। सोलर सिस्टम को हिंदी में क्या बोलते हैं? अरे सोलर सिस्टम को हिंदी में क्या बोलते थे यार, सोलर कुछ तो मस्ती सा ही नाम था उसका यार। अरे हाँ हाँ हाँ, सौर मंडल, सौर मंडल, ठीक है, हाँ सौर मंडल। ब्रह्मांड तो पूरे ब्रह्मांड को बोलते हैं, मतलब पूरी दुनिया को सौर मंडल बोलते हैं इसको, ठीक है। तो ये सोलर सिस्टम दिख रहा है, ये देखो बीच में हो गया हमारे सूरज जी, और आसपास घूम रहे हैं हमारे सारे के सारे प्लैनेट्स, जिसमें से एक हमारा भी है धरती माता, ठीक है। अब धरती माता भी घूम रही है। तो वैसे ही हमारा जो एटम होता है ना, उसके आसपास जो ऑर्बिट्स होती है उसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर काट रहे होते हैं, बेचारे गोल गोल घूम रहे होते हैं, न्यूक्लियस के आसपास चक्कर काट रहे होते हैं, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं हर ऑर्बिट में, क्या होते हैं, कैसे होते हैं, वो हम आगे चल के पढ़ेंगे, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। अब ये जो हमारा सेंटर होता है ना, जो हमारा न्यूक्लियस होता है, जिसको हम न्यूक्लियस बोलते हैं प्यार से, इस न्यूक्लियस के अंदर दो चीजें होती है। कौन कौन सी दो चीजें होती है बताओ, कौन कौन सी दो चीजें होती है? बहुत सही, neutron and proton, neutron and proton. तो ये दोनों बेचारे सेंटर में होते हैं, और बाकी जो पूरे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो ऐसे ऐसे धक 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 घूमते रहते हैं। अब अब देखो, अब एटम ढूंढना था किसी को, ठीक है, तो ये ऐसा तो हुआ नहीं होगा कि बिल्कुल एक साइंटिस्ट आया होंगे और उन्होंने बोला कि चलो आज तो तुम्हारा भाई एटम ढूंढ के बताएगा, ठीक है, ऐसे माइक्रोस्कोप लिया और निकाल के बोल दिया कि ये देखो, ये हो गई हमारी study complete, thank you so much for watching. ऐसा तो नहीं होगा, ठीक है। क्या हुआ होगा कि बहुत सारे साइंटिस्ट ने अपनी अपनी राय प्रकट की होगी, तो उसमें से जो तीन बहुत इंपॉर्टेंट राय हैं लोगों की, वो हमने निकाली, ठीक है, वो हमने निकाली जो सबसे तगड़ी थी, और फाइनली हमको ये structure of atom मिला, ठीक है। अभी ये भी बिल्कुल करेक्ट नहीं है, ठीक है। अब ये मत बोलना भैया आप ये क्या बोल रहे हो, भाई मेरी बात सुनो, देखो केमिस्ट्री क्या हो रही है, इवॉल्व होती आ रही है, साइंस इवॉल्व होता आ रहा है, तो हो सकता है आज से दस पचास साल बाद प्रणय भैया के जो पोते होंगे, जो परपोते होंगे, वो कुछ और ही एटम सुन रहे होंगे, ठीक है, उनके, उनके इसमें एटम की चर्चा ही कुछ अलग हो रही होगी, उनकी किताब ही अलग हो रही होगी, ठीक है, उनके सारे मॉडल्स ही अलग हो रहे होंगे, ठीक है। वो तो अभी हम हैं, हमको ये पता है, ठीक है, हमारे दादा परदादा के जमाने में ये भी पता नहीं होगा, ठीक है, तो हमारे पोते पर पोते के जमाने में कुछ और आ जाएगा। बट हमको एग्जाम में क्या आने वाला है, हमको एग्जाम में वो आने वाला है जो हमारे जमाने का है, <laughs> ठीक है, चलो बहुत ही बढ़िया। तो ये सिस्टम आ गया, ठीक है। भाई मेरी बात सुनो, तुम लोग है ना हल्के में मत लो, मैं जो बोलता हूं ना कि मस्ती मजाक में करता हूं और बोलता हूं कि बैठे रहो बैठे रहो मजा आएगा मजा आएगा, तो सच्ची में तुमको ना सीरियसली बताऊं ना, तुम वो मजे के चक्कर में ना तुम इतना तगड़ा रिवीजन कर लेते हो कि तुम्हारे पास चांस ही नहीं बचता भूलने का, ठीक है। और मैं सिर्फ इस तरीके से कर रहा हूं ताकि, अ, क्या होगा कि तुम भूलो ना, मस्ती मजाक याद रहे तुमको, ठीक है, क्योंकि तुमको वही याद होता है, हमको भी वही याद होता है, ठीक है। चलो ओके, बहुत बढ़िया, न्यूट्रॉन एंड प्रोटॉन, ओके। अब क्या करना था हमको, अब हमारे जीवन में क्या चर्चा बची थी, ठीक है, तो ये हो गया हमारा एटम। ये एक्चुअल एटम आज की तारीख में ऐसा दिखता है, ये एटम आज की तारीख में ऐसा दिखता है, और कुछ तो नहीं है ना इसमें, नहीं है। चलो, तो हमको ये पता चल गया कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं एटम के अंदर। अरे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं कि नहीं होते हैं? होते हैं ना। We should make notes भाई, बना लो, बनाते जाओ, या फिर नोट्स बनाना तो मेरे वन शॉट वीडियोस देखो, उससे बना लो, क्योंकि इसमें हम थोड़ा सा फास्ट कर रहे हैं, ठीक है, हम सिर्फ उतना कर रहे हैं जितना हमको एग्जाम में जरूरी आएगा, ठीक है। तो discovery in the field of atom, देखो अर्लियर it was considered, ये हमारे दादा परदादा जी के जमाने में, ठीक है, that atom is a small entity, but then it was found that it also contains subatomic particles. पहले तो हमको बोल देता कि भैया एटम जो है सबसे स्मॉल है, जाओ, अब कोई चर्चा ही नहीं करना हमको इसके ऊपर। पर धीरे धीरे और साइंटिस्ट आने लगे कि नहीं, इसके अंदर भी कुछ छुपा हुआ है, उनको हमने सब एटॉमिक पार्टिकल का नाम दे दिया, ठीक है भाई। नोट्स की खुशखबरी तुमको आज और कल में देखने को मिल जाएगी, don't worry. आज का स्केड्यूल मेरा बहुत टाइट है, तीन बजे से लेकर सात बजे तक बैक टू बैक क्लासेस चल रही है मेरी, ठीक है। तो आज सात बजे के बाद ही होगा जो होगा। चलो अब प्रोटॉन प्रोटॉन की चर्चा कर रहे थे, देखो थोड़ी बहुत चर्चा सुन लो। अब ये तो प्रोटॉन है, ठीक है, ये न्यूट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन है, ये सबका क्या सिस्टम है? इन सबका बहुत ही आसान सिस्टम है। इनका तुमको बस मास याद रखना है और इनका, अ, चार्ज याद रखना है, ठीक है, चार्ज जो होता है कितना होता है, चार्ज कितना होता है प्रोटॉन के ऊपर? देखो पहली बात तो चार्ज क्या होता है, मैं तुमको एक चीज बताता हूं, चार्ज क्या होता है मैं तुमको बताता हूं, रुक जाओ। अरे पॉजिटिव पॉजिटिव की बात नहीं करना भाई, उसका क्वांटिटी वो पूछ रहा हूं, मैग्नीट्यूड, पॉजिटिव पॉजिटिव क्यों बोल रहे हो? ठीक है, चलो थोड़ा आराम से डिस्कस करते हो, हो सकता है कुछ लोग ऐसे भी आए होंगे जिन्होंने बिल्कुल नहीं पढ़ा होगा। ठीक है, तो भाई प्रोटॉन जो होता है, P for proton, P for positive charge. Proton के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। अबे पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज क्या होता है, देखो इसकी, इसकी इतनी डिटेल में तुमको जाना नहीं है, बट अगर वैसे देखो तो कई बार ऐसा होता है ना कि हम किसी मॉल में रेलिंग को हाथ लगाते हैं तो चट करके करंट लगता है, वो इसलिए लगता है क्योंकि डिफरेंस इन चार्ज होता है, तो हमारा चार्ज जो है वो न्यूट्रलाइज करने के लिए वो करंट लगता है, हमको ऐसा फील होता है झटका लग गया हमको, ठीक है, ऐसा। ओके, तो प्रोटॉन अब इलेक्ट्रॉन के, सॉरी एटम के अंदर दोनों होते हैं, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन। प्रोटॉन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। न्यूट्रॉन तो भाई नाम से समझ में आ रहा है कि न्यूट्रॉन न्यूट्रल, तो इसके ऊपर जीरो चार्ज होता है, है ना, इसके ऊपर जीरो चार्ज होता है। अब देखो, अब देखो इलेक्ट्रॉन के ऊपर, प्रोटॉन के ऊपर चार्ज जो होता है वो होता है plus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अरे भैया ये कुलम क्या है? कुलम एक यूनिट है मेरे भाई, ठीक है, कुलम एक यूनिट है। कुलम कैसी यूनिट है? डार्क पेन यूज मत कीजिए, इतना लाइट तो है भाई, येलो तो है, ठीक है। कुलम मतलब क्या होता है? अरे जैसे किलोग्राम यूनिट होती है ग्राम मास की, मीटर लीटर ये सब यूनिट्स होती है ना, वैसे चार्ज की भी कुछ ना कुछ यूनिट रखनी पड़ी हमको, वरना चार्ज बुरा मान जाता। तो कुलम जो होता है वो चार्ज की यूनिट होती है, इसको हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, इसको हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं। चलो ओके, अब इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज कितना होता है? इलेक्ट्रॉन के ऊपर उतना ही चार्ज होता है जितना प्रोटॉन के ऊपर है, बस ये चार्ज नेगेटिव में होता है। तो ये हो गया minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक है, इतना चार्ज हमको देखने को मिलता है प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन के ऊपर। अब न्यूट्रॉन के ऊपर जीरो चार्ज है, अब तुम इसको प्लस ले लो माइनस ले लो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो बस इतना याद रखना है कि चार्ज प्रोटॉन न्यूट्रॉन पे, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन पे सेम होता है। क्या होता है? One point six into ten to power minus nineteen coulomb, one point six into ten to power minus nineteen coulomb, one point six into ten to power minus nineteen coulomb, ठीक है। Coulomb should be C small और कैपिटल, भाई कैपिटल सी कैपिटल, ठीक है। चलो अब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन के मास की बात करते हैं। अब देखो मैंने तुमको एक, एक चीज ध्यान रखो कि जो इलेक्ट्रॉन होता है ना बेचारा बहुत ही हल्का फुल्का होता है, ठीक है, बेचारा। एब्सोल्यूट एंड रिलेटिव चार्जेस क्या होता है ककुल? देखो एब्सोल्यूट चार्ज मतलब रिलेटिव, देखो रिलेटिव मोशन क्या होता है, रिलेटिव मोशन क्या होता है जो कि दो ऑब्जर्वर्स के रिस्पेक्ट में होता है, ठीक है। और एब्सोल्यूट मोशन क्या होता है जो टाइम के रिस्पेक्ट में होता है, मतलब एब्सोल्यूट मतलब जो ये तो स्टैंडर्ड तरीके से हो ही रहा है, ठीक है। और रिलेटिव मोशन कैसा होता है कि हो सकता है कि मेरे लिए रिलेटिव मोशन हो रहा हो और तुम्हारे लिए ना हो रहा हो, बट एब्सोल्युटली अगर वो मोशन हो रहा है मतलब वो हो ही रहा है, ठीक है, बस।
बारह मिनट में तीन सौ सात फर्स्ट टाइम अभी। अरे हाँ यार तीन सौ सात फर्स्ट टाइम। आज हम यार पांच सौ का टारगेट रख लेते हैं यार, इतनी हिम्मत कर लेते हैं आज, ठीक है। चलो अब प्रोटॉन का मास कितना होता है और न्यूट्रॉन का मास कितना होता है, तो इन दोनों का मास जो होता है वो सेम होता है। क्या होता है मास? 1.67 into ten to the power minus twenty seven K G. अरे भाई ये मास बहुत कम है, ठीक है, ये मास बहुत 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 कम है, ठीक है, बहुत ज्यादा कम, ठीक है। और न्यूट्रॉन का मास बताओ, न्यूट्रॉन का मास प्रोटॉन के बराबर होता है कि इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है? न्यूट्रॉन का मास प्रोटॉन के बराबर होता है या इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है? ए या बी? ये लो भाई, पोल चाहिए था तो मैं पोल ले लो। न्यूट्रॉन का मास प्रोटॉन के बराबर होता है कि इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है? प्रोटॉन के बराबर होता है तो ए वोट करो, इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है we vote करो। जीरो नहीं होता भाई मास, मास किसी चीज का जीरो नहीं है इस संसार के अंदर, समझो, नथिंग is massless, ठीक है। मास किसी ना किसी का होगा, भले बहुत कम होगा बट मास तो होगा ना। बिना वजन के कोई चीज कैसे एग्जिट एग्जिस्ट कर सकती है? इनफैक्ट जो हवा घूम रही है ना, इसका भी हल्का सा बहुत ही माइन्यूट सा मास है, ठीक है। चलो तो न्यूट्रॉन का मास और प्रोटॉन का मास सेम होता है भाई, ठीक है, और माइनस ट्वेंटी सेवन केजी। और जो इलेक्ट्रॉन का मास है ये होता है nine point six into ten to the power minus thirty one KG. Minus thirty one मतलब अब तुम लोग लगोगे नाइन पॉइंट सिक्स बढ़ा तो नहीं वन पॉइंट सिक्स वन से, नहीं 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 नहीं, ये माइनस थर्टी वन है ना, माइनस थर्टी वन केजी, ठीक है, माइनस थर्टी वन केजी मतलब ये करीब करीब एक हजार से ज्यादा गुना कम है इसका मास, मतलब इलेक्ट्रॉन के मास का एक हजार गुना मास है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का, ठीक है। तो अगर इलेक्ट्रॉन का मास एक किलो होता ना तो न्यूट्रॉन का मास हजार किलो होता, एक टन, ठीक है। नाइन पॉइंट वन, और सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ हाँ हाँ, nine point one into ten to power minus thirty one KG. अरे रॉन्ग रॉन्ग, ठीक है भाई, गलती हो गई ना यार, अभी इतना भावुक हो गया मैं थोड़ा सा, वन पॉइंट सिक्स और नाइन पॉइंट सिक्स में, ठीक है। चलो ठीक है, तो कोई भी चीज मास मासलेस नहीं, सबका मास होगा, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का मास, इलेक्ट्रॉन, अब देखो प्रोटॉन न्यूट्रॉन का मास तो सेम है, इलेक्ट्रॉन का मास उससे कम है, तो हम ऐसा बोल सकते हैं ना कि भाई इलेक्ट्रॉन का मास ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का मास ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है। अरे भाई जब किसी चीज का मास एक हजार गुना कम है किसी और चीज से, मान लो कि ये, ये बॉटल है और इसके सामने एक बड़ा सा बुर्ज खलीफा खड़ा कर दो, तो ये बॉटल का मास तो उसके सामने बुर्ज खलीफा के सामने तो बिल्कुल नेग्लिजिबल ही होगा, ठीक है। तो वैसे ही एक एटम के अंदर ना इलेक्ट्रॉन का मास बहुत नेग्लिजिबल होता है, तो जो मेन मास होता है एटम का, it is concentrated at the centre. अरे इसका मतलब क्या हुआ, देखो मैंने तुमको अभी बताया था ना कि न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन को एन जीरो मतलब जीरो और प्रोटॉन, ये दोनों सेंटर में रहते हैं, ठीक है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन सेंटर में रहते हैं, तो ये सेंटर के कारण ही जो मास है वो कॉन्सेंट्रेटेड रहता है सेंटर के ऊपर, सेंटर के अंदर, ठीक है। चलो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के कारण। चलो अब एक कौन क्या लेके आया, एक मिनट मैं कोई चीज भूल तो नहीं रहा हूं। न्यूट्रॉन प्रोटॉन का मास, हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, चलो सर आप देख नहीं रहे हो, देख रहा हूं साक्षी, ठीक है। कौन क्या लेके आए देखो, न्यूट्रॉन्स सर चैडविक लेके आए, प्रोटॉन सर गोल्डस्टीन लेके आए और इलेक्ट्रॉन जे जे थॉम्सन। ये बहुत इंपॉर्टेंट साहब है, इन्होंने सबसे पहले हमको बताया था कि भैया इलेक्ट्रॉन जैसी कोई चीज होती है, ठीक है, ठीक है, चलो बहुत सही। <laughs> ओके, प्रोटॉन का मास क्या होता है भाई? प्रोटॉन का मास यहां लिख रखा है ना, ये देखो, ये रहा मास प्रोटॉन का। चलो, protons are also called canal ray, ठीक है, और electrons are also called cathode ray. ऐसी चीजें मैंने लिख रखी है यहाँ पे, लिख के छोड़ दी, ठीक है। चलो, different numbers related to atoms. देखो अभी जो एटम है ना, इसके हमारे पास में कुछ अलग-अलग नंबर है एटम को कैटेगराइज करने के, एटम को एक तरह से डिस्क्राइब करने के लिए कि भैया ये कॉपर का एटम का इसमें कितना एटॉमिक नंबर है, कितना मास नंबर है, मतलब हर तरीके से, हर तरीके से तुमको, अ, एटम्स के बारे में चर्चा इजी हो जाए, इसलिए हमारे पास में दो नंबर होते हैं, एटॉमिक नंबर होता है और मास नंबर होता है, ठीक है। अरे भैया एटॉमिक नंबर क्या होता है? एटॉमिक नंबर होता है टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और protons in a given element, ठीक है, ठीक है। कैनाल रे और कैथोड रे क्या होता है? कुल यार आपको इतना वो चर्चा करने की इस पे जरूरत नहीं है। ये हमारे इलेवेंथ में एक एक्सपेरिमेंट होता है, कैनाल रे कैथोड रे एक्सपेरिमेंट, उसमें हम इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन वगैरह बम्बार्डिंग वगैरह करते हैं, वो चीज होती है, ठीक है। चलो ओके, तो एटॉमिक नंबर जो होता है टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और protons in a given element. देखो सोडियम क्या है, सोडियम, एक सो, मान लो सोडियम एलिमेंट का हमने एक एटम लिया, तो ये क्या है, सोडियम का एटम है, ठीक है। अब इस सोडियम के एटम के पास में कुछ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, कुछ प्रोटॉन्स होंगे और कुछ न्यूट्रॉन्स होंगे, ठीक है। अरे हर एटम के पास में अलग नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, अलग नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और अलग नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। तो सोडियम के पास में कितने होते हैं भाई, ग्यारह इलेक्ट्रॉन होते हैं, ग्यारह प्रोटॉन होते हैं और बारह न्यूट्रॉन होते हैं। ये चीज हमको याद है, ये चीज हमको है ना, ये चीज याद है, मतलब ये चीज ना साइंटिस्ट लोगों ने बता रखी है, हमने नहीं निकाली है। मैंने बैठ के नहीं गिना था क्लास लेने से पहले कि भैया प्रोटॉन कितने होंगे, इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, न्यूट्रॉन कितने होते हैं। भैया एक बार बोला ना कि केमिस्ट्री को उठा के पटक देंगे, भाई उठा के पटक देंगे, चिंता मत करो, ठीक है, फेंक देंगे बाहर। चलो अब देखो एटॉमिक नंबर, अब मुझे, मुझे किसी ने पूछ लिया कि भैया सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना है, तो मैं बता दूंगा कि अरे देखो इसके इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन, देखो हमेशा number of electrons is equal to number of protons ही रहेगा, ठीक है, ये चीज ध्यान रखो, number of electrons is equal to the number of protons. ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए क्योंकि एटम जो होता है वो होता है इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। न्यूट्रल मतलब इसके पास में सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, मतलब इसका उसके ऊपर जो चार्ज होता है वो होता है जीरो, ठीक है। तो भले ही एटम के पास में इलेक्ट्रॉन भी है, प्रोटॉन भी है, नेगेटिव चार्ज भी है, पॉजिटिव चार्ज भी है, बट ये दोनों सेम क्वांटिटी में रहता है ना, तो पॉजिटिव और नेगेटिव एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं, <coughs> ठीक है। तो ये ऐसा हो जाएगा हमारे पास में, तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ओके, बहुत ही बढ़िया। अब देखो मास नंबर क्या होता है? मास नंबर होता है sum of protons and neutrons in given element. देखो इसको याद करने का फंडा यह है कि सेंटर, देखो हमको पता है कि भाई इलेक्ट्रॉन का मास तो नेग्लिजिबल होता है, तो मेन मास अगर मैं किसी एटम के बारे में बात करूं तो किसका मास होगा? प्रोटॉन्स का और उसके न्यूट्रॉन्स का, ठीक है। तो मास नंबर क्या हो जाएगा? Sum of sum of number of protons and neutrons, बस इतनी सी बात, ठीक है, प्रोटॉन्स प्लस न्यूट्रॉन्स।
बस इतनी सी बात ना, है ना। चलो structure of atom, चलो अब आ जाते हैं अलग अलग मॉडल्स ऑफ एटम पे। तो पहली बात हैशटैग मॉडल का मतलब क्या है, मॉडल का मतलब क्या है? अरे मॉडल का मतलब ये है कि हमारा जो एटम है उसके जैसे हम मॉडल बनाते हैं ना, साइंस के प्रोजेक्ट मिलता है हमको, तो साइंस के प्रोजेक्ट में मॉडल बनाते हैं, दो तीन मॉडल बना के रख देते हैं। तो वो मॉडल्स क्या होता है, वो मॉडल एक्चुअली ये होता है, ठीक है, हाँ ठीक है, वो, वो मॉडल ये <laughs> नेक्स्ट क्लास का राधिका छह बजे है इस पे, Unacademy 9th and 10th के ऊपर, उस पर हम एक क्विज लेंगे फिजिक्स के, ठीक है। तो मॉडल जो होता है हम एक्सप्लेन करने के लिए यूज करते हैं। तो एक मॉडल हमको दिया जे जे थॉम्सन जी ने, ठीक है, दूसरा मॉडल हमको दिया रदरफोर्ड जी ने, और तीसरा मॉडल हमको दिया मिस्टर बोहर ने। और भी मॉडल्स आए बीच में, बट इन तीन मॉडल्स को हम सबसे ज्यादा स्टडी करते हैं क्योंकि ये सबसे ज्यादा रिलेवेंट थे, ठीक है। कौन सी क्विज है भाई? भाई ये क्विज होने वाली है फिजिक्स का ग्रेविटेशन और वर्क एनर्जी पावर के ऊपर, ठीक है। चलो बहुत सही। तो structure of atom, पहला मॉडल आता है Thomson model of atom. Thomson भैया ने एक बात बिल्कुल क्लियरली बोल दी थी हमको, थॉम्सन जी ने एक बात बहुत क्लियरली बोल दी थी कि एटम जो होता है वो एक वाटरमेलन की तरह होता है, ठीक है। एटम जो होता है वो एक वाटरमेलन की तरफ होता है, वाटरमेलन की तरह होता है। मतलब कि एटम जो होता है पूरा सर्कल होता है पॉजिटिव चार्ज का, और उसमें बीच में जैसे बीज होता है ना, अब जैसा मान लो बीच में से तरबूज को काट देता है, आया है बहुत ही टेस्टी तरबूज, थोड़ा आराम आराम से चलता हूं भाई। चलो एक मिनट, मैं बहुत जोर जोर से ना बोलता हूं, ठीक है, थोड़ा सा चिल करता हूं मैं भी, तुम लोगों को चिल कराने के चक्कर में मेरा चिल ना निकल जाए कहीं, ठीक है। चलो <laughs> चलो okay, big fan sir, thank you so much. Okay चलो, atomic number is equal to मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन्स या नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। चलो तो जब हम तरबूज को बीच में से काट लेते हैं दो टुकड़ों में, तो हमको क्या देखने को मिलता है? कुछ ऐसा देखने को मिलता है। अब ऐसे तरबूज के अंदर क्या क्या होता है, ये देखो, हमारे पास बीज होता है अलग अलग, ठीक है, ये बीज होता है हमारे पास में, ठीक है, ये बीज है, ये सब बीज होते हैं हमारे पास में, है ना। अब ये बीज कैसे होते हैं, ये एम्बेडेड करके रखे हैं, मतलब कि ना बीज जो है वो दबा के रखा है, घुसा दिया है उसके अंदर। वैसे ही उन्होंने बोला कि जैसे तरबूज के अंदर होता है कि पूरा जो पूरा लाल पोर्शन होता है वो वैसे ही एटम के अंदर जो एटम किस एटम का स्ट्रक्चर, मतलब इन्होंने क्या बोला कि एटम इनके हिसाब से एटम ऐसा होता होगा, इनके हिसाब से एटम कैसा होता होगा, ऐसा होता होगा कि मतलब पूरा एटम होता है एक स्फीयर, ठीक है, स्फीयर, और वो जो स्फीयर होता है वो पूरा पॉजिटिव चार्ज स्फीयर होता है, मतलब वो उसको बॉल ऑफ पॉजिटिव चार्ज बोल सकते हैं। तो पूरा स्फीयर जो होता है पॉजिटिव चार्ज का होता है, और बीच में जैसे एक तरबूज के अंदर बीज गढ़े हुए होते हैं, वैसे ही वैसे ही इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स गढ़े हुए होते हैं। तो electrons are embedded in this, embedded, ठीक है, क्या हो गया भाई, क्या कौन स्पैम कर रहा है यार? <laughs> ठीक है, electrons are embedded in it, ठीक है। अब इनका ये कहना था, पर अभी ये हम आज के हिसाब से तो बहुत ही अलग है। आज का मॉडल कैसा है कि भैया प्रोटॉन जो है यानी कि पॉजिटिव चार्ज जो है वो सेंटर में होगा, न्यूट्रॉन भी सेंटर में होगा और इलेक्ट्रॉन जो है वो आसपास रिवॉल्व कर रहे होंगे, गोल गोल घूम रहे होंगे, चक्कर काट रहे होंगे। इसमें तो ऐसा कुछ भी सिस्टम नहीं है, इसमें तो ऐसा फिक्स कर दिया सब कुछ। पर इन्होंने कुछ कुछ बातें सही बोली थी। पहली बात तो इलेक्ट्रॉन ये लेके आए थे, इलेक्ट्रॉन मतलब इनको इन्होंने ये बोला था कि भैया एक पॉजिटिव चार्ज होता है एटम के अंदर और एक नेगेटिव चार्ज होता है। तो पॉजिटिव चार्ज तो ये हो गया पूरा, और जो नेगेटिव चार्ज होता है ना वो भी बराबर होता है, ठीक है, वो भी बराबर होता है पॉजिटिव चार्ज के मैग्नीट्यूड के। तो magnitude of positive charge is equal to magnitude of negative charge. और एटम जो होता है वो होता है इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, ठीक है, एटम जो होता है इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। क्यों? क्योंकि जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना ही नेगेटिव चार्ज है, तो ओवरऑल चार्ज कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। बस इतनी सी बात बोली थी उन्होंने। तो इसको हम प्लम पुडिंग मॉडल भी बोलते हैं, ठीक है। तब अब ध्यान रखते जाओ, सुनते जाओ मेरी बात। Plum pudding model, plum pudding model इसको क्यों बोलते हैं? अरे भाई इसलिए बोलते हैं प्लम पुडिंग मॉडल क्योंकि इसको जब मैं बीच में से ब्रेक कर देता हूं ना तो भी ये सेम दिखता है, ठीक है। इसमें भी पूरा का पूरा, जैसे इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स एम्बेडेड होता है ना, उसी तरीके से एक एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स एम्बेडेड होता है, ठीक है। चलो आपको नोबेल प्राइज मिलेगा, thank you Akshay. चलो दूसरा मॉडल, अब देखो थॉमसन भैया का मॉडल के कुछ समय बाद में एक और साइंटिस्ट आया रदरफोर्ड जी। उन्होंने बोला कि यार मुझे है ना ये थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा यार, ठीक है, हमको ये ना थोड़ा सा इतना मस्त नहीं लग रहा, ठीक है। तो रदरफोर्ड भैया ने थोड़ी और डिस्कवरी की, उन्होंने बोला कि यार नहीं यार ये तो सही चीज लग नहीं रही, तो मैं कुछ और करता हूं। तो रदरफोर्ड जी ने क्या किया, रदरफोर्ड जी ने ये किया कि उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया। अब उस एक्सपेरिमेंट को हमको पढ़ना है क्योंकि ये जो एक्सपेरिमेंट है ये पांच मार्क्स में डायरेक्टली उठ के आ सकता है, ये पांच मार्क्स में डायरेक्टली उठ के आ सकता है, ठीक है। तो रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट ने क्या बोलता है हमको, देखो रदरफोर्ड, इसको बोलते हैं Rutherford alpha particle scattering experiment या फिर रदरफोर्ड का गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट, ठीक है, रदरफोर्ड गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट या Rutherford alpha particle scattering experiment, experiment, ठीक है। तो आ, कुछ ऐसा हुआ इसके अंदर कि हमने तीन चीजें उपयोग में, आप ध्यान से सुनते हैं उन्होंने क्या किया, ठीक है। प्रैक्टिकल में आएगा कि भैया नहीं नहीं ये प्रैक्टिकल करने को नहीं आएगा क्योंकि हम लोग नहीं कर सकते इतना खतरनाक प्रैक्टिकल, बट ये तुम लोगों से पूछ एग्जाम में डायरेक्टली आ जाएगा, ठीक है। एसएसटी के नया पार लगा दो, डेफिनेटली राधिका करेंगे, वो भी करेंगे, ठीक है, ओके। तो अल्फा पार्टिकल, अब अल्फा पार्टिकल लिया, एक तो अल्फा पार्टिकल, अल्फा पार्टिकल क्या होता है? अल्फा पार्टिकल होता है H E two plus ion, यानी कि हीलियम का आयन, हीलियम टू प्लस आयन, या फिर हम इसको हीलियम न्यूक्लियाई भी बोलते हैं। हीलियम न्यूक्लियाई क्यों बोलते हैं? अरे देखो हीलियम के पास क्या है, दो प्रोटॉन दो इलेक्ट्रॉन। अब अगर प्रोटॉन जो है वो तो सेंटर में है, तो अगर मैं सिर्फ न्यूक्लियस को कंसीडर करता हूं, मैं हीलियम एटम को कंसीडर नहीं करता हूं, मैं सिर्फ न्यूक्लियस को कंसीडर करता हूं, तो इस न्यूक्लियस का जो ओवरऑल चार्ज रहेगा वो तो टू प्लस रहेगा ना भाई। पूरे एटम का चार्ज तो न्यूट्रल रहेगा क्योंकि बाहर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं तो वो चार्ज जो है वो कैंसिल कर देंगे एक दूसरे का। बट अगर मैं सिर्फ हीलियम न्यूक्लियाई की बात करूं तो मैं ऐसा बोल सकता हूं ना कि इस पर टू पर टू प्लस का चार्ज रहेगा, ठीक है।
समझ नहीं आया। अरे भाई देखो, चलो मैं मेरे को दूसरे तरीके से समझाना चाहिए। देखो अल्फा पार्टिकल कुछ नहीं है, अल्फा बस एक नाम दे दिया, शॉर्ट फॉर्म दे दिया H E two plus ion को, ठीक है, H E two plus ion को, हीलियम टू प्लस आयन को, मतलब कि मैंने क्या किया, दो इलेक्ट्रॉन्स इसमें से निकाल लिया, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन्स इसमें से निकाल लिया तो ये H E two plus ion बन गया, ठीक है। मैंने इसके इलेक्ट्रॉन्स को कंसीडर नहीं किया तो H E two plus ion बन गया, ठीक है। अरे भाई एट, सुनो, अरे हाँ ये पिछले चैप्टर में था कि एटम, अरे हमको पता है फर्स्ट चैप्टर से स्टार्ट कर लेना चाहिए था, मेरे को ऐसा लग रहा है, पर कोई बात नहीं, ठीक है। क्या होता है भाई कि जब भी मैं किसी एटम में से इलेक्ट्रॉन का लेन देन करता हूं, या तो इलेक्ट्रॉन निकाल रहा हूं, इलेक्ट्रॉन दे रहा हूं, तो हम उसको आयन घोषित कर देते हैं। अब आयन के ऊपर या तो नेगेटिव चार्ज हो सकता है या पॉजिटिव चार्ज हो सकता है, ठीक है। चलो गोल्ड फॉइल, अब गोल्ड फॉइल क्यों ली, इसका भी कारण है, ये तुमको एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा, एक दो नंबर में भी आ सकता है कि why was gold foil use, because it is extremely malleable, मतलब हम इसको बहुत ही पतली पतली शीट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, बहुत ही पतली पतली शीट्स में हम इसको दे सकते हैं, ठीक है, निकाल के। तो ये हो गया मेलिएबल, ठीक है। अब ये पतली पतली शीट्स की जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि मैं तुमको बताऊंगा अभी एक्सपेरिमेंट को करना क्या है, ठीक है। आयन में न्यूट्रल हो सकता है क्या? नहीं भाई सिद्धार्थ, अगर आयन न्यूट्रल हो जाएगा तो वो तो एटम ही रहेगा ना फिर। आयन है कुछ नहीं, आयन है एटम विद चार्ज, ठीक है, जिसमें से हमने इलेक्ट्रॉन का थोड़ा बहुत लेन देन कर लिया है। एक सेकेंड, हाँ तीसरा हमको था why not silver, वो मैं भी तुमको बताऊंगा ना यार, ठीक है। जेड एन स्क्रीन, एक स्क्रीन चाहिए था हमको ऑब्जर्व करने के लिए। अब देखो एक्सपेरिमेंट कुछ इस प्रकार का था कि ये अल्फा पार्टिकल, ये देखो ये क्या है, अल्फा पार्टिकल एमिटर है, मतलब समझो बंदूक है, ठीक है, इस बंदूक से धड़ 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 मशीन गन जैसी गोली चल रही है, ठीक है। अल्फा पार्टिकल फिर से बोलो भाई, अल्फा पार्टिकल कुछ नहीं भाई, अल्फा पार्टिकल नाम दे दिया है बस। अल्फा पार्टिकल है क्या एक्चुअली, ये H E two plus ion को हमने अल्फा पार्टिकल बोल दिया है, एच ई टू प्लस यानी कि हीलियम टू प्लस आयन को, ठीक है। अब देखो अल्फा पार्टिकल एमिटर लिया, अब ये क्या कर रहा है, मशीन गन की तरह धक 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 गन चला रहा है, मतलब ढेर सारे अल्फा पार्टिकल्स यहां पर से जा रहे हैं, ये अल्फा पार्टिकल धक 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 करके जा रहे हैं, ठीक है। अब क्या हुआ देखो, अब कुछ ऐसा होगा कि गोल्ड फॉइल से टकराएंगे, पर हमने जो ऑब्जर्व किया वो ये किया कि भाई मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल्स थे वो टकरा के आर पार निकल गए, मतलब उनमें कुछ भी चेंज नहीं आया। तो बेसिकली हमने क्या किया, देखो साइड व्यू देखो, यहां पे से अल्फा पार्टिकल की गन थी एक, अल्फा पार्टिकल से बम्बार्ड हो रहे थे, तो यहां से अल्फा पार्टिकल आया और मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल जो है वो सीधे के सीधे निकल गए, ठीक है, बिना किसी डिफ्लेक्शन के। ये देखो ये ढेर सारे अल्फा पार्टिकल्स आते आ रहे हैं और ये सीधे निकलते आ रहे हैं बिना किसी डिफ्लेक्शन के, ठीक है। तो ये चीज हमको पहली पता चली, ठीक है, ये हमको पहली चीज पता चले। दूसरी चीज, दूसरी चीज हमको ये पता चली कि भाई very few alpha particles were deflected by very small angle. क्यों, क्या हो गया भाई? अरे मेरी बात सुनो, कुछ नहीं, चिल करो, ठीक है। अल्फा पार्टिकल्स बम्बार्ड हो रहे हैं इसमें से, ठीक है, इसमें से जा रहे हैं अल्फा पार्टिकल्स और एक गोल्ड फॉइल से टकरा रहे हैं। अब गोल्ड फॉइल से टकराने के बाद अल्फा पार्टिकल्स क्या करते हैं वो चीज हमको डिस्कस करना है, ठीक है। अल्फा पार्टिकल्स क्या करते हैं वो चीज हमको डिस्कस करना है। अब क्या किया उन्होंने अल्फा पार्टिकल्स ने, मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल्स तो भाई फॉइल जो थी, गोल्ड फॉइल जो हमने ली थी, उसमें से अनडिफ्लेक्टेड तरीके से पास हो गए, मतलब ये पास हो गए। हमको ये ZN screen पे दिख गया कि भाई ये अल्फा पार्टिकल्स जो है वो यहां से पास हो गए बिना किसी डिफ्लेक्शन के, ठीक है।
ठीक है। दूसरा ये था कि भाई कुछ बहुत कम अल्फा पार्टिकल्स हैं जो कि इस शीट से टकरा के हल्के से डिफ्लेक्ट हो गए। देखो मैं तुमको ऐसे समझाता हूं, जैसे कि ये, ये मान लो कि ये गोल्ड फॉइल है, अब ये गोल्ड फॉइल है, अब मैंने यहां से अल्फा पार्टिकल बम्बार्ड किया, यहां से अल्फा पार्टिकल आ रहा है। अब यहां से टकराने के बाद इससे जब ये टकराया तो इस अल्फा पार्टिकल का क्या हश्र होगा, इसके साथ क्या होगा, वो हमको डिस्कस करना है। तो मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल्स तो जैसे इधर से आ रहे थे वैसे के वैसे ही इधर से बा-, बाहर निकल गए, ठीक है, बिल्कुल आर पार निकल गए, ठीक है, मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल्स। कुछ ऐसे अल्फा पार्टिकल्स थे जो आर पार निकले बट हल्के से डिफ्लेक्ट हो गए, मतलब मान लो ऐसे सीधे जा रहे थे बट वो यहाँ पे टकर, टकराने के बाद में हल्का सा टर्न आ गया, उनका एंगल चेंज हो गया, हल्का सा चेंज हो गया, ठीक है। और बहुत कम ऐसे अल्फा पार्टिकल्स थे जो कि एक्सट्रीमली रेयरली, ठीक है, एक्सट्रीमली रेयरली कि वन इन एवरी ट्वेल्व थाउजेंड, मतलब बारह हजार में से एक अल्फा पार्टिकल ऐसा होगा जो कि इस गोल्ड फॉइल से टकरा के पूरी तरह वापस आ गया, डिफ्लेक्ट हो गया। कुछ मैक्सिमम आर पार चले गए, कुछ में हल्का सा डिफ्लेक्शन आया, और कुछ बहुत ही कम ऐसे हुए जो टकरा के पूरी तरह वापस आ गए, ठीक है। ये बात समझना बहुत जरूरी है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये हमारा ऑब्जर्वेशन हुआ है। वाई जेड एन एस ओनली भाई रोहित, क्योंकि इस पे हमारा ऑब्जर्वेशन अच्छा बन जाएगा यार, हमको इस पे स्क्रीन पे सब कुछ अच्छे से देखने को मिल जाएगा, इसलिए ये अल्फा पार्टिकल जब स्क्रीन की तरफ जाएंगे ना तो हमें ट्रैक कर सकते हैं कि भाई ये कितनी दूर है, मतलब ये कहीं टर्न तो नहीं हो, ये बिल्कुल स्ट्रेट आई कि नहीं आए, ठीक है। अब देखो कंक्लूजन, तो इससे हमको क्या कंक्लूजन मिला, देखो पहले मैं तुमको बताता हूं कि हुआ क्या। देखो ये जो गोल्ड फॉइल थी ना, ये गोल्ड फॉइल की थिकनेस है, ठीक है, ये थिकनेस को मैंने मैक्सिमाइज कर दिया, ये थिकनेस पे मैंने जूम करा। देखो समझो कि ये थिकनेस पे मैंने बहुत ज्यादा जूम करते गया, जूम करते गया, तो अब इस थिकनेस के अंदर भी बहुत सारी लेयर ऑफ atoms होंगी, ऐसा तो नहीं कि सिर्फ एक एटम, क्योंकि एटम तो बहुत ही छोटा है, ठीक है, तो इसमें भी कुछ लेयर ऑफ atoms होंगी, ठीक है, इसमें भी कुछ लेयर ऑफ atoms होंगी। पर ये गोल्ड हमने सिर्फ इसलिए लिया ताकि ये जो लेयर ऑफ atoms है ये कम से कम हो, ये मिनिमम हो। अगर मैं दूसरा लेता, कोई भी मान लो दूसरा मेटल ले लेता जिसके थिकनेस ज्यादा है, तो उसमें बहुत सारी लेयर ऑफ atoms हो जाती है। तो जब भी अल्फा पार्टिकल इधर से आ रहा था तो ये अल्फा पार्टिकल को हम बिल्कुल सही तरीके से ट्रैक कर पाएंगे, ट्रैक कर पाएंगे। क्यों, क्यों हम ट्रैक कर पाएंगे? क्योंकि देखो अगर ये ज्यादा लेयर ऑफ atoms होती तो मान लो कि थोड़े ऊपर नीचे हो जाते तो हमारा जो ऑब्जर्वेशन बिल्कुल गलत हो जाता, ठीक है। मान लो ये सारे डिफ्लेक्ट होने लग जाते, फिर ये उल्टा सीधा डिफ्लेक्शन होता। इसमें क्या है कि मैक्सिमम सीधे चले जाते तो हमको ये बात, इसमें क्या है कि atoms की बहुत कम लेयर है तो बहुत कम इंटरफेयर करेंगे atoms अल्फा पार्टिकल के पाथ में। और हमको यही तो चेक करना है कि भैया एक एटम अल्फा पार्टिकल के लाइफ में कैसा इंटरफेयर कर रहा है, कैसे उसमें जिंदगी में टकराव डाल रहा है, वही चेक करना है हमको, ठीक है। बहुत जगह वन इन ट्वेंटी थाउजेंड बोलते हैं, बहुत जगह वन इन ट्वेल्व थाउजेंड। यार ये बात तो है यार, ये बात तो है, बहुत सारी किताबों में वन इन नाइन थाउजेंड लिखा है, बहुत बहुत सारी किताब में ऐसे लिखा है, तो या तो तुम एक्सट्रीमली रेयर लिख दो बस। मिस्टर आदि, हाँ मैं तुम्हारा मैसेज देख सकता हूँ, ठीक है। अब देखो, यस मेरा नाइन थाउजेंड निकला, हाँ श्योर है, वही नाइन थाउजेंड लिखा था बहुत सारों में।
तो मोस्ट, अब हमको क्या क्या कंक्लूजन मिला कि भैया चूंकि मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल्स, ये देखो मैं थोड़ा और मैक्सिमाइज कर देता हूं, क्योंकि मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल्स सीधे पास हो गए, मतलब कि ये जो गोल्ड के atoms थे, ये जो atoms थे, ये मैक्सिमम एम्प्टी स्पेस थी इनमें से, ठीक है, इनमें से ज्यादातर जगह खाली थी, जभी तो वो सीधे के सीधे बाहर निकल गए। बहुत कम ऐसे पार्टिकल्स थे जो कि डिफ्लेक्ट हुए, मतलब कि पॉजिटिव चार्ज, देखो एच ई टू प्लस है और इसी का, इसका पॉजिटिव चार्ज ही प्लस चार्ज को डिफ्लेक्ट कर सकता है, ठीक है, इसका प्लस चार्ज इसको डिफ्लेक्ट कर सकता है। तो अगर ये बहुत ही कम डिफ्लेक्ट हो रहा है, इसका मतलब कि पॉजिटिव चार्ज एटम के अंदर बहुत कम जगह पे है, ठीक है, बहुत कम जगह पे है। सर क्वेश्चन किस तरीके से आएंगे और हम आंसर कैसे लेंगे? भाई ये एग्जैक्ट जैसे मैंने तीन पॉइंट लिखे ना वैसे लिख देना, ठीक है, जो भी तुमसे पूछा, ऑब्जर्वेशन पूछा, कंक्लूजन पूछा, कुछ भी पूछा, ठीक है। और तीसरा क्या था कि बहुत ही कम ऐसे तो पूरे 180 डिग्री से रिव-, अ, पूरे रोटेट होके आ गए, मतलब कि एक कोई तो ऐसा पॉइंट है एटम के अंदर जिसके अंदर सबसे ज्यादा मास है और सबसे ज्यादा पॉजिटिव चार्ज है, तभी ये हीलियम वहां से टकरा के पूरी तरह ही वापस आ गया। ऐसा भी नहीं हल्का सा डिफ्लेक्ट, पूरी तरह ही वापस आ गया। ZnS मतलब भाई जिंक सल्फाइड, ZnS मतलब जिंक सल्फाइड, ठीक है। तो हमको ये चीज पता चली कि a very small fraction of alpha, alpha particles were deflected by 180 degree, indicating that all the positive charge and mass of the gold atom were concentrated in a very small volume within the atom, ठीक है, चलो विद इन द एटम, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। देखो फिर से बता देता हूं, कंक्लूजन बस इतना सा था कि भाई सारे alpha particles, maximum alpha particles सीधे के सीधे निकल रहे हैं, ठीक है, सीधे के सीधे निकल रहे हैं, ठीक है। दूसरा अल्फा, अब दूसरा ये हमको मिला कि भैया बहुत ही कम ऐसा हल्के से डिफ्लेक्ट हो रहे हैं, मतलब कि पॉजिटिव चार्ज बहुत कम जगह पे है। और तीसरा हमको ये मिला कि भैया कुछ कुछ जो है हम बिल्कुल घूम के वापस आ रहे हैं, मतलब कि एक बहुत ही स्मॉल फ्रैक्शन में पूरा का पूरा मास कॉन्सेंट्रेटेड है, ठीक है। चलो हाँ, एटम के अंदर मैक्सिमम स्पेस खाली है, खाली है, ठीक है, बहुत कम स्पेस जो है वो भरी हुई है। चलो अब इसके कुछ ड्रॉबैक्स थे, इन्होंने ये थ्योरी तो बहुत सही निकाली। अब इस थ्योरी से हमको क्या-क्या देखने को मिल गया, हमको ये चीज पता चल गई कि भैया देखो पॉजिटिव चार्ज एंड मास, ये जो चीज है ये सेंटर में होती है, ए, सॉरी ये एक ही, ए, मतलब मैक्सिमम मास जो होता है पॉजिटिव चार्ज कैरी करता है, मतलब पॉजिटिव चार्ज और न्यूक्लियस के पास में मैक्सिमम मास होता है। दूसरा हमको ये देखने को मिला कि भैया मैक्सिमम स्पेस एटम के अंदर एम्प्टी है, एट-, एटम के अंदर एम्प्टी है, ठीक है। टारगेट कंप्लीट होना है 500 स्टूडेंट्स का। भाई अनुष्का कितने लोग हो गए अभी लाइव, कितने लोग देख रहे हैं? 392, बहुत तगड़ा यार, बहुत सही। चलो शेयर कर दो इसको सब अपने दोस्तों के साथ में, ठीक है। Thus the revolving electron would lose energy and finally fall. देखो हाँ, तो इसका ड्रॉबैक क्या था? इसका ड्रॉबैक ऐसा था कि रदरफोर्ड भैया ने बोला कि भैया एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो रिवॉल्व कर रहा है, वो रिवॉल्व कर रहा है, बस इतना बोल के छोड़ दिया उन्होंने। तो अब क्या हुआ, अब ऐसा हुआ कि एक मिस्टर प्लैंक आए और मिस्टर प्लैंक ने बोला कि भाई अगर कभी ऐसा होता है कि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है तो उसको कंटिन्यूअसली एक्सेलरेशन की जरूरत है, ठीक है। अरे एक सर्कुलर डायरेक्शन में घूमने के लिए एक्सेलरेशन की जरूरत होती है ना, ठीक है, एक्सेलरेशन की जरूरत होती है ना, तो एक्सेलरेशन मतलब उसको चाहिए, अरे इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेशन चाहिए। पर एक थ्योरी है, प्लैंक अंकल ने एक थ्योरी बताई थी कि जब भी कोई चार्ज पार्टिकल, इलेक्ट्रॉन क्या एक चार्ज पार्टिकल है, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, तो जब भी एक चार्ज पार्टिकल एक्सेलरेशन अंडरगो करता है, मतलब इट अंडरगोज एक्सेलरेशन, मतलब कि ये एक्सेलरेशन का उपयोग कर रहा होता है, तो क्या होगा कि वो एनर्जी रेडिएट कर रहा है, मतलब कि इलेक्ट्रॉन जो है वो एटम के अंदर घूमते घूमते कॉन्स्टेंटली एनर्जी को रेडिएट कर रहा है, रेडिएट कर रहा है, बाहर निकाल रहा है, ठीक है, लूज कर रहा है। तो अब देखो एक समय ऐसा आएगा कि इलेक्ट्रॉन धीरे धीरे अपने पूरे एनर्जी लूज करके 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 ऐसे धीरे से न्यूक्लियस में आके समा जाए, मतलब क्योंकि इलेक्ट्रॉन का उसको एनर्जी बची नहीं तो वो ऑर्बिट में घूम नहीं सकता। अरे जब तक एनर्जी नहीं होगी तब तक वो ऑर्बिट में घूमेगा कैसे, ठीक है। जब हमारे, हम एक दौड़ रहे होते हैं एक सर्कुलर ग्राउंड में और मान लो बीच में हमारा क्या है, बीच में मेन हब है, मान लो बीच में टेंट लगा है और हम उसके आसपास घूम रहे हैं, तो जब हम थक जाएँगे पूरी तरह से तो हम इवेंचुअली अपने आप अपने आप टेंट में जाके घुस जाएँगे ना, वैसे होता है इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो ये चीज एक कंफ्यूजिंग थी कि भैया अगर ऐसा होता कि इलेक्ट्रॉन जो है वो जा जाके न्यूक्लियस में समा रहा होता तो एटम ऐसे एग्जिस्ट करता ही नहीं ना कभी जीवन में, ठीक है, एटम कभी ऐसे एग्जिस्ट करता ही नहीं। सोचो कि मेरे अंदर की इलेक्ट्रॉन्स अगर आपस में ही लड़ रहे होते, सब डिसॉल्व हो रहे होते न्यूक्लियस के अंदर, तो फिर तो बड़ी समस्या हो जाती, ठीक है। तो देखो any particle in circular orbit would undergo acceleration, हर एक पार्टिकल एक्सेलरेशन के अंडर एक्सेलरेशन करेगा, ठीक है, ठीक है। During acceleration charge particles would radiate energy, ठीक है, thus the revolving electron would lose energy and finally fall into the nucleus. If this were so the atom should be highly unstable and hence matter would not exist in the form that we. अगर सच्ची में ऐसा होता तो ऐसा तो अभी जैसा मैटर है वैसा तो होता ही नहीं, स्टेबिलिटी नहीं होती, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, ठीक है, ओके। अब आते हैं सबसे लास्ट वाले पे, जो कि बोहर्स मॉडल, एटॉमिक मॉडल, जो कि सबसे ज्यादा अभी तक सबसे ज्यादा एक ट्रस्टेड और सबसे ज्यादा माना जाने वाला बोहर का मॉडल, ठीक है। ये जो हमने आखिरी में मॉडल देखा ना, ये बोहर अंकल ने दिया था। इन्होंने क्या बोला था, इन्होंने प्लैंक, प्लैंक साहब की दो कंफ्यूजन इनको दूर करने थे कि भैया अगर इलेक्ट्रॉन घूम रहा है आसपास एटम के अंदर तो फिर तो उसके पास में एक्सेलरेशन होगा और वो एक्सेलरेशन लेते लेते एनर्जी रेडिएट करता रहेगा और एक टाइम पे उसकी एनर्जी खत्म हो जाएगी और वो न्यूक्लियस में समा जाएगा, ठीक है। तो ये ऐसा प्लैंक अंकल ने बोला था। अब, अ, बोहर अंकल आए, उन्होंने बोला कि देखो ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, ये एक्चुअली एक ऑर्बिट में नहीं घूम रहे, ये डिस्क्रीट ऑर्बिट्स में घूम रहे हैं, वेरियस ऑर्बिट्स, मतलब कि ये न्यूक्लियस के आसपास अलग-अलग ऑर्बिट्स बना के रखी है हमने, ठीक है, इसमें घूम रहे हैं, इसमें घूम रहे हैं। इसके कारण ये एनर्जी को, इसके कारण क्या होता है कि एनर्जी ये रेडिएट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। ये ऑर्बिट्स तो बनी बनाई है, ये ऑर्बिट्स तो बनी बनाई है, ये एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स खुद रेडिएट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज दो चीज पॉइंट क्लियर होगा कि electrons revolve around nucleus in various discrete orbits, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में जब भी लिखो तो ये वर्ड लिखना, ठीक है। और दूसरा क्या है, while revolving in discrete orbits the Planck theory किसने दी भाई? प्लैंक ही, प्लैंक ही थे, प्लैंक ही तो नाम है साइंटिस्ट का, वही तो प्लैंक अंकल, प्लैंक अंकल बोल रहा हूं मैं, प्लैंक एक साइंटिस्ट का नाम है भाई, ठीक है। While revolving in discrete orbits the electron do not radiate energy, ठीक है, do not radiate energy. चलो अब देखो इन्होंने एक चीज और बताई कि ये जो चा-, जो एटम है, ये जो एटम है हमारा, ये जो एटम है, सॉरी जो न्यूक्लियस है, एटम, एटम कुछ ऐसा दिख रहा है कि बीच में न्यूक्लियस और आसपास इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रॉन्स है ये ऑर्बिट्स में घूम रहे होते हैं, first orbit, second orbit, third orbit, fourth orbit, ठीक है, ऐसे ऑर्बिट्स में घूम रहे होते हैं। तो ये ऑर्बिट्स को उन्होंने नाम दे दिए, क्या नाम दे दिए, क्या नाम दे दिए, के एल एम एन, ठीक है। के एल एम एन मतलब जो पहली ऑर्बिट है जो न्यूक्लियस के सबसे पास वाली है उसको हम बोल देंगे के शेल, दूसरी वाली को हम बोल देंगे के एल शेल, तीसरी वाली को एम बोल देंगे और चौथी वाली को एन बोल देंगे, ठीक है। ये नाम दे दिया उन्होंने, ठीक है, चलो बहुत ही बढ़िया। अब देखो how are electrons distributed in different orbit. अब देखो हमको ये तो पता चल गया कि अलग-अलग ऑर्बिट्स होती है इलेक्ट्रॉन के अंदर, पर ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, जैसे हमको पता है कि सोडियम के पास में 11 इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन्स कैसे बटे हुए हैं? क्या सारे 11 इलेक्ट्रॉन्स एक ही ऑर्बिट में हैं? क्या इसमें 11, इस 400 प्लस लाइव बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, बहुत सही, ठीक है। क्या ऐसा है कि भैया ये 11 इलेक्ट्रॉन्स एक ही जगह पे हैं, या फिर क्या ऐसा है कि 11 इलेक्ट्रॉन्स अलग-अलग जगह पे हैं, कैसे अरेंज्ड है? तो पहली बात तो हमको ये देखना है कि भैया इलेक्ट्रॉन कैसे डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, ठीक है। तो हमारे पास में तीन मेन चीजें हैं, तीन मेन पॉइंट्स हैं। पहला यह है कि maximum number of electrons in any orbit. देखो हर ऑर्बिट की कैपेसिटी है, ठीक है, हर एक शहर की एक कैपेसिटी होती है कि भैया इसमें इतने, हालाँकि इंडिया में तो वो कुछ कह नहीं सकता हम, पर बाहर जनरली अगर तुम नॉर्मली देखो तो हम एक घर में एक कैपेसिटी होती है कि भैया ये घर में 4-5 लोगों के लिए जगह है, इस घर में 6 लोगों के लिए, 10 लोगों के लिए जगह है, ठीक है, अलग-अलग जगह में अलग-अलग लोगों के लिए, अलग-अलग घर में अलग-अलग लोगों के लिए जगह है। तो वैसे ही हर एक ऑर्बिट में अलग-अलग इलेक्ट्रॉन्स के लिए जगह है। तो ये कैसे होगा, ये फॉर्मूला होता है टू एन स्क्वायर, मतलब कि उस ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स रह सकते, रह सकते हैं, उस घर में कितने इलेक्ट्रॉन्स रह सकते हैं, उस घर, हर एक घर में टू एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन्स रह सकते हैं। अब एन क्या है, एन है वो ऑर्बिट, ठीक है। जैसे फर्स्ट ऑर्बिट में या फर्स्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स रह सकते हैं, तो ये हो जाएगा टू इंटू वन का स्क्वायर, मतलब मैक्सिमम 2 इलेक्ट्रॉन्स की कैपेसिटी है फर्स्ट ऑर्बिट के पास में, ठीक है, मैक्सिमम फर्स्ट इलेक्ट्रॉन की कैपेसिटी है इसके पास में। दूसरा मान लो दूसरी शेल में, दूसरी शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स रह सकते हैं, तो हो जाएगा टू इंटू टू का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा 8, मतलब दूसरी ऑर्बिट में मैक्सिमम 8 इलेक्ट्रॉन्स की कैपेसिटी है। तीसरी वाली में कितनी की कैपेसिटी है, टू इंटू थ्री का स्क्वायर is equals to 18 की कैपेसिटी है, ठीक है, ये कैपेसिटी है, ये कैपेसिटी है, ठीक है। अब देखो दूसरा, the maximum number of electrons that can be accommodated in the outermost orbit is 8 even though it has more capacity, this is called octet rule. देखो आउटरमोस्ट शेल के अंदर मैक्सिमम सिर्फ 8 इलेक्ट्रॉन्स रह सकते हैं, उसकी कैपेसिटी भले ही ज्यादा की है पर हम उसमें उतने डालते ही नहीं। देखो ऐसे कैपेसिटी तो इस घर की भी है कि इसके अंदर सौ सौ लोग रह ले, फिर भी 4 लोग रहते हैं इस घर के अंदर। तो ऐसा क्यों होता है कि भाई कैपेसिटी तो है 100 की, बट 4 ही रहेंगे फिर भी इस घर के अंदर, ठीक है। तो ऐसा सिस्टम होता है, ठीक है।
है ना। चलो तो ये है। तीसरा, electrons are accommodated not accommodated in given shell unless the inner shells are filled. देखो जब तक, जब तक हमने अंदर वाली शेल्स को नहीं फिल कर दिया तब तक हम इलेक्ट्रॉन्स को बाहर वाली शेल में फिल नहीं कर सकते, ठीक है। तो मान लो जैसे कि ये मेरे पास में आया सोडियम, इसके पास थे 11 इलेक्ट्रॉन्स। अब इसने मुझे बोला कि भैया मेरे को एटम में भरना है 11 इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, मतलब वैसे तो रहेंगे पर वो मुझे मान लो सोडियम मेरे को बोल रहा है कि मेरे अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स कहां पे बताओ मुझे, तो मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा, मुझे ये बात पता है कि भैया, अ, पहली ये बात हमको पता चल गई, क्लियर हो गई कि इलेक्ट्रॉन्स तब तक बाहर वाले शेल में नहीं भराएंगे जब तक वो अंदर वाले शेल में ना भरा चुके हों, ठीक है, जब तक वो अंदर वाले शेल में। सेकंड पॉइंट, क्या सेकंड पॉइंट भाई, ठीक है, जब तक वो अंदर वाले शेल में ना भरा चुके हों, बहुत सही। तो बताओ इसमें कितने, इस सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, देखो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम कैसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, के शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स, एल शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स और एम शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स। मान लो जैसे कि के शेल में 2 इलेक्ट्रॉन्स है, इसमें 8 है और इसमें 5 है, तो ये इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया, ठीक है। तो बताओ सोडियम के केस में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसा होगा, ठीक है, पोल दे देता हूं मैं तुमको, 282, बी है हमारे पास में 371, सी है हमारे पास में 281 और डी है हमारे पास में 2,9। बताओ सेकंड पॉइंट समझा दो। सेकंड पॉइंट ये है भाई कि आउटर मोस्ट शेल, मतलब जैसे कि मान लो किसी भी एटम के अंदर आउटर मोस्ट शेल मतलब उसमें मैक्सिमम 2 शेल्स हैं, सॉरी मान लो जैसे 3 शेल्स हैं। अब तीसरी शेल की कैपेसिटी तो है 18 इलेक्ट्रॉन्स की, पर उसमें 8 इलेक्ट्रॉन से ज्यादा नहीं आएंगे, ठीक है, उसकी कैपेसिटी 18 इलेक्ट्रॉन्स की है बट उसमें 8 इलेक्ट्रॉन से ज्यादा हम नहीं रखते हैं, ठीक है भाई। इसका आंसर होगा 281। क्यों होगा? क्योंकि पहली ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, 2 इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं मैक्सिमम। अरे टू एन स्क्वायर का फॉर्मूला देखा था ना हमने, तो पहली ऑर्बिट में कितने आएंगे, टू इंटू वन का स्क्वायर, कितने, 2 इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम, ठीक है। तो पहले वाले हमने 2 इलेक्ट्रॉन भर दिए, तो यहां पर एक इलेक्ट्रॉन यहां आ गया, एक इलेक्ट्रॉन यहां आ गया, ठीक है। अब दूसरी वाली के अंदर कितने बचे, अब देखो 11 में से मैंने 2 तो भर दिए, अब कितने बचे, 9 इलेक्ट्रॉन्स। अब दूसरी वाली की मैक्सिमम कैपेसिटी क्या है, 8 इलेक्ट्रॉन्स की, ये बात हमको पता है, तो बच्चे कुछ 8 में इसमें भर देता हूं, 1 2 3 4 5 6 7 8। अब मैं 8 से ज्यादा तो भर नहीं सकता क्योंकि इसकी कैपेसिटी नहीं है। अब बचा कितना, एक इलेक्ट्रॉन बचा, तो एक इलेक्ट्रॉन को मैं लास्ट वाली ऑर्बिट में डाल दूंगा, तो क्या होगा कि सबसे अंदर मैंने डाले 2 इलेक्ट्रॉन, बीच वाले में डाले 8 और तीसरे में डाले 1, ये हो गया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। बस चलो आगे बढ़ते हैं। वैलेंसी, भाई पहले तो ये बताओ कि तुम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है ना इतना सारा, मतलब मैं ये एक तरीके से रिवीजन करवाना चाह रहा हूं तुम्हारा, ठीक है। तो रिवीजन में तुमने ऑलरेडी ये सब करके तो रखा है ना, ऐसा तो नहीं कि तुम पहली बार देख रहे हो, बिल्कुल ही पहली बार, मतलब तुमको एटलीस्ट नाम वाम तो पता है ना। बताओ भाई मुझे, ट्रू या फॉल्स? एक सेकंड रुको।
92% लोगों ने बोला कि हाँ वो ऑलरेडी देख चुके हैं, तो फिर हम वैसे ही चलते हैं, ठीक है, थोड़ा रिवीजन के टाइम से। अब मैं ज्यादा जब डिस्क्राइब करूंगा तो तुम लोग बोर हो जाओगे कि भैया ये है, ऐसा क्यों बोल दिया, सर वैलेंसी नहीं आता मुझे, कोई बात नहीं, वैलेंसी में बताता हूं तुमको। देखो अब क्या होता है कि जीवन के अंदर एक चीज समझो, अब ये अच्छे भले जैसे सोडियम अलग एलिमेंट था, क्लोरीन अलग एलिमेंट था, ठीक है, ऑक्सीजन अलग था, हाइड्रोजन अलग था। अब ये NaCl, ये H2O, ये सब कंपाउंड बनाने की जरूरत क्यों पड़ी? ये जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि हर चीज जो है वो अपने आप को स्टेबल करना चाहती है। मतलब कि जो सोडियम का एटम था ये स्टेबल नहीं था, क्लोरीन का एटम स्टेबल नहीं था। इन्होंने सोचा कि भैया हमको स्टेबल होना है, तो स्टेबल होने के लिए इनको साथ में कंबाइन हो जाना चाहिए, ठीक है। अब देखो सोडियम का एटम और क्लोरीन का एटम दोनों कंबाइन हुए तो NaCl बना। तो इनके एटम्स की जो कंबाइनिंग कैपेसिटी है ना, उसी को वैलेंसी बोलते हैं। एक डेफिनेशन तो ये हो गई। दूसरी जो मेरे तरीके से सबसे सही बोलता हूं मैं, मेरे हिसाब से पता है क्या है वैलेंसी। देखो हर एक एटम को, ये बात ध्यान रखो, हर एक एटम को स्टेबल होने के लिए आउटरमोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए। देखो सिर्फ दो ऐसे एटम्स है पीरियोडिक टेबल के अंदर जिसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, एक हाइड्रोजन और एक हीलियम जो सबसे पहले आता है। इनको सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन चाहिए स्टेबल होने के लिए। बाकी सारे एटम्स को पूरी पीरियोडिक टेबल में मैक्सिमम सारे एटम्स को आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, ठीक है। अब आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए। अब देखो सोडियम के पास में आउटरमोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, हमने two eight comma eight comma one से देखा था कि इसके पास में आउटरमोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है। अब अगर मुझे इसको स्टेबल करना है, इसको खुश करना है, तो मुझे इसको खुश करने के लिए इसको सात इलेक्ट्रॉन देने पड़ेंगे, तब जाके इसके आउटरमोस्ट शेल में एक, एक, आठ इलेक्ट्रॉन आएंगे। या फिर मैं इसका एक इलेक्ट्रॉन चुरा सकता हूं, एक इलेक्ट्रॉन निकाल सकता हूं। तो अगर मैंने एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो ये लास्ट वाली ऑर्बिट का तो कुछ अस्तित्व रहेगा ही नहीं, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, टू कॉमा एट, मतलब कि ये स्टेबल हो गया, खुश हो गया ये कि भैया मेरा तो हो गया कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, है ना। तो ये अब देखो इसको मतलब कि किसी भी एटम को स्टेबल करने के लिए हमको कितने इलेक्ट्रॉन्स की हेराफेरी अदला बदली करनी पड़ी, उसको वैलेंसी बोलते हैं। जैसे कि सोडियम के केस में हमको कितने इलेक्ट्रॉन्स की अदला बदली करनी पड़ी, देखो हम सात की भी कर सकते थे और एक की भी कर सकते थे, बट सस्ता क्या पड़ता है, हम हमेशा सस्ता और किफायती चूज करते हैं। सस्ता क्या है, सात सस्ता है कि एक सस्ता है, एक सस्ता है, तो एक हो गई इसकी वैलेंसी। अब क्लोरीन का देखो, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर के हिसाब से क्लोरीन का कॉन्फ़िगरेशन होता है टू कॉमा एट कॉमा सेवन, ठीक है। अब देखो हमारे पास में अगेन दो चॉइसेस हैं कि या तो मैं इसमें एक इलेक्ट्रॉन डाल दूं तो ये लास्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन आएंगे और स्टेबल हो जाएगा, या फिर मैं इसमें से सात इलेक्ट्रॉन निकाल लूं। अब हेरा फेरी सस्ती कौन सी है, सात इलेक्ट्रॉन निकालना या एक इलेक्ट्रॉन डालना? कम मेहनत किसमें लगेगी, जिसमें कम इलेक्ट्रॉन का लेन देन है, तो ये एक इलेक्ट्रॉन वाला में कम लेन देन है, तो इसकी वैलेंसी क्या हो जाएगी, वन। मतलब कि सोडियम और क्लोरीन दोनों की वैलेंसी क्या है, वन है। तो सोडियम और क्लोरीन कैसे कंपाउंड बना लेंगे? अब देखो सोडियम को जब मैंने स्टेबल कर दिया, जैसे सोडियम नॉर्मल था तो सोडियम नॉर्मल कैसा था, टू कॉमा एट कॉमा वन। अब जब मैंने इसको स्टेबल आयन बनाया, इसका स्टेबल आयन, आयन मतलब अरे इलेक्ट्रॉन का लेन देन करते तो आयन बन जाता है ना, ये याद है हमको। तो इसका मान लो जो इसका, इसका जो आयन बनेगा वो कैसा बनेगा, टू कॉमा एट। अब सिंस की देखो क्या हो गया भाई? अगर सात निकाल देंगे क्या होगा नंदिता? हम नहीं निकाल सकते सात, ठीक है, हम सात नहीं निकाल सकते, उतनी एनर्जी नहीं दे सकते हम किसी भी एटम को, ठीक है। चलो अब देखो, सोडियम को स्टेबल करने के लिए मुझे एक इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ा। अब देखो सोडियम के पास में पहले कितने इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स थे? पहले 11 प्रोटॉन्स थे, 11 इलेक्ट्रॉन्स थे। अब जब मैंने इसको स्टेबल कर दिया तो इसके पास में प्रोटॉन्स तो हमेशा उतने ही रहेंगे, प्रोटॉन चेंज नहीं करेंगे। मैं इलेक्ट्रॉन की हेराफेरी कर सकता हूं, तो इलेक्ट्रॉन कितने बचे इसके पास में? 10 इलेक्ट्रॉन बचा। तो इसके पास में पहले कितना चार्ज था? पहले जो चार्ज था इस पे जीरो था। जीरो क्यों था? क्योंकि देखो जितने प्रोटॉन है उतने ही इलेक्ट्रॉन थे। पर अब इसके ऊपर चार्ज कितना हो जाएगा? प्लस वन का चार्ज हो जाएगा ना, क्योंकि प्रोटॉन ज्यादा हो गए हैं, ठीक है। तो ये अगर मैं प्लस इलेवन माइनस टेन करूं तो मेरे पास में क्या आ जाएगा? प्लस वन, तो इसके ऊपर चार्ज हो जाएगा प्लस एन ए प्लस। तो ऐसे चार्ज आता है, ठीक है, ऐसे चार्ज आता है। आया ना मगज में? इतना आया मगज में? लाइक वाइक करके बताओ भाई। हाँ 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 हाँ, yes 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 yes. Hard है थोड़ा? नहीं शौर्य, बहुत आसान है। देखो तुमको एक बार है ना एटॉमिक नंबर याद होना चाहिए। एक बार तुमको एटॉमिक नंबर याद होता है तो तुम सब लिख सकते हो। जैसे कि अब मैं तुमको प्रैक्टिस करा दूं, जैसे कि मान लो किसी का एटॉमिक नंबर है 19, तो अब इसका तुम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखोगे? तुमको पता है पहली शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, बचे हुए कितने? 19 माइनस दो, कितने बच रहे हैं हम? 17। अब हमको 17 इलेक्ट्रॉन्स भरने हैं। दूसरी शेल में मैक्सिमम 8 इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे। अब कितने बचे? माइनस आठ। अब कितने इलेक्ट्रॉन्स बचे? ग्यारह, सॉरी ग्यारह नहीं, नौ, नौ इलेक्ट्रॉन्स बचे। अब हमको पता है तीसरी शेल में 9 इलेक्ट्रॉन्स नहीं आएंगे, भले उसकी कैपेसिटी 18 इलेक्ट्रॉन्स की है, बट इसमें मैक्सिमम हर में 8 इलेक्ट्रॉन आएंगे, तो इसमें हो जाएगा 8, ठीक है। अब कितना इलेक्ट्रॉन बचे? 1। अब एक इलेक्ट्रॉन बचा तो लास्ट वाली शेल में 1 आ जाएगा। तो ये हो गया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसका, ठीक है, ये हो गया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसका, बस इतना ही है, ठीक है। तो भाई ऐसे ही एक्चुअली हमारे कंपाउंड, अब देखो, अब जब भी हम कंपाउंड, अब चलो वो तो आगे डिस्कस करेंगे हम। तो वैलेंसी बस इतना ही होता है कि कितने इलेक्ट्रॉन का लेन देन हम कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कि ये टेबल देखो, ये टेबल देखो, <clears throat> ये टेबल देखो, इस टेबल के अंदर हमको सब कुछ देके रखा हुआ है, ठीक है, इस टेबल के अंदर हमको सब कुछ देके रखा हुआ है। अब देखो इसमें हमको एटॉमिक नंबर दे रखा है, तो एटॉमिक नंबर से हम इसका वो निकाल सकते हैं, number of protons, number of sorry हाँ एटॉमिक नंबर से हम ये निकाल सकते हैं इसका कॉन्फ़िगरेशन कैसा होगा। अब देखो इन्होंने सबके कॉन्फ़िगरेशन लिखे, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल एल्यूमिनियम देखते हैं, तो एल्यूमिनियम के अंदर सर गेन और लूज क्या किया सर ये बता दीजिए। इलेक्ट्रॉन भाई, इलेक्ट्रॉन, हम इलेक्ट्रॉन का लेन देन कर रहे हैं ना। देखो एक एटम है, यहां पर एक एटम रखा, अब मुझे उसको स्टेबल बनाना है, तो उसको स्टेबल बनाने के लिए मुझे उसकी आउटरमोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन देने पड़ेंगे, ठीक है। अब उस एटम के पास में मान लो कि आउटरमोस्ट शेल में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है, या फिर मान लो कि 6 इलेक्ट्रॉन्स है, तो मुझे उसको स्टेबल करने के लिए बाहर से 2 इलेक्ट्रॉन देने पड़ेंगे। तो जब मैंने उसको बाहर से 2 इलेक्ट्रॉन दिए तो उसके ऊपर एक्स्ट्रा 2 इलेक्ट्रॉन आ गए ना, पहले से 2 इलेक्ट्रॉन ज्यादा आ गए उसके ऊपर, तो उसके ऊपर अब माइनस टू का चार्ज आ जाएगा क्योंकि एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स आ गए, है ना।
अनस्टेबल एटम एग्जिस्ट नहीं करता क्या? नहीं, इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं करता। तुम कभी ऐसा सोडियम नहीं देखोगे एग्जिस्ट करते हुए एक तरीके से, अगर तुमको बेसिक तरीके से समझाऊं मैं तो। चलो ठीक है, अब जैसे एल्यूमिनियम की बात करते हैं तो इसको हम एटॉमिक नंबर से हमने इसका स्ट्रक्चर निकाल दिया, कैसा होगा इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2, 8, 3, ठीक है। मतलब पहली शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स, हाँ भैया दो इलेक्ट्रॉन्स है। दूसरी शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स, हाँ भैया ये आठ इलेक्ट्रॉन्स दिख रहे हैं हमको दूसरी शेल में। तीसरी शेल में तीन इलेक्ट्रॉन्स, हाँ भैया तीन शेल, तीन इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं। अब मुझे एल्यूमिनियम को स्टेबल करना है। अब अगर मुझे एल्यूमिनियम को स्टेबल करना है तो मेरे पास में दो चॉइस है कि या तो मैं इसमें पांच इलेक्ट्रॉन ऐड कर दूं या फिर इसमें से तीन इलेक्ट्रॉन निकाल दूं। तो कौन सी हेराफेरी इजी है, कौन सी हेराफेरी इजी है? तीन इलेक्ट्रॉन निकालने वाली। तो एल, इसकी एल्यूमिनियम की वैलेंसी जो हो जाएगी वो हो जाएगी थ्री, और एल्यूमिनियम आयन, आयन जो होगा ना एल्यूमिनियम का वो हो जाएगा A L three plus. Three plus क्यों? क्योंकि तीन इलेक्ट्रॉन निकाल लिए मैंने, ठीक है। पहले कितना था इसके पास में? पहले थर्टीन इलेक्ट्रॉन्स थे और थर्टीन प्रोटॉन्स थे, ठीक है। अब इसके पास में थर्टीन प्रोटॉन्स, प्रोटॉन्स तो उतने ही है पर इलेक्ट्रॉन्स दस हो गए, तो नेट चार्ज कितना हो गया इसके ऊपर? प्लस थ्री का। सर ये पांच क्यों दिया? नहीं नहीं दिया नहीं ककुल, मैं तो बता रहा हूं कि हमारे पास में दो ऑप्शन थे कि या तो हम पांच इलेक्ट्रॉन्स दें या फिर तीन इलेक्ट्रॉन्स निकाल लें। तो वैलेंसी क्या हो सकती है? या तो पांच हो सकती है या तीन हो सकती है, बट जो कम होती है, जो सस्ता होता है काम, उसी को हम वैलेंसी मानते हैं केवल, ठीक है। चलो ये तो उल्टा हो गया, नमस्वी कहां उल्टा हुआ? अरे भाई तीन इलेक्ट्रॉन निकाल लेंगे तो हमारे पास में तीन इलेक्ट्रॉन पूरे गायब हो जाएंगे, तो सिर्फ दो शेल्स बचेंगे टू कॉमा एट वाली, ठीक है। चलो अगर एल शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स हो तो के एल, एल शेल में अगर दो इलेक्ट्रॉन्स होते भाई तो हम उन दो इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकाल लेंगे। हम उन दो इलेक्ट्रॉन्स को, जैसे कि ये देखो बेरिलियम, ये बीई, अब इसके अंदर क्या है, ये के एल शेल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन्स है। अब इसको स्टेबल करने के लिए या तो मैं इसको छह इलेक्ट्रॉन्स बाहर से दूं या फिर ये दो इलेक्ट्रॉन्स बाहर चुरा लूं इसके। अब अगर मैंने इसके दो इलेक्ट्रॉन चुरा लिए तो इसका जो शेल है उसमें डुप्लेट कंप्लीट हो जाएगा। देखो फर्स्ट शेल को स्टेबल होने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो ही चाहिए होते हैं, ठीक है। तो ये डुप्लेट कंप्लीट हो जाएगा, तो ये स्टेबल हो जाएगा, तो इसके ऊपर चार्ज हो जाएगा बीई टू प्लस। जब हम इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं तो चार्ज प्लस में जाएगा, जब हम इलेक्ट्रॉन डाल रहे हैं तो चार्ज माइनस में जाएगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो होता है वो नेगेटिव चार्ज दे रहा होता है, ठीक है। निकलने का शेल कहां जाएगा भाई? शेल ऐसा थोड़ी ना है कि शेल जो है नीचे गिर जाएगा। शेल मतलब एक हमने हम अपने समझाने के लिए एक शेल का स्ट्रक्चर बना के रखा है ना, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया, ठीक है। तो यहां पर सबकी वैलेंसी देके रखिए। अब वैलेंसी निकालने का एक और तरीका है। वैलेंसी निकालने का एक तरीका यह है कि हम आउटर शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है वो निकाल लें, ठीक है। आउटर शेल में कितने इलेक्ट्रॉन, जैसे कि मान लो मैग्नीशियम के पास में आउटर शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स है। तो जब भी, जब भी हमारे पास में ठक ठक ओपी <laughs> भाई पता नहीं क्या कंस्ट्रक्शन चल रहा है पास वाली जगह पे, ठीक है। देखो देखो आ, हाँ दो तरीके होते हैं। देखो जब भी आउटरमोस्ट शेल में एक, देखो कितने इलेक्ट्रॉन्स हो सकता है आउटरमोस्ट शेल में, मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, ठीक है, आठ इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं। तो जब भी एक से चार के बीच में होता है ना आउटरमोस्ट शेल में इलेक्ट्रॉन, तो वैलेंसी वही की वही हो जाती है। मतलब कि अगर आउटरमोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं तो इसकी वैलेंसी दो हो गई, आउटरमोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स हैं तो इसकी वैलेंसी चार हो गई, ठीक है। पर जब पांच से आठ के बीच में होते हैं तो जो वैलेंसी होती है वो होती है एट माइनस ये इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, ठीक है, एट माइनस ये, ठीक है। क्लास कितने बजे खत्म होगा भाई? क्लास का टारगेट है फाइव थर्टी खत्म करने का, फाइव थर्टी तक हम सारे चैप्टर कर लेंगे, ठीक है। तो एट माइनस, जैसे कि मान लो किसी में आउटरमोस्ट शेल में सात इलेक्ट्रॉन है, सात इलेक्ट्रॉन है, तो एट माइनस सेवन मतलब इसकी वैलेंसी हो जाएगी one. Valency and valence same है नहीं भाई, वैलेंस मतलब वैलेंस शेल, वैलेंस शेल हम उसको बोलते हैं जो आउटरमोस्ट शेल होता है, आउटरमोस्ट शेल को ही दूसरा नाम वैलेंस शेल होता है, ठीक है। चलो फटाफट आगे बढ़ते हैं। How are compounds formed? अब देखो जैसे Na plus, जैसे Na है, जैसे सोडियम है, इसके पास में क्या था टू कॉमा एट कॉमा वन, और क्लोरीन के पास था टू कॉमा एट कॉमा सेवन। अब देखो यहां क्या हुआ कि यहां पर सोडियम और क्लोरीन एक दूसरे से मिले, उन्होंने बोला कि भाई सोडियम, अब देखा अपन दोनों स्टेबल नहीं है तो अपनों को स्टेबल तो होना है, तो सोडियम ने बोला कि हाँ तेरी बात सही है। तो क्लोरीन ने बोला एक काम करते हैं, मेरे को एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, और मतलब मेरे को इलेक्ट्रॉन की जरूरत है और तेरे को ऐसे इंसान की जरूरत है जिसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, मतलब तू इलेक्ट्रॉन देना चाहता है और मैं इलेक्ट्रॉन लेना चाहता हूं, ठीक है। तो क्या हुआ, सोडियम और क्लोरीन ने सोचा हाँ तो देख ऐसा कर लेते हैं कि तू अपना एक इलेक्ट्रॉन मुझे दे दे, तो तू भी खुश, तेरे पास भी आठ इलेक्ट्रॉन्स, मेरे पास भी आठ इलेक्ट्रॉन, हम दोनों खुश। तो सोडियम और क्लोरीन ने बोला हाँ भाई ये तो बहुत ही सही बात है। तो ऐसे करके इन्होंने बॉन्ड बना लिया। अब देखो बॉन्ड बना लिया तो क्या हो गया, वो आयनिक बॉन्ड। ऐसे बॉन्ड को हम आयनिक बॉन्ड बोलते हैं। आयनिक मतलब जो आयंस के आ, मतलब आयंस से बनता है। तो देखो कैसे बना है बॉन्ड, Na plus और Cl minus, ठीक है। सोडियम को स्टेबल होने के लिए क्या, सोडियम ने जब अपना एक इलेक्ट्रॉन त्याग दिया बाहर तो इसका आ, क्या हो गया, Na plus हो गया कॉन्फ़िगरेशन। और क्लोरीन ने जब एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर लिया तो इसका कॉन्फ़िगरेशन कितना हो गया, माइनस वन, इसके ऊपर माइनस वन चार्ज आ गया। अब देखो कंपाउंड को जब हमको लिखना होता है ना तो हम ऐसे क्रिस क्रॉस करके लिखते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा NaCl, ठीक है। अरे भाई देखो क्योंकि दोनों को एक एक इलेक्ट्रॉन का लेन देन करना था। अब मान लो सोडियम और क्लोरीन की जगह कुछ और होता, जैसे कि आ, ये देखो यहां पर देखो सोडियम और क्लोरीन की जगह कुछ और होता, जैसे मान लो कि आ, यार वो टेबल कहां गई हमारी, और वो शायद अगले चैप्टर में है यार, चलो कोई बात नहीं, अगले चैप्टर में है वो, ठीक है, वो मैं अगले चैप्टर में स्किप कर दूंगा, मैं अभी बता दूंगा। जैसे कि मान लो Mg, magnesium और क्लोरीन, इनको बॉन्ड बनाना है, मतलब हमको मैग्नीशियम क्लोराइड बनाना है, तो मैग्नीशियम लिया, क्लोरीन लिया। अब क्लोरीन को स्टेबल होने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, एक इलेक्ट्रॉन की, तो ये क्या हो जाएगा Cl minus. और Mg को स्टेबल होने के लिए दो इलेक्ट्रॉन्स देने की जरूरत है, ठीक है, Mg को स्टेबल होने के लिए दो इलेक्ट्रॉन्स देने की जरूरत है क्योंकि उसका आउटरमोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स है, तो Mg क्या हो जाएगा, हो जाएगा Mg2 plus, ठीक है। तो एक Mg को दो क्लोरीन ढूंढ के लाने पड़ेंगे ना, ठीक है। देखो मैं Mg हूं, मुझे अपने दो इलेक्ट्रॉन्स देना है, अब एक क्लोरीन सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन लेने को तैयार हो रहा है, तो मुझे ऐसे दो क्लोरीन ढूंढ के लाने पड़ेंगे, ठीक है। तो मैं एक इलेक्ट्रॉन एक क्लोरीन को दे दूंगा, एक इलेक्ट्रॉन दूसरे क्लोरीन को दे दूंगा, तो ये क्या हो जाएगा MgCl2।
टू ऐसे बनेगा, M G C L two, M G C L two ऐसा हो जाएगा, एम जी सी एल टू। तो इसको करने का आसान तरीका यह है कि हम डायरेक्टली क्रिस क्रॉस कर देते हैं वैलेंसी को। एमजी के, एमजी के, एमजी का, सॉरी, एमजी आयन का चार्ज कितना है, टू प्लस, क्लोरीन का चार्ज कितना है, माइनस। तो हम क्या करते हैं, डायरेक्ट क्रिस क्रॉस कर देते हैं, डायरेक्ट क्रिस क्रॉस कर देते हैं। कैसे क्रिस क्रॉस करते हैं कि ये जो टू है ये यहां चले जाएगा और यहां जो वन है वो यहां चले जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, M G C L two, ठीक है। बस जैसे कि मान लो एल्यूमिनियम और ऑक्सीजन को बनाना है, ठीक है, एल्यूमिनियम और ऑक्सीजन मतलब एल्यूमिनियम ऑक्साइड बनाना है, तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड कैसे बनेगा? एल्यूमिनियम को भाई कितने इलेक्ट्रॉन्स, एल्यूमिनियम को कितने इलेक्ट्रॉन्स त्यागने हैं, तीन, तो इसके ऊपर चार्ज कितना हो जाएगा, थ्री प्लस, ठीक है, ए एल थ्री प्लस। और ऑक्सीजन के ऊपर, ऑक्सीजन के ऊपर चार्ज कितना होता है, टू माइनस। भाई ये चार्ज तुमको याद हो जाने चाहिए, ठीक है, ऑक्सीजन के चार्ज, ऑक्सीजन के ऊपर चार्ज होता है टू माइनस। अब हम क्या करेंगे, क्रिस क्रॉस कर देंगे। क्रिस क्रॉस कैसे किया कि ये जो ए एल ये टू था ये यहां आ गया और ओ ये जो थ्री था ये यहां चलेगा, तो ये हो गया A L two O three, ठीक है, ये हो गया। एटॉमिक मास कैसे निकलेगा? एटॉमिक मास तो यार तुमको प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कितने नंबर है वो याद रखना पड़ेगा, और ये तुमको वो याद ही रखना पड़ेगा, ठीक है। Okay sir, your voice is OP, thank you so much, ठीक है। चलो तो एटॉमिक नंबर ये फिर से देख लेते हैं फटाफट, खत्म होने वाला चैप्टर। एटॉमिक नंबर होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स, मतलब कि और इलेक्ट्रॉन, क्योंकि हमेशा नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन सेम ही होते हैं एक एटम के अंदर। आयन की बात नहीं कर रहा, एटम की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो ग्यारह प्रोटॉन है, ग्यारह इलेक्ट्रॉन है, तो सोडियम का एटॉमिक नंबर ग्यारह हो गया। ऐसे ही हमारे पास में एल्यूमिनियम का कितना हो जाएगा, टू कॉमा एट कॉमा थ्री कितना था, थर्टीन, तो थर्टीन हो जाएगा उसका एटॉमिक नंबर, ठीक है। सोडियम का ट्वेंटी थ्री, सॉरी ट्वेंटी थ्री किसका होता है, सोडियम का तो मास नंबर ट्वेंटी थ्री होता है, ठीक है। मास नंबर क्या होता है, number of neutrons plus number of protons, मतलब जितने न्यूट्रॉन्स है प्लस नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, ऐसा होता है, ठीक है। तो जैसे कि अगर मुझे किसी का भी मास नंबर निकालना है तो मैं कैसे निकालूंगा, ऐसे निकालूंगा कि जैसे कार्बन का मास नंबर निकालना है तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है छह प्लस नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स है छह, तो हो जाएगा बारह, ये मास नंबर है, ठीक है, बहुत सही, ठीक है। अब देखो कैसे लिखते हैं, इसको रिप्रेजेंट करने का भी एक तरीका होता है। कैसे लिखते हैं हम, ऐसे लिखते हैं कि भाई बीच में देखो, वैसे तो हम जैसे सोडियम लिखना है तो सोडियम का जो सिंबल होता है, सोडियम का जो सिंबल होता है वो होता है एन ए, ये बना के रखा है साइंटिस्ट लोगों ने, सोडियम का सिंबल होता है एन ए। अब इसको लिखने का हम सोडियम शॉर्ट फॉर्म में एन ए लिख देते हैं, बट इसका एक्चुअल तरीका ऐसा होता है कि हमको नीचे इसका एटॉमिक नंबर लिखना होता है और ऊपर मास नंबर लिखना होता है, ठीक है। एक बात ध्यान रखना कि एटॉमिक नंबर को हम जेड से रिप्रेजेंट करते हैं और मास नंबर को ए से रिप्रेजेंट करते हैं। इसको कैसे याद रखोगे, अरे देखो हमको जनरली क्या लगेगा कि एटॉमिक नंबर को ए से रिप्रेजेंट करना चाहिए, ठीक है, तो हमको बस हमारी सोच को यहाँ पे उल्टा कर देना है कि एटॉमिक नंबर को ए से रिप्रेजेंट करना चाहिए था, बट हमने जेड से कर दिया, तो ये जेड से रिप्रेजेंट हो गया एटॉमिक नंबर, और बचा क्या ए, तो बचा मास नंबर, तो ए जो है वो मास नंबर से रिप्रेजेंट हो जाएगा, ठीक है। तो हमको इसको कुछ ऐसे लिखना होता है कि ऊपर हमको मास नंबर लिखना है और नीचे एटॉमिक नंबर। तो ये चीज याद रखने के लिए कि ऊपर मास नंबर लिखा है या एटॉमिक नंबर लिखा है, ये चीज याद रखने के लिए तुम ये फंडा याद रखना कि ये ए जेड, ए ऊपर जेड नीचे, बस ए टू जेड। अब ए हमको पता है मास नंबर होता है और जेड पता है एटॉमिक नंबर होता है, ठीक है। तो जैसे सोडियम का ही देख लो, तो सोडियम को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे हम, नीचे इलेवन लिख देंगे और ऊपर ट्वेंटी थ्री लिख देंगे, ठीक है, चलो तीन चीजें और इसमें इंपॉर्टेंट है, आइसोटोप, आइसोबार, आइसोटोन, इनको फटाफट बता देता हूं। तो आइसोटोप ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जिनका एटॉमिक नंबर सेम होता है बट इनका मास नंबर अलग होता है, ठीक है, जिनका एटॉमिक नंबर सेम है बट मास नंबर अलग है। कैसे? फॉर एग्जांपल से हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन, अब देखो ये आइसोटोप हमेशा एक ही एलिमेंट के रहते हैं, एक ही एलिमेंट, जैसे हाइड्रोजन के आइसोटोप है तो हाइड्रोजन जो है एक्चुअली हाइड्रोजन के आइसोटोप का मतलब ये होता है कि हाइड्रोजन असलियत में तीन फॉर्म्स में एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। एक होता है हाइड्रोजन जिसका मास नंबर होता है वन, एक होता है हाइड्रोजन जिसका मास नंबर होता है टू, और एक होता है जिसका मास नंबर होता है थ्री, ठीक है। तीनों का एटॉमिक नंबर सेम है, मतलब तीनों आइसोटोप्स हैं, तीनों आइसोटोप्स हैं एक दूसरे के, ठीक है। तो पहले वाले को नाम दे दिया हमने प्रोटियम, दूसरे वाले को ड्यूटेरियम और तीसरे वाले को ट्राइटियम। ये तुमको याद रखना है वैसे, ठीक है, तुम बुक में रीड करोगे तुमको समझ में आ जाएगा, इसमें कुछ समझने ऐसा कुछ है नहीं, डायरेक्ट थ्योरी, ठीक है। और एटॉमिक मास जो होता है, it is actually the average of all naturally occurring atoms of that element. मतलब कि जितने भी देखो एटम जो है वो ऐसे ही एग्जिस्ट नहीं कर रहा, जैसे क्लोरीन है तो क्लोरीन सिर्फ ऐसा नहीं कि क्लोरीन एग्जिस्ट कर रहा है, क्लोरीन दो फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो क्लोरीन दो फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, एक जिसका एटॉमिक नंबर होता है थर्टी, सॉरी जिसका मास नंबर होता है थर्टी फाइव और एक जिसका मास नंबर होता है थर्टी सेवन, ठीक है। कुछ पार्ट्स ये क्लोरीन के एग्जिस्ट होते हैं और कुछ पार्ट ये एग्जिस्ट होते हैं। तो इनके जो मास का एवरेज होता है, मतलब कि कितना ये, ये क्लोरीन कितनी मात्रा में और ये क्लोरीन कितनी मात्रा में, वो सब निकाल के जो एवरेज होता है वो होता है एटॉमिक मास, ठीक है। तो वो एटॉमिक मास होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव क्लोरीन का, ठीक है। आइसोटोप की एप्लीकेशन है, तीन थ्योरेटिकल है, ठीक है। An isotope of uranium is used as a fuel in nuclear reactors, an isotope of cobalt is used in the treatment of cancer, और an isotope of iodine is used in the treatment of goitre, ठीक है। क्लास टॉप पे है, बहुत सही, और लोग ऐड होते जाओ भाई। नहीं भाई मैं राइट ही हूं, राइट हैंड में मेरा, तुम लोगों को लेफ्ट दिख रहा होगा बट मैं राइट हैंड में लेके गया। आइसोबार, अब देखो आइसोटोप क्या होते हैं, जिनका एटॉमिक नंबर सेम होता है, और आइसोबार मतलब जिनका मास नंबर सेम होता है, मास नंबर सेम होता है और एटॉमिक नंबर अलग होता है, मास नंबर सेम होता है और एटॉमिक नंबर अलग होता है, ठीक है। इनको हम आइसोबार बोलते हैं। तो भाई कैसा, ऐसा कैसे हो सकता है? देखो मास नंबर क्या होता है एक्चुअली, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होता है। तो मान लो किसी एलिमेंट के अंदर अठारह प्रोटॉन और बाईस न्यूट्रॉन है, तो इसका मास नंबर क्या हो जाएगा फोर्टी। और ऐसा मान लो कि भाई किसी, किसी एलिमेंट का इसमें बीस प्रोटॉन है और बीस न्यूट्रॉन ही है, तो इसका भी मास नंबर फोर्टी हो जाएगा। तो ऑल्दो इनका एटॉमिक नंबर यानी कि नंबर ऑफ प्रोटॉन्स अलग अलग थे, पर फिर भी इनका मास नंबर सेम है, ठीक है। चलो आज तो फाइव हंड्रेड प्लस होने ही है भाई, तुम लोग शेयर करते आओगे तो हो जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अब हम चलते हैं दूसरे चैप्टर की ओर, जो कि है atoms and molecules, ठीक है। चलो अच्छा एग्जाम्पल भाई, एग्जाम्पल वहां पे दिख जाएगा ना। एवरेज मास कैसे निकालते हैं यार, वो एक न्यूमेरिकल फंडा है, मैं न्यूमेरिकल की क्लास अलग ले लूंगा, तुमको फिर बता दूंगा भले ही, ठीक है।
भाई जितने भी लोग देख रहे हो मेक श्योर कि तुम्हें कोड यूज करके कोई भी सब्सक्रिप्शन परचेज कर लो। अभी के अभी परचेज करोगे ना तो मेरे पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा तुम्हारे नाम के साथ में, तो ये कोड यूज कर सकते हो तुम, ठीक है। चलो पोल दो, पोल चाहिए भाई, तो चलो पोल कर लेते हैं। पोल किस चीज का करें यार, करते हैं भाई पोल करते हैं। अभी फटाफट हमको atoms and molecules करना है 40 मिनट के अंदर अंदर, फटाफट रिवाइज करवा देता हूं मैं तुमको, ठीक है। चलो atoms and molecules क्या वाला है, देखो एटम हमको पता चल गया कि बिल्कुल जो सबसे फंडामेंटल चीज होती है वो होती है एटम, ठीक है। अभी जो atoms है ना ये कंबाइन होके मॉलिक्यूल्स बनाते हैं। कैसे? जैसे कि अभी हमने NaCl देखा था, ठीक है, NaCl देखा था, तो ये क्या था, केमिकल रिएक्शन हुआ। केमिकल, ये ऐसा नहीं होता हवा में कि चलो सोडियम मिल गया क्लोरीन मिल गया दोनों ने दोस्ती कर ली, ना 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 ना। आइसोटोन भाई वो होते हैं जिनका नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स सेम होते हैं, ऑल्दो हमारे सिलेबस में है नहीं अश्विनी, ठीक है। तो ये ऐसे हवा में तो दोस्ती नहीं होते ना, ये केमिकल रिएक्शन के थ्रू होता है कि ये जो मैं बोल रहा हूँ ना इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होता है, ये ऐसा थोड़ी होता है कि चलो इसका इलेक्ट्रॉन जैसे यहाँ सोडियम दिख गया तो ऐसे इसका इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, ठीक है, और यहाँ क्लोरीन दिख दिया तो इसके अंदर ऐसे ऐसे करके इलेक्ट्रॉन डाल दिया, ऐसा नहीं होता। <laughs> ये तो बस समझाने के लिए बोला मैंने, ठीक है। चलो तो atoms and molecules देखो, अभी देखो हमको पता है कि भैया एक घर जो, चलो ये अब मेरे को ये वाला फंडा समझाने की जरूरत नहीं है यार, क्योंकि अब ये तो हमको क्लियर हो ही गया atoms एंड molecules का कंसेप्ट, तो ये आगे बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये बेसिक डिफरेंस है कि smallest entity of an element which resembles the property of the element, मतलब कि, मतलब कि जैसे कॉपर की बॉटल है, इसका अगर मैं एक एटम खींच के निकाल लेता हूं तो ये जो इसका एक एटम, इसकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज होंगी, सारी जो प्रॉपर्टी होगी वो सेम टू सेम होगी जो इस पूरे के पूरे कॉपर बॉटल की हो रही है, ठीक है। वो भी सेम हमको सारे केमिकल्स के साथ उतना ही रिएक्ट करेगा जितनी की पूरी बॉटल रिएक्ट करेगी, मतलब कि जैसा एक एटम वैसा का वैसा पूरा एलिमेंट, ठीक है, ठीक है। जैसे किसी नदी, कोई नदी है तो उस नदी का अगर ए, कुछ कुछ नदी का पानी बहुत ही मीठा होता है, स्वादिष्ट होता है, तो अगर उसका एक बूंद स्वादिष्ट है तो पूरी नदी ही स्वादिष्ट होती है, ठीक है। चलो, पर हमारे यहाँ गंदी कर देते हैं यार नदी, मेरे को अच्छा नहीं लगता वो, नदियां गंदी मत किया करो यार। कुछ ही तो ऐसी चीजें हैं जो हमको सेफ रखने के लिए कहा जाता है इस दुनिया के अंदर, नदी, एनवायरमेंट, पेड़ पौधे, तो इतना तो कर ही सकते हैं यार, कोई बहुत बड़ा काम थोड़ी है, ठीक है। तो अगली बार जब भी हम नदी में कुछ, कुछ भी डालो या कुछ भी ऐसा कुछ हो जो तुमको नदी में बहाना हो, तो मेक श्योर कि तुम उसमें से पॉलिथीन निकाल दो यार, ठीक है। नदी जो है वो तुमको थोड़ा सा thank you बोल देगी कि thank you तुमने नदी निकाल दी, क्योंकि हम अब ऐसे नदी की इतनी रिस्पेक्ट करते हैं तो रिस्पेक्ट दिखाओ भी, सिर्फ बोलने से कुछ नहीं होता है ना, तो रिस्पेक्ट दिखाओ थोड़ी सी। कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है भाई? कोवेलेंट बॉन्ड होता है जिसमें शेयरिंग होती है, वो मैंने कार्बन एंड कंपाउंड में बताया है, ठीक है। नदी ओपी <laughs> चलो बहुत बढ़िया।
देखो तो एटम्स ऐसा हो गया, मॉलिक्यूल्स होता है स्मॉलेस्ट एंटिटी ऑफ कंपाउंड, मतलब देखो जब दो एटम केमिकली कंबाइन इस कदर होते हैं कि उनको ब्रेक करना फिजिकल प्रोसेस के थ्रू इंपॉसिबल हो जाता है, हम फिजिकली इनको ब्रेक नहीं कर सकते। जैसे कि पानी है, अब पानी है H2O, ठीक है, है H2O। अब तुम बोलोगे भैया H2O तो भाई हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होना चाहिए इसके सबसे स्मॉलेस्ट कंपोनेंट्स, बट एक्चुअली जो H2O है ना वो खुद इतना खतरनाक तरीके से बॉन्डेड है ये मॉलिक्यूल, ये जो एक मॉलिक्यूल है, जैसे पूरा कंपाउंड है H2O का, जैसे वाटर का कंपाउंड है उसका एक मॉलिक्यूल यानी कि H2O का मॉलिक्यूल निकाल लिया। अभी जो H2O का मॉलिक्यूल है ये भी फर्दर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का है, बट एक्चुअली ये H2O का मॉलिक्यूल अपने आप में एक आइडेंटिटी लेके रखता है, ठीक है। ये H2O का जो मॉलिक्यूल है ये बहुत तगड़ी तरीके से बॉन्डेड है, हम इसको ऐसे हवा में से तोड़ नहीं सकते, तो इसलिए H2O smallest molecule कहलाता है, ठीक है। H2O is the smallest molecule या, अ, मॉलिक्यूल है इन, इन जनरल, ठीक है। चलो अब देखो ये जो रिएक्शन जैसे हो रही थी, रिएक्शन जैसे हो रही थी, जैसे कि मान लो कि कोई भी रिएक्शन हो रही है, आ, ये वाली देखो एन, जैसे कि A plus B gives A B, तो ये, ये दोनों जुड़ के ए बी बना गया, ठीक है भैया तो समझ में आ गया। फिर जैसे मान लो ये A B plus C, A C plus B, ये वाली एक रिएक्शन हो रही है, तो ये एक रिएक्शन हो गई, चलो ठीक है भैया आ गया समझ में। तो ये रिएक्शन कैसे हो रही है, देखो जैसे ये गट्टू है, अभी गट्टू क्या है भैया, फुटबॉल खेलने निकला है, ठीक है, अभी फुटबॉल खेलने निकला है। अब इसको अगर रूल्स ही नहीं पता है फुटबॉल के कि करना क्या है, तो ये बॉल लेके घूमता रहेगा इधर से उधर, है ना। भैया पोल करवा दो भाई, पोल यार करवाता हूं यार, रुक जाओ, ठीक है। पोल किस चीज का कराऊं यार, वही तो दिक्कत है। atoms molecules में डिफरेंस समझा दो यार। शौर्य वो एक एक्सटेंसिव टॉपिक है यार, तुम वो मेरे सेशन में देख सकते हो। सिंपल सा डिफरेंस है, कुछ नहीं है। atoms जो है वो इंडिविजुअल atoms है, जैसे सोडियम वगैरह हो गया, सोडियम का एटम, मैग्नीशियम का एटम, और कंपाउंड जो है वो होता है कि वो किस फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है, वो जैसे मॉलिक्यूल जो है वो किस फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है। कई सारे एटम्स इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं कर पाते, जैसे ऑक्सीजन इंडिपेंडेंटली अकेले एग्जिस्ट नहीं कर पाता, क्योंकि वो बहुत इंट्रोवर्ट होता है, उसको कोई ना कोई दोस्त चाहिए होता है जीवन में, ठीक है, इंट्रोवर्ट करने, दोस्ती करके एग्जिस्ट करने के लिए, अकेले एग्जिस्ट नहीं कर सकता ना वो लाइफ में, ठीक है। तो वो फिर O2 का मॉलिक्यूल बनाता है, तो मॉलिक्यूल जो होता है वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है, क्योंकि वो एटम्स, एटम्स जो एटम्स, देखो मेरी बात सुनो, जो एटम्स इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं कर सकते वो मॉलिक्यूल के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ठीक है, बस इतनी सी बात है। चलो मोल कंसेप्ट आगे बताता हूं ना। तो ये जैसे ये फुटबॉल खेल रहा है, अभी फुटबॉल किस तरीके से खेल रहा है, अभी इसको रूल वूल नहीं पता तो खेलेगा कैसे, कुछ भी करता जाएगा। तो ऐसे ही हमको भी रूल्स की जरूरत पड़ी, तो हमारे पास में दो रूल्स आ गए, law of conservation of mass और लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शंस, ठीक है, ये दो मेन रूल्स आ गए, ठीक है। तो law of conservation of mass, ये दो देखो, ये नाम भी याद रखना, हाँ, मिस्टर लेवोइजर और मिस्टर प्राउस्ट, इन इन्होंने हमको ये दो लॉज दिए हैं, ठीक है। मोल कंसेप्ट के न्यूमेरिकल्स बहुत इजी होते हैं भाई। चलो एक काम करते हैं, एक डेडिकेटेड सेशन रख लेंगे यार थोड़े टाइम बाद, दो, एक दो दिन के अंदर अंदर, जिसमें हम सिर्फ मोल कंसेप्ट के न्यूमेरिकल्स करेंगे, अगर तुम लोगों को इतनी डिफिकल्टी आती है उसमें तो, ठीक है। चलो चलेगा, चलेगा चलेगा। एक वो चीज करानी और एक और चीज करानी, मुझे डेरिवेशन का सेशन लेना है पूरा का पूरा, जिसमें सारे के सारे डेरिवेशन हम कर देंगे फिजिक्स केमिस्ट्री को, वो भी एक दो घंटे का होगा, बड़ा अच्छा रहेगा, ठीक है। चलो चलो आगे बढ़ते हैं। तो law of conservation of mass हमको क्या बोल रहा है कि mass can neither be created nor be destroyed in chemical reaction. देखो जैसे कि हम आ, पानी और शक्कर को मिला रहे हैं, तो पानी और शक्कर का जो मास है वो कहीं गायब तो नहीं होगा ना, ठीक है। जैसे मान लो दस ग्राम, सौ ग्राम पानी के अंदर मैं दस ग्राम शक्कर मिला रहा हूं, तो ऐसा तो नहीं होगा ना कि मास कहीं गायब हो गया शक्कर का, टोटल मास रहेगा ना, मतलब टोटल जो पानी जो का जो ग्लास है उसका मास एक सौ दस ग्राम हो जाएगा ना, बढ़ जाएगा ना उसका मास। मास कहीं ऐसा डिलीट तो नहीं हो सकता ना, किसी भी चीज को हम डिलीट तो कर ही नहीं सकते कभी भी, ठीक है। मास तो रहेगा ही रहेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, कोई भी चीज मासलेस नहीं होगी, ठीक है, हमेशा मास रहेगा। तो वही चीज हमको यहाँ पे बताइए। तो ऐसा समझ लो कि जैसे केमिकल रिएक्शन होने वाली है, तो उसमें हमको देखो जो लेफ्ट साइड में होता है ना उनको हम बोलते हैं रिएक्टेंट, मतलब जो रिएक्ट करने वाले हैं, और जो राइट साइड में होते हैं उनको हम बोलते हैं प्रोडक्ट, मतलब जो प्रोडक्ट बनेंगे। अब जो रिएक्टेंट है इनका जितना मास है उतना ही मास प्रोडक्ट्स का भी होता है, ठीक है, उतना ही मास प्रोडक्ट्स का भी होता है। जितना मास रिएक्टेंट का होता है उतना ही मास प्रोडक्ट का भी होगा ना, ठीक है। ऐसा मास कहीं गायब तो नहीं हो जाएगा, ऐसा तो नहीं होगा कि प्रोडक्ट का मास बढ़ गया, मतलब आउट ऑफ नोवेयर मास और आ गया उसमें, या फिर ऐसा तो नहीं होगा कि मास कम हो गया, मतलब कि आउट ऑफ नोवेयर मास गायब हो गया, है ना, उतना ही मास रहेगा, ठीक है। तो ऐसा समझ लो कि दो दो रिएक्टेंट्स है, जैसे मान लो ये वाली रिएक्शन है C H four plus two O two वाली, ऐसा समझो कि हम एक मशीन में डाल रहे हैं, ठीक है, एक मशीन में डाल रहे हैं, तो मैंने सी एच फोर और दो टू ओ टू ये सब है ना, जितने भी रिएक्टेंट्स है वो मशीन में डाले, ये लॉ यूनिवर्सल है कि हाँ भाई लॉ यूनिवर्सल है, ठीक है। हमने ऐसा मशीन के अंदर डाले, बंद कर दी मशीन को, और जो हमारे पास में मशीन में फाइनल प्रोडक्ट मिला ना वो भी उतने ही मास का मिला, ठीक है। तो अगर मान लो पहले हमने वजन किया और फिर मशीन में डाला कि जा रिएक्शन हो जाओ, और फिर बाहर निकला छमछम छुक छुक करके, ठीक है, तो छमछम करने के बाद जो रिएक्शन निकली हमको वो कैसे हो जाएगी, उसमें भी जो मास में रहेगा वो सेम टू सेम रहेगा, ठीक है, मास चेंज होगा नहीं, ठीक है, ओके। आ, एक चीज देखो, during reaction sum of mass of reactants and products remain unchanged, ठीक है, तो mass of products and remain will, products will remain unchanged, ठीक है। तो मान लो जैसे ए प्लस बी हम कर रहे थे गिव सी प्लस डी, तो मान लो ए का मास कुछ बारह था और बी का मास आठ था, और भले ही फिर सी का मास डी दस हो, इसका मतलब इन दोनों के इंडिविजुअल मासेस कम ज्यादा हो सकते हैं, पर अगर हम टोटल करें तो हमने टोटल कितना मास डाला था ट्वेंटी, और हमको बाद में भी कितना मास मिला ट्वेंटी, ठीक है। चलो बहुत सही। Next, law of constant proportion. देखो ये एक ऐसा लॉ है जो कहना चाह रहा है कि एक elements are in a chemical reaction, ठीक है, एक पर्टिकुलर केमिकल रिएक्शन है, जिसकी H2O की रिएक्शन की बात कर लो, तो ये जो H2O है ना, इसमें जो रिएक्टेंट्स हैं या जो एलिमेंट्स हैं, it will always be present in definite proportion by mass. Definite proportion by mass का क्या कहना है, देखो मेरी बात सुनो, देखो डेफिनेट प्रोपोर्शन बाय मास, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि पानी चाहे मैं आरओ वाटर लूं या फिर चाहे किसी गंदे नाले का पानी लूं, पानी का जो पूरा कॉन्सेप्ट, पानी के अंदर जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो रेशियो है ना, इनका जो प्रपोर्शन है मास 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 के हिसाब से, जैसे हाइड्रोजन का कितना मास, ऑक्सीजन का कितना मास, ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट आएगा। चाहे मैं आरओ का पानी ले लूं, कहीं और का पानी ले लूं, यहां से पानी ले लूं, गट्टू घर का पानी ले लूं, बिट्टू घर का पानी ले लूं, राजू घर का पानी ले लूं, श्याम घर का पानी ले लूं, नर्मदा का पानी ले लूं, गंगा का पानी ले लूं, सऊदी अरेबिया जाके पानी ले लूं, या फिर किसी भी किसी भी सी का पानी ले लूं, सब जगह जो पानी है ना उनका जो प्रपोर्शन है वो सेम रहेगा। वो प्रोपोर्शन क्या है, वन is to eight. ये कैसे आता है, ये देखो एच टू ओ है। अब हाइड्रोजन का मास हमको पता है वन, वन यूनिफाइड मास होता है, ये यू उसकी यूनिट है, ठीक है। ऑक्सीजन का मास होता है सिक्सटीन, ठीक है। तो H2, अब मॉलिक्यूल के अंदर हाइड्रोजन कितने हैं, मॉलि-, इस मॉलिक्यूल H2O के मॉलिक्यूल के अंदर हाइड्रोजन के atoms कितने हैं, दो atoms हैं। अब एक एटम का मास था वन, तो दो एटम का मास कितना हो जाएगा टू, प्लस ऑक्सीजन का कितना, ऑक्सीजन के कितने atoms थे, एक ही एटम था, तो ये कितना हो जाएगा प्लस सिक्सटीन, मतलब कि टोटल, सॉरी हाँ तो टू, सॉरी टू हो गया हाइड्रोजन का मास टोटल और ऑक्सीजन का मास हो गया सिक्सटीन। तो ये जो रेशियो बन रहा है इनका, ये कितना बन रहा है टू is to sixteen, यानी कि वन is to eight. तो ये one is to eight ratio constant रहेगा, चाहे मैं इस पानी के मॉलिक्यूल्स की बात करूं या इस पानी के मॉलिक्यूल्स की बात करूं, ठीक है। चलो, what is the difference? And difference कुछ भी नहीं है ना, पानी तो पानी है भाई, पानी सब जगह पानी है, वो तो ये पानी के अंदर इंप्योरिटीज मिक्स्ड है ऐसा। अब देखो ये जो दो लॉज थे इनको थोड़ा और रिफाइन करने की जरूरत पड़ी, क्योंकि ये लॉज में कई सारे हमको कंफ्यूजन हो रहे थे और ये लॉज में उतना आ, मतलब ये लॉज बिल्कुल सही थे, बट इसको थोड़ा सा और डिस्क्राइब तरीके से लिखने के लिए हमको मिस्टर डेल्टन ने बहुत मदद की। तो डेल्टन एटॉमिक थ्योरी क्या बोलती है, डेल्टन एटॉमिक थ्योरी में छह पोस्टुलेट्स है मेन। अभी जो छह पोस्टुलेट्स है ना, ये तुमको वर्ड टू वर्ड याद होने चाहिए, क्योंकि एग्जाम के अंदर डायरेक्टली पांच मार्क्स का पूछ लिया जाएगा। इसमें समझाने जैसा कुछ नहीं है, ये जो चीजें मैं तुमको ऑलरेडी समझा चुका हूं वही है, बस तुमको याद रखना है, ठीक है। अब याद रखने के फंडे बता दूं तुमको फटाफट। जैसे पहला क्या है, सबसे बेसिक लाइन, सबसे पहले बेसिक लाइन तुमको क्या पता थी भैया ये एटम वगैरह के बारे में, कि हाँ सब कुछ एटम से बना है, ठीक है। तो क्या लिख दोगे तुम, all matter is made of very tiny particles called atoms, ठीक है। दूसरा, दूसरा ये कि भाई atoms are indivisible particles which can not be created और डिस्ट्रॉयड इन केमिकल रिएक्शन, ठीक है। ये मास वाले से निकाल लोगे तुम, जैसे mass can neither be created not be destroyed, वैसे ही तुम ये atoms का लिख दोगे कि atoms are indivisible particles which can not be created और डिस्ट्रॉयड, ठीक है। फॉर्मूला किस चीज का, शौर्य। तीसरा, atoms of a given element are identical in mass and chemical properties, ठीक है। मतलब कि ये जो कॉपर है, ठीक है, इसके जितने भी atoms हैं वो सारे, वो सारे मतलब कॉपर का एटम, अगर मैं किसी भी कॉपर का एटम लेता हूं तो जो कॉपर का जो atoms है ना वो आइडेंटिकल रहेंगे मास एंड केमिकल प्रॉपर्टीज में। मतलब हर एक एटम का मास सेम रहेगा, हर एक एटम की केमिकल प्रॉपर्टी सेम रहेगी, ठीक है। और ये देखो तीसरा पॉइंट ये हो गया। अब चौथा इसी पॉइंट का उल्टा कर दो कि जैसे सेम एलिमेंट का मास और केमिकल प्रॉपर्टी सेम रहेगी तो अलग अलग एलिमेंट्स की अलग अलग रहेगी, वही चीज लिख दिया हमने। पांचवा, फिर पांचवा यही है जो हमने दूसरे लॉ से पढ़ा, क्या पढ़ा था, atoms combine in small ratio of whole numbers to form compounds, ठीक है। नहीं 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 नहीं, ये वाला नहीं, ये छठा वाला है, ये सिक्स्थ वाला जो है ना लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन से निकला है, और सेकंड वाला जो है ये law of conservation of mass से निकला है। ये फिफ्थ वाला क्या बोल रहा है, atoms combine in small whole number to Small ratio of whole numbers to form compounds, ठीक है। जैसे H2O बना तो ये होल नंबर में कंबाइन, ऐसा कभी नहीं होगा कि आधा हाइड्रोजन का एटम कंबाइन हो गया, क्योंकि एटम तो इंडिविजिबल है, एटम को तोड़ तो सकते नहीं है, तो होल नंबर्स में होगा, मतलब कि एक हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन, या फिर दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन से जुड़ गए, या फिर जैसे MgCl2 है तो एक मैग्नीशियम का एटम दो क्लोरीन के एटम से जुड़ गया, ठीक है, ऐसा ऐसे कंबाइन हो रहे हैं, ठीक है। अब एटम का हमको पता है, एटम का इतना पता है। एक चीज ध्यान रखो कि एटम की जो रेडियस होती है वो होती है एटॉमिक रेडियस, और एटम की जो मास होता है वो होता है एटॉमिक मास, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। सिंबल्स ऑफ atoms 475 plus like, भाई भाई प्लीज रिक्वेस्ट है यार, शेयर करके 500 क्रॉस कर देते पहली बार, आज तक कभी शायद हमने 500 क्रॉस नहीं किया, ठीक है। चलो अब देखो ये अलग अलग सिंबल ऑफ atoms है हमारे पास में, ठीक है, ये अलग अलग सिंबल्स हैं। हम सब अब देखो ऐसा इतनी फुर्सत तो है नहीं हमारे पास में कि भैया हम अगर जैसे मान लो मैग्नीशियम और क्लोरीन की रिएक्शन लिखनी है, या फिर मान लो हाइड्रोजन और वाटर की रिएक्शन, मतलब वाटर की रिएक्शन लिखनी है, तो हम ये सब बैठ बैठ how to share, अरे देखो कहीं ना कहीं होगा शेयर का ऑप्शन यार, शेयर क्लास है जो लिंक है ना इसकी शेयर कर दो, ठीक है। चलो अब देखो, अब देखो, अब देखो, अब देखो, हाँ ठीक है। अब क्या कह रहा था मैं, तो देखो हमारे पास इतनी फुर्सत तो है नहीं कि ये लिखने बैठे कि भैया एल्यूमिनियम और कैल्शियम का रिएक्शन हो गया या एल्यूमिनियम हाइड्रोजन का रिएक्शन हो गया, इतनी फुर्सत नहीं है ना, शॉर्ट फॉर्म में लिखना चाहिए हमको सब चीज, हमको सब कुछ शॉर्ट फॉर्म में चाहिए। तो देखो अलग अलग सिंबल्स डिसाइड हुए, ये मैंने डिसाइड नहीं किया, साइंटिस्ट लोगों ने इजाद करके डिसाइड कर दिए हैं और हमको बता दिए। तो एल्यूमिनियम को हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं, आर्गन को एआर से, बेरियम को बी, ऐसे करके। और जरूरी नहीं है कि सिर्फ फर्स्ट लेटर को हमने लिख दिया, जैसे गोल्ड का एयू है, अब गोल्ड का वैसे तुम बोलो भैया जियो होना चाहिए था, पर ऐसा नहीं, जियो मतलब वो सिम वाला जियो नहीं, ये जीओ <laughs> ठीक है, पर इसका होता है एयू। क्यों होता है ये? क्योंकि इसकी एक जगह पे भाषा में इसको हम औरम या औरस बोलते हैं, ठीक है। पर अभी तुमको बस इतने याद, ये सब याद रखना है, धीरे धीरे अपने आप याद हो जाएंगे, थोड़ा थोड़ा देखते आओगे, देखते आओगे, देखते आओगे, आंखों के नीचे, नीचे से निकलेगा ना, मेरी जैसे बात बार बार सुनते जाओगे मेरी आवाज में कुछ बातें, तो तुमको याद हो जाएगा। एक चीज जो तुमको ध्यान रखनी है वो ये है कि हमेशा पहला लेटर कैपिटल होगा और दूसरा लेटर स्मॉल होगा। किसी भी एलिमेंट के सिंबल में पहला लेटर कैपिटल होगा और दूसरा लेटर स्मॉल होगा, ठीक है। अगर सिर्फ एक लेटर है, जैसे आयोडीन के अंदर आई है, हाइड्रोजन के अंदर एच है, तब तो कोई बात नहीं, तब तो कैपिटल ही रहेगा। बट अगर दूसरा लेटर भी है, जैसे जिंक में जेड, तो ये जेड के बाद एन जो है हमेशा स्मॉल रहेगा, जेड और एन कभी भी कैपिटल नहीं हो सकता है, ठीक है। और एक चीज जैसे कि कंपाउंड, अब जैसे कि H2O है, या H2O की जगह हम ले लेते हैं आ, क्या ले सकते हैं हम, जैसे CO2, तो ये CO2 के अंदर हमको ये देखो, एक तो CO होता है कोबाल्ट जिसमें O small होता है, पर जब पहला लेटर भी कैपिटल दूसरा लेटर भी कैपिटल, तो इसका मतलब समझ जाओ कि दूसरा लेटर भी अपने आप में एक एलिमेंट है, ठीक है। ये CO एक ही चीज नहीं है, CO अलग अलग है, तभी दोनों कैपिटल में लिख रखे हैं हमने, ठीक है। अगर C cobalt के लिए लिख रहा होता तो कोबाल्ट का देखो, कोबाल्ट का क्या होता है, CO होता है, तो ये एक ही एटम है जब भी मैं कैपिटल स्मॉल लिखता हूं, ठीक है। चलो एटॉमिक मास, देखो एटॉमिक मास क्या होता है? एटॉमिक मास पहले तो इसकी यूनिट देख लो, होती है एएमयू या फिर यू, जैसे किलोग्राम ग्राम वगैरह होते हैं ना, वैसे एटॉमिक मास की यूनिट होती है यूनिफाइड मास, यूनिफाइड मास, इसकी यूनिट होती है यूनिफाइड मास, ठीक है, ठीक है। चलो अब ये एटॉमिक मास ये कैसे निकाला, ये यूनिट कैसे इजाद की हमने, ये देखो जनरली इससे कितने घंटे क्लास है, बस एक घंटे के और बची, एक घंटे में हमें दोनों चैप्टर कंप्लीट कर देंगे, फटाफट फटाफट करेंगे, ठीक है। अभी जो एक एएमयू है, ये यूनिट कैसे बनी? ये यूनिट ऐसे बनी कि हमको भैया ऐसा चाहिए था कि जितने भी एलिमेंट्स हैं उनके जो एटॉमिक मास है वो ऐसी यूनिट में हो कि उनको याद करना बहुत आसान हो जाए, ठीक है। वरना इनके मास तो बहुत छोटे होते हैं ना भाई, कार्बन का मास कितना छोटा होता होगा, तो हम ग्राम या किलोग्राम ऐसे में ढूंढ रहे होते तो हम तो पागल ही हो जाते हैं, हमारा दिमाग ही खराब हो जाता कि भाई इतने सारे पॉइंट्स आ रहे जीरो पॉइंट जीरो जीरो, हम ऐसा नहीं चाहते, हम क्या चाहते कि भाई बहुत आसान काम हो, तो इसलिए एक ऐसी यूनिट इजाद की गई। अब उस यूनिट को कैसे इजाद किया गया, उन्होंने क्या किया, जैसे मैंने तुमको बताया, जैसे कि अब मुझे मान लो मेरे पास में कोई यूनिट है ही नहीं मास की, मुझे नहीं पता किलोग्राम क्या होता है, मुझे नहीं पता ग्राम क्या होता है, तो मुझे, मैं अपने जीवन में अंदाजा लगाने के लिए क्या करूंगा, मैं किसी एक चीज का मास याद रख लूंगा कि मान लो कि मैंने बॉटल का मास एक अंदाजा याद रख लिया कि हाँ इस बॉटल का मास इतना है, हाँ ठीक है इतना, इतना मास है इसका। अब मुझे पता तो है नहीं कि उसकी यूनिट क्या है, तो मैंने बस इसका याद रख लिया कि भैया इसकी फीलिंग मुझे इतनी आ रही है। अब अगर मुझसे किसी ने पूछा कि भैया जो पीछे टेबल रखी है, ठीक है ये टेबल रखी है, अब इस टेबल का मास कितना होगा, तो मुझे तो कोई यूनिट नहीं पता ना, मुझे सिर्फ इस बॉटल का मास याद है, तो मैं क्या करूंगा, मैं उस पूरी टेबल को उठाऊंगा और एक अप्रोक्सीमेट निकालूंगा कि भैया ये जो टेबल है ये 500 बॉटल्स के बराबर है, ठीक है 200 बॉटल्स के बराबर है, ठीक है, है ना। तो वैसे ही यूनिट जो होती है वो होती है रेफरेंस स्टैंडर्ड। तो हमने जैसे मैंने बॉटल को स्टैंडर्ड माना ना, वैसे साइंटिस्ट लोगों ने कार्बन 12 एटम को स्टैंडर्ड माना। कार्बन 12 क्या है? कार्बन का एक आइसोटोप है। आइसोटोप मतलब अरे same atomic number different mass, है ना। चलो, तो कार्बन 12 आइसोटोप को माना। तो इन्होंने क्या किया कि कार्बन 12 आइसोटोप का 1/12 मास, मतलब कार्बन 12 आइसोटोप का कुछ मास होगा, तो उसका 1/12 मास जो उन्होंने निकाला वो उनको लगा कि हाँ ये एक एएमयू के बराबर है, ठीक है। जैसे कि आप दिखाई नहीं दे रहे हो यार, आपने कहीं तो कुछ तो क्लिक व्लिक गड़बड़ कर दोगे यार, मेरे इधर से सब सही चल रहा है, ठीक है। जैसे कि ये अब बॉटल मान लो कि मैंने ऐसा मान लिया कि मैंने आधी बॉटल का मास इमेजिन कर लिया कि मुझे सब कुछ आधी, आधी बॉटल के हिसाब से कैलकुलेट करना है, तो इस इस टेबल का मास मेरे लिए कितना जो होगा वो उस हिसाब से होगा, ठीक है। तो साइंटिस्ट लोगों ने बॉटल की जगह पे, अब जैसे मेरे से बॉटल तो लेंगे नहीं, तो उन्होंने कार्बन 12 आइसोटोप लिया, कार्बन 12 आइसोटोप लिया, ठीक है। और कार्बन 12 आइसोटोप का भी 1/12, मतलब कार्बन 12 आइसोटोप के मास का 1/12 होता है एक एएमयू या फिर एक यूनिफाइड मास। ये इस यूनिट की डेफिनेशन है, ठीक है। तो एक सी ट्वेल्व एटम का मास कितना हो जाएगा, 12 यूनिफाइड मास, ठीक है। अरे 1/12 इंटू सी ट्वेल्व का मास कितना होता है, एक यूनिफाइड मास, तो सी ट्वेल्व का मास कितना हो जाएगा, 12 इधर आ जाएगा ना, बस आसान है। तो ये देखो सारे, फिर सारे हमको एटॉमिक मास होल नंबर से मिल गए, बहुत ही सिंपल नंबर से मिल गए, ठीक है। ये इसकी खासियत हुई।
मॉलिक्यूल्स देखो, smallest particle of a compound that is capable of independent existence. जैसे H2O का मॉलिक्यूल इंडिपेंडेंट एग्जिस्ट कर सकता है, पर हाइड्रोजन का अकेले नहीं कर सकता, ऑक्सीजन का भी अकेले नहीं कर सकता, ठीक है। तो इसलिए मॉलिक्यूल के फॉर्म में रहते हैं। और ये इतने इतने टाइटली ग्रुप्ड होते हैं कि मतलब बहुत ही टाइट केमिकल रिएक्शंस के थ्रू ग्रुप्ड होते हैं। भाई लाइक वाइक करते जाओ यार, थोड़ा एनर्जी बढ़ाओ तुम लोग भी अपनी, ठीक है। चलो बहुत सही, 480 प्लस हो गए भाई, बहुत तगड़ी बात है, बहुत ही तगड़ी बात है, ठीक है। जैसे पानी है तो पानी का अगर मैं मॉलिक्यूल देखूं तो कुछ इस टाइप का रहेगा कि बीच में होगा एक ऑक्सीजन का एटम और आसपास होंगे दो हाइड्रोजन, ठीक है। क्यों? क्योंकि H2O होता है ना, तो ये ऐसा एक मॉलिक्यूल दिखेगा जो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है। चलो बहुत सही है, बहुत सही। अब देखो दो मेन टाइप के मॉलिक्यूल्स होते हैं, एक होता है मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट्स और एक होता है मॉलिक्यूल ऑफ कंपाउंड्स। पहले ही बता देता हूं, बहुत आसान है, कोई दिमाग नहीं लगाना। मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट्स मतलब जब सेम टाइप के एटम्स से कोई मॉलिक्यूल बन रहा है, जैसे कि मैंने तुमको बताया कि ऑक्सीजन इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं कर सकता, पर ये किसके फॉर्म में, O2 के फॉर्म में एग्जिस्ट कर सकता है। अभी जो O2 का मॉलिक्यूल है, O2, O2 का जो मॉलिक्यूल है ये सेम ऑक्सीजन एलिमेंट के थ्रू बना हुआ है, मतलब ये O2 के अंदर दोनों ऑक्सीजन ही है ना, जैसे H2O है तो H2 के अंदर कैसा हाइड्रोजन भी और ऑक्सीजन भी है, पर O2 के अंदर तो सिर्फ ऑक्सीजन है, ठीक है। या फिर जैसे हीलियम की बात करूं या फिर जैसे हाइड्रोजन की बात करूं तो H2, तो H2 के अंदर सिर्फ हाइड्रोजन है, ठीक है, H2 के अंदर सिर्फ हाइड्रोजन है, ठीक है। तो ऐसे मॉलिक्यूल्स को हम बोलते हैं मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट्स, ठीक है। अब इसमें कुछ पॉइंट्स हैं कि नंबर ऑफ atoms, मतलब कितने atoms है उस मॉलिक्यूल के अंदर। जैसे O2 के अंदर ऑक्सीजन के कितने atoms हैं, दो atoms हैं। हीलियम के अंदर, हीलियम मॉलिक्यूल के अंदर हीलियम के कितने एलिमेंट्स हैं, सॉरी कितने atoms हैं, एक ही एटम है, ये इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है ना इसलिए, ठीक है। फिर ओजोन के अंदर ऑक्सीजन के कितने atoms हैं, तीन atoms हैं, ठीक है, तीन atoms है ना। तो ऐसे में देखो कितने कितने atoms है उसको हम बोलते हैं एटॉमिसिटी, ठीक है। तो जैसे O2 की एटॉमिसिटी कितनी हो गई, टू हो गई, क्योंकि इसमें दो atoms हैं। हीलियम की कितनी हो गई, वन हो गई, ठीक है। तो वन वालों को मोनोएटॉमिक बोल देते हैं, दो वालों को डायटोमिक बोल देते हैं, फिर ऐसे तीन वाले को ट्रायटॉमिक बोल देते हैं, और तीन से भी ज्यादा है तो उनको हम पॉलीएटॉमिक बोल देते हैं। जैसे कि सल्फर है, तो सल्फर इतना एक्सट्रोवर्ट है, इतना एक्सट्रोवर्ट है कि इसको आठ सल्फर चाहिए एग्जिस्ट करने के लिए। सल्फर अकेले एग्जिस्ट नहीं कर सकता, दो के साथ भी नहीं कर सकता, तीन के साथ भी नहीं कर सकता, चार के साथ भी नहीं कर सकता, पांच के साथ भी नहीं कर सकता, छह के साथ भी नहीं कर सकता, सात के साथ भी नहीं कर सकता। इसको चाहिए आठ सल्फर, तब जाके जीवन में एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। तो ये सल्फर कुछ ऐसा दिख जाता है हमको, इसका स्ट्रक्चर है तो ऐसा थ्री डी स्ट्रक्चर बना के रखा है, ठीक है। चलो मॉलिक्यूल ऑफ कंपाउंड्स क्या होता है, सिंपल भाई, मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट्स मतलब जिसमें सेम atoms होते हैं, तो मॉलिक्यूल ऑफ कंपाउंड्स मतलब जिसमें अलग अलग atoms होते हैं। जैसे H2O है तो ये क्या है, मॉलिक्यूल ऑफ कंपाउंड्स, इस इस मॉलिक्यूल ऑफ कंपाउंड मतलब H2O compound है, इसका मॉलिक्यूल है, ठीक है। O2 एक एलिमेंट है और इसका मॉलिक्यूल है, मतलब ऑक्सीजन एलिमेंट का अगर मॉलिक्यूल देखो तो O2, ठीक है। पर वाटर अगर मैं H2O compound का मॉलिक्यूल देखूं तो ये H2O जो होगा ये मॉलिक्यूल ऑफ कंपाउंड्स कहलाएगा, ठीक है। कंफ्यूज मत होना, चिल करो। अलग अलग एग्जांपल देख लो, जैसे MgCl2 हो गया, ठीक है, ये H2O हो गया, CH4 हो गया, सॉरी, हाँ ठीक है, चलो <clears throat> बुक के सारे टेबल्स इंपॉर्टेंट है, हाँ भाई बहुत इंपॉर्टेंट है सारे टेबल्स। अगला आयन, अभी तुमको ने बता दिया आयन, आयन क्या होता है? आयन कुछ नहीं होता, जब भी हम एटम के अंदर से या तो इलेक्ट्रॉन निकाल लेते हैं या इलेक्ट्रॉन डाल देते हैं तो हम उसको आयन बोल देते हैं, ठीक है। जनरली जो ए, अ, कोई भी एटम होता है ना वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, उसके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता। पर अगर मुझे उसको स्टेबल, अब देखो न्यूट्रल है इसका मतलब जरूरी नहीं कि वो स्टेबल है, ठीक है। अगर हमको स्टेबल बनाना है तो हो सकता है हमको इलेक्ट्रॉन का लेन देन करना पड़ जाए। तो अगर हम इलेक्ट्रॉन का लेन देन करते हैं तो जैसे सोडियम के केस में हमको, हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा तो क्या हो जाएगा, एन ए प्लस हो जाएगा। तो ये जो एन ए प्लस बन गया इसको हम सोडियम आयन बोलेंगे, और ये जो नॉर्मल सोडियम था ना इसको हम सोडियम का एटम बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> ओके, अब जिसके ऊपर प्लस का चार्ज होता है उसको हम कैटायन बोलते हैं, और जिसके ऊपर माइनस का चार्ज होता है उसको हम एनायन बोलते हैं, ठीक है। ये देखो, an ion is charge part, charge particle and can be negatively और पॉजिटिवली चार्ज। लेना देना, लेना देना मतलब कि इलेक्ट्रॉन का देना किया तो नेगेटिव चार्ज हो जाएगा, और इलेक्ट्रॉन का लेना किया, इलेक्ट्रॉन निकाला उसमें से, इलेक्ट्रॉन ले लिया उससे तो पॉजिटिव, सॉरी पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा, है ना। चलो, तो कैटायन मतलब पॉजिटिवली चार्ज और एनायन, जैसे कि सोडियम है तो सोडियम को हम कैटायन बोलेंगे क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज है, है ना। भैया थोड़ा लेक्चर बन रहा है भाई, लेक्चर तो क्या भाई, थोड़ा बहुत फील तो देनी पड़ेगी ना लेक्चर वाली यार, अब मुझे तुमको फटाफट रिवाइज करवाना है इसको, है ना। चलो ओके, एक सेकंड, हाँ देख लो मैं कितनी स्लाइड्स हैं इसमें। <clears throat> ओके कूल, चलो बहुत ही बढ़िया, है ना। अब कैटायन और एनायन को याद करने का फंडा क्या है? अरे देखो एनायन नेगेटिव, ठीक है, आयन तो दोनों में है, ठीक है, और कैटायन पॉजिटिव। कैसे याद करेंगे? अरे देखो एन आयन, इसमें न आ रहा है ना, एन दो बार आ रहा है, आयन एन तो दोनों में आ ही रहा है वैसे, पर एनायन के अंदर एक एक्स्ट्रा एन आ रहा है, तो उस एन को तुम इस नेगेटिव से रिलेट कर दो, तो एनायन नेगेटिव, एनायन नेगेटिव और कैटायन पॉजिटिव हो गया, ठीक है। या फिर तुम ऐसा देख लो कि कैटायन में बीच में टी आ रहा है और टी कैसा दिख रहा है, पॉजिटिव प्लस सिंबल जैसा दिख रहा है, तो ये पॉजिटिव हो गया, ठीक है। चलो, An uh, ion can consist of a single charge atom or a group of atoms that has charge on them called polyatomic ion, ठीक है। जैसे SO4 two minus है तो ये पॉलीएटॉमिक आयन हो गया। पॉलीएटॉमिक आयन क्यों? देखो आयन है क्योंकि चार्ज है, पॉलीएटॉमिक मतलब इसमें एक से ज्यादा एटम्स हैं, ठीक है, पॉलीएटॉमिक। चलो वैलेंसी अभी हमने देख लिया भाई, बहुत विस्तृत चर्चा कर ली वैलेंसी के ऊपर, ठीक है। Combining capacity of an atom is called valency, ठीक है। How the atom of an element will combine with atom of another element can be found out by valency, ठीक है। फिर example of how to find valency, हम वैलेंसी कैसे निकालेंगे? अभी मैंने तुमको हेरा फेरी वाली ट्रिक बता दी, अभी यहाँ पे एक, एक और चीज लिखी हुई वो भी ट्रिक देख लो। The number of electrons in the outermost shell of hydrogen is 1 and in magnesium it is 2. Therefore valency of hydrogen is 1 as it can easily lose one electron and become stable. On the other hand, the magnesium की, uh, valency 2 है because it can easily lose 2 electrons and attain stability. हमको बस आउटरमोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन चाहिए, या फिर अगर पहली ही शेल है तो 2 इलेक्ट्रॉन चाहिए, ठीक है।
चलो चैप्टर फोर और थ्री की वैलेंसी सेम है, वैलेंसी तो वैलेंसी है ना, इलेवेंथ में भी सेम वैलेंसी, ट्वेल्थ में वैलेंसी तो एक वो है कंसेप्ट है, ठीक है। फोर नाइनटी हो गए भाई, बहुत ही सही, बहुत ही सही। चलो है ना, आगे बढ़ते हैं। चलो how to write chemical formula मैंने तुमको अभी बता दिया, क्रिस क्रॉस पैटर्न से लिखते हैं। मैंने तुमको तो उस टाइम ये भी बोला था कि हम बाद में इसका ज्यादा डिस्कस भले ही नहीं करेंगे। जैसे कि मान लो कि मुझको बोल दिया कि भैया सोडियम कार्बोनेट बना के बताओ, ठीक है, तो बताओ सोडियम कार्बोनेट कैसा होगा। ये लो पोल दे रहा हूं भाई। ये जो ब्रैकेट लगाया ना, ब्रैकेट हम तब लगाते हैं जैसे जब भी कोई आ, किसी पॉलीएटॉमिक चीज के ऊपर हमको चार्ज देना होता है, जैसे कि ये, जैसे कि CO3 है, जैसे कि, या फिर मान लो ये let's say कि ये OH माइनस है, तो OH माइनस पे अगर मुझे, अगर मुझे यहां पर लिखना है ना, तो मैं OH को ऐसे लिखूंगा होल ट्वाइस। अगर जैसे क्रिस क्रॉस किया मैंने तो ये टू नीचे लिखूंगा ब्रैकेट लगा के, क्यों? क्योंकि ये टू सिर्फ हम H को नहीं दे रहे, हम O और H दोनों को दे रहे हैं, ठीक है। पर जैसे सोडियम है तो सोडियम में भी आप बोलोगे भैया Na आता है तो A को ब्रैकेट क्यों नहीं लगाता? अरे क्योंकि सोडियम Na हमको पता है ना एक ही है, ठीक है। चलो तो इसका बताओ, मैं पोल दे रहा हूं तुमको इन थ्री टू, एक सेकेंड, कहां गया पोल? ठीक है, three two one and action. Is matter around इसके बात करेंगे भाई, वो तो बहुत ही इजी चैप्टर है, उसमें मेन बस सेपरेशन देखना है हमको, बाकी कुछ भी ऐसा कुछ खास है नहीं उसमें। भाई काफी सारे लोगों ने गलत कर दिया यार। अरे भाई ये टेबल देखो ना यार, ये टेबल देखना मेरे भाई। अरे ये देखो क्या है ये, सोडियम Na plus और कार्बोनेट कैसा था, CO3 two minus, तो क्या हुआ, क्रिस क्रॉस हो जाएगा, है ना। तो क्रिस क्रॉस कैसे होगा, Na ये टू यहां आ जाएगा क्रिस क्रॉस होके, तो टू और CO3 बस ऐसे ही रहेगा, तो ये हो जाएगा ना आंसर Na2CO3, ठीक है। बहुत आसान था ये तो, है ना, बस ऐसे करना होता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे बोल दिया कि मैग्नीशियम फॉस्फेट बताओ, तो Mg2 plus और फॉस्फेट होता है PO4 three minus, पहले तो ये लिख लो ऐसा। अब हमको क्या करना है, क्रिस क्रॉस करना है, ठीक है। तो ये Mg के नीचे आ जाएगा थ्री और PO4, अब PO4, PO4 है ना, तो पूरे के ऊपर हमको देना है, तो ब्रैकेट लगा के यहां पे आ जाएगा टू, तो Mg3PO4 whole twice, ठीक है, बहुत सही। चलो जस्ट फाइव अवे फ्रॉम 500, बहुत ही सही भाई, बहुत ही सही। चलो नेक्स्ट, मॉलिक्यूलर मास, ये तो भाई वही होता है मॉलिक्यूल का मास, जैसे कि H2O का मास अगर मुझे निकालना है तो मैं कैसे निकालूंगा, H का मास इंटू टू प्लस ऑक्सीजन का मास, ये आ जाएगा 18। ऐसे मैं किसी भी इसका मास निकाल सकता हूं, जैसे कि MgCl2 यानी कि मैग्नीशियम क्लोराइड का मास मुझे निकालना है, या मैग्नीशियम क्लोराइड तो वही Mg वही Cl2, ठीक है। चलो अब आते हैं मोल कंसेप्ट के ऊपर। अब ध्यान से सुनना मेरी बात, ठीक है। कार्बोनेट का तो बुक में वन माइनस दिया है भाई, ये बुक में से तो टेबल निकाली तुम्हारी, ये एनसीईआरटी की तो टेबल है। ये देखो ना, इसमें कार्बोनेट CO3 to minus लिखा हुआ है। नए एडिशन में कुछ, तुम्हारा एडिशन में कुछ अलग अलग है क्या भैया? आप जैसे मस्ती एलिमेंट का सिंबल पीआर है क्या? <laughs> नहीं भाई, ऐसा कुछ नहीं है। चलो अब देखो, सब चीजें भूल जाओ। अगर तुमने ऑलरेडी मोल कंसेप्ट देख रखा है मेरे से तो कोई दिक्कत नहीं है, तुम फटाफट समझ जाओगे। बट अगर मैं तुमको ऐसे इन जनरल अगर मैं शुरू से समझाऊं कि मोल कंसेप्ट क्या है, तो भाई देखो, एक डजन की जब मैं बात करता हूं कि एक डजन केले मतलब क्या होता है, देखो अब है ना, बिल्कुल बिल्कुल जीरो से मेरी बात सुनना, बिल्कुल जीरो से मेरी बात ध्यान से सुनना, ठीक है। एक डजन, ये जो वर्ड है डजन, ये हमने फिक्स कर दिया है कि भैया किसी भी चीज का एक डजन मतलब बारह इंटू वो चीज हो जाएगी। जैसे एक डजन केले, भैया एक डजन केले दे दो, तो एक डजन केले में कितने केले देंगे वो? ऐसे बारह केले देंगे, है ना, ऐसे बारह केले देंगे, ठीक है। एक पेयर हमारे लिए फिक्स्ड है कि एक पेयर कुछ भी, एक पेयर शूज मतलब ये दो शूज, ठीक है। एक पेयर का मतलब हमको पता है दो, ठीक है। एक पेयर, एक पेयर मान लो मोमोज कैसे आ सकता है, एक डजन मोमोज आ सकते हैं बारह, ठीक है। एक पेयर मोमोज मतलब दो मोमोज, दो मोमोज कौन ही खाएगा। एक पेयर सॉक्स मतलब दो सॉक्स एग्जैक्टली, ठीक है। एक पेयर टी शर्ट मतलब दो टी शर्ट, एक डजन टी शर्ट मतलब बारह टी शर्ट। मतलब मैं कोई सी भी चीज को बारह बोल दूंगा कब, जब मेरे पास में डजन लिखा होगा, और पेयर बोल दूंगा कब, जब मेरे पास में आ, आ, दो लिखा होगा, ठीक है। तो देखो एक डजन मतलब फिक्स हो गया कि बारह होता है, एक पेयर मतलब फिक्स हो गया कि दो होता है, दो क्वांटिटी होती है किसी भी चीज की, ठीक है। जैसे एक डजन केले, अब जैसे मैंने बोल दिया कि भैया एक डजन एटम दे दो, तो कितने एटम दे देंगे मुझे, बारह एटम दे देंगे। एक पेयर एटम रीच 500, बहुत सही, यस, आज हमने कर दिए है सारे रिकॉर्ड ब्रेक, ठीक है। 500 हो चुके हैं। अब जैसे ही मेरे पास में नोटिफिकेशन आएगा मैं स्क्रीनशॉट निकाल लूंगा, ठीक है। चलो एक सेकेंड भाई, तुम लोग है ना सेशन छोड़ के मत जाओ यार, देखते जाओ सेशन को, ठीक है। मुझे दिख रहा है बहुत सारे लोग छोड़ के जा रहे हैं, क्या जरूरत तुमको जाने की यार, क्या कर लोगे जाके कहीं। एक सेकेंड ना, चलो एक पेयर मतलब दो, ये फिक्स्ड है, तो एक मोल भी सेम ऐसा ही है। एक मोल का मतलब फिक्स्ड है कि 6.022 into ten to power twenty three. बस ये अगर तुमने समझ लिया तो तुम्हारा मोल कंसेप्ट पूरा क्लियर हो गया। अब तुमको और किसी चीज के बारे में टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। क्यों जरूरत नहीं है? क्योंकि देखो एक डजन एटम मतलब बारह एटम, एक पेयर एटम मतलब दो एटम, और एक मोल एटम मतलब 6.022 into ten to the power twenty seven atom, ठीक है। जैसे अगर मैं इन जनरल बात करता हूं, इन जनरल अगर बात करता हूं कि भैया एक मोल केले दे दो, जैसे मैं दुकान पे गया, जैसे मैं दुकान पे गया, मतलब भैया एक, एक, एक मोल, जैसे कि एक पेयर क्या दे दो, जैसे एक डजन केले दे दो तो वो मुझे बारह केले दे देंगे। मैं बोलूँगा भैया एक मोल केले दे दो तो वो मुझे six point zero two two into ten to the power twenty three केले दे देंगे। ठीक है, बस इतना सा डिफरेंस है। तो ये एक मोल हो गया। ठीक है, अब देखो एटॉमिक मास होता है mass of single atom, molecular mass होता है mass of a single molecule, और मोलर मास होता है जैसे एक डजन, मतलब एक केले का मास बीस ग्राम है तो एक डजन केले का मास कितना हो जाएगा, डजन हमको पता है बारह होता है, तो बारह इंटू बीस। तो किसी एटम का मान लो मास, जैसे लेट से ऑक्सीजन, उसका मास कितना है सिक्सटीन you है, ठीक है सिक्सटीन you है, तो एक एटम का मास सिक्सटीन you है ऑक्सीजन के, तो एक मोल का मास कितना हो जाएगा, एक मोल का मास कितना हो जाएगा sixteen into six point zero two two, मतलब कितने एटम्स हैं इंटू टेन टू ट्वेंटी थ्री। ठीक है, एक मोल में कितने एटम्स है किसी भी चीज के, अरे एक मोल के लिए मतलब six point zero two two ten to twenty three के लिए, तो एक मोल एटम मतलब six point zero two two into ten to twenty three atom, तो एक मोल ऑक्सीजन का एटम मतलब six point zero two two into ten to twenty three oxygen का एटम। बस इतनी सी बात है। ठीक है, इससे और कोई दिमाग नहीं लगाना है ना। ठीक है, चलो तो ये हो गया एक मोलर मास। अब एक बहुत ही खूबसूरत चीज तुमको बताने वाला हूं, बहुत ध्यान से सुनना, इसमें बिल्कुल कंफ्यूजन मत करना। देखो ये जो six point zero two two into ten to the power twenty three जो नंबर है ना, ये इतने सोच समझ के लिया हुआ नंबर है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि भाई किसी भी चीज का अगर मान लो जैसे सिक्स पॉइंट, ये जो ये जो नंबर है ना, इतना कमाल का है, इतना कमाल का है कि एक सेकंड रुक जाओ, पहले मुझे स्क्रीनशॉट निकालने दो, बताता हूं मैं कितना कमाल का है। हाँ रुक जाओ। ओ भाई साहब सही में पांच सौ हो गए यार, मजाक नहीं कर रहा था तुम लोग। <laughs> ठीक है, फाइव हंड्रेड फाइव हो गए। चलो भाई बहुत ही अच्छी सेल्फी आ गई हमारी, हमारे ही फोन के अंदर। ये भी अच्छा तरीका सेल्फी लेने का, क्लास ले लो और स्क्रीनशॉट ले लो। चलो तो देखो ये जो नंबर है ना, ये डायरेक्टली हमारी यूनिफाइड यूनिट, ये जो यूनिट है ना यूनिफाइड मास वाली यू या एएमयू, उसको ग्राम में कन्वर्ट कर देता है। मतलब कि देखो एक ऑक्सीजन के एटम का मास कितना होता है सिक्सटीन you, एक मोल ऑक्सीजन एटम का मास अभी हमने देखा था sixteen six point zero two, but इसको मैं दूसरे तरीके से ऐसा भी लिख सकता हूं डायरेक्टली सिक्सटीन ग्राम। ठीक है, मतलब कि अगर मैं एक थैले के अंदर एक मोल ऑक्सीजन लेके आता हूं तो उसका मास सिक्सटीन ग्राम होगा। ठीक है, अब सिक्सटीन ग्राम को मैं ऐसा भी लिख सकता था sixteen into six point zero two two into ten to power twenty three unified mass. तो अगर मैं इसको इतना ना करूं डायरेक्ट सिक्सटीन ग्राम लिख दूं तो भी बराबर है। कहने का मतलब यह है कि one unified mass is equals to, sorry one gram is equals to six point zero two two into ten to the power twenty three unified mass. ये चीज तुमको याद हो गई तो तुम्हारा जीवन सफल। इससे आगे मोल कंसेप्ट में और कुछ दिमाग नहीं लगाना तुमको। ठीक है, एक ग्राम या एक मोलर मास अगर तुमको दे रखा है तो हमको ये चीज पता है कि एक मोल का मास मतलब six point zero two two into ten to the power twenty three individual atoms का मास। ठीक है, और वो डायरेक्टली यूनिफाइड मास को ग्राम में कन्वर्ट कर देता है या ग्राम को यूनिफाइड मास में। ठीक है, अब देखो जैसे बोला कि एक सौ अस्सी ग्राम ऑफ वाटर, ठीक है, तो हमको स्ट्रेटेजी कैसे लगानी है, हमको सबसे पहले वाटर है, जैसे वाटर लिखा है, वाटर क्या होता है एच टू ओ, वाटर का मास हमको पता है क्या होता है भैया अठारह यूनिफाइड मास। ठीक है, ओके बहुत बढ़िया।
अब हमको कितना बोला है, 180 ग्राम वाटर। तो पहले ग्राम में दिया, मतलब ये चमकना चाहिए कि इसमें कहीं ना कहीं मोल के बारे में डिस्क्रिप्शन है, मतलब ये मोल के ऊपर चर्चा चल रही है कि मोल में ले रखा है हमने पानी को, ठीक है। अब हमको पता है कि 18 यूनिफाइड मास है एक एटम ऑफ वाटर या एक मॉलिक्यूल ऑफ वाटर का मास, तो इसके एक मोल का मास कितना हो जाएगा, 18 ग्राम हो जाएगा, ठीक है, ओके। तो एक मोल वाटर का मास होता है 18 ग्राम। अब यहां पर कितने ग्राम वाटर है मेरे पास में, 180 ग्राम वाटर है, मतलब इस ग्लास के अंदर टोटल 10 मोल्स पानी के होंगे, टोटल 10 मोल्स पानी के होंगे, ठीक है। अब हमको पता चल गया नंबर ऑफ मोल्स कितने, बस हो गया। अब अगर यहाँ के इसके बाद में तुमसे ये पूछ ले कि भैया नंबर ऑफ एटम्स कितने होंगे, तो तुम बता देना कि भैया एक मोल में जब देखो एक डजन में 12 केले, तो 10 डजन में कितने, 120 केले, ठीक है। तो एक मोल में अगर 6.022 into ten to power 23 atoms, तो 10 मोल्स में 10 इंटू इतने एटम्स, तो बस ये हो गया, इतना सा था बस मोल कंसेप्ट। फालतू तुम डर रहे थे इससे, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। तो ये एक मोल ऑफ कार्बन, जैसे कि ये देखो यहां पर एक टेबल में लिख रखा है एक मोल कार्बन एटम्स मतलब इतने number of atoms of carbon और 12 ग्राम ऑफ कार्बन, ठीक है। हाइड्रोजन के केस में 1 ग्राम, क्योंकि इसका, अ, 1 यू होता है इसका मास, ठीक है, और इतने एटम्स। किसी भी चीज का, किसी भी चीज का एक मोल, किसी पार्टिकल का मतलब इतना इंटू that particle, और उसका मास कितना हो जाएगा, ये साइड मास लिखा है, ये मास कितना हो जाएगा, relative mass of those particles in gram, मतलब जितना मास उनका यू में होगा उतना ही मास ग्राम में हो जाएगा, ठीक है, बहुत सही, ठीक है। 1 mole of molecules, 1 mole of molecules मतलब कि इतने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स और इतना इनका जो मास होगा मॉलिक्यूलर मास इन ग्राम्स, ठीक है। बस ये कुछ दो क्वेश्चन है, ये देख लेना एक बार। अगर तुमको इस ट्रिक के बाद में फॉर्मूला की जरूरत लगती है कि तुमको लगता है कि नहीं भैया फॉर्मूला भी बता दो, तो ये फॉर्मूला है, number of moles is equal to given mass upon molar mass. जैसे कभी 180 ग्राम ऑफ वाटर में कितने मोल्स थे, तो हमको पता है भैया एक मोल में 18 है तो 180 ग्राम में 10 होंगे, पर इसको फॉर्मूला के बेसिस में ऐसा लिख सकते हो given mass upon molar mass, molar mass मतलब एक मोल का मास कितना था 18, तो नंबर ऑफ मोल्स आ गए 10, ठीक है, बस इतना ही है। और अगर तुमसे नंबर ऑफ एटम्स पूछ लिया तो यही number of moles into Avogadro number, Avogadro number क्या, वही 6.02 × 1023, ठीक है, उसको हम शॉर्ट फॉर्म में एवोगैड्रो नंबर या एन ए लिखते हैं क्योंकि मिस्टर एवोगैड्रो ने दिया था, ठीक है, इसलिए हमने उनके नाम पे एक नंबर बना दिया एवोगैड्रो नंबर, ठीक है। तो क्या होगा, given mass upon molar mass into 60, ठीक है, सॉरी हाँ इंटू 60 नहीं, 6.02 × 1023, ठीक है, बस एन ए नहीं, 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 नहीं भाई देखो फिर तुम कंफ्यूज हो गए, ये एन और सब, सबस्क्रिप्ट में कैपिटल ए लिखा है, सोडियम में स्मॉल ए होता है, ठीक है। चलो तो नंबर ऑफ atoms और मॉलिक्यूल्स कैसे निकालोगे, given mass upon molar mass. देखो या तो डायरेक्टली नंबर ऑफ मोल्स दिए हो तो यहां लगा दो, अगर नंबर ऑफ मोल्स नहीं दिए तो पहले नंबर ऑफ मोल्स निकाल लो given mass upon molar mass से, बस इतना सा ही है इस चैप्टर में, ठीक है। तो इसी के साथ में हमने दो चैप्टर बहुत ही तेजी से कंप्लीट करते हैं जो इंपॉर्टेंट थे। अब तीसरा चैप्टर तो बहुत ही आसान है, उसमें मेन सेपरेशन है, तो जो जो मेन मेन चीजें मैं तुमको बता दूंगा, कोलोइडल मेथड वगैरह जो कुछ भी है उसमें कोई दिमाग नहीं लगाना। देखो सब्सटेंस कंपाउंड वगैरह तो तुम समझ ही चुके हो, एलिमेंट वगैरह, तो हम डायरेक्टली मिक्सचर से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए हम एक काम कर लेते हैं, जितने लोग अभी देख रहे हो उठ के कोई भी नहीं जाएगा भाई, मैंने देख रहा हूं यार बहुत सारे लोग उठ के चले गए, पता है अभी लाइव शायद 100-150 लोग ही देख रहे हैं, बट वहां तुमको 500 दिखा रहे हैं क्योंकि 500 लोगों ने ज्वाइन किया था, बट बीच में से जो चले जाते हैं ना उनका नहीं दिखाता है। तो भाई ऐसा मत क्या करो यार, ऐसा करने से पाप पाप लगेगा, ठीक है, ओके। <laughs> चलो अभी क्या कर लेते हैं हम, ब्रेक चाहिए, ब्रेक चाहिए, ब्रेक चाहिए, क्योंकि भाई हम अगली स्पीड में देखो, जितने लोग अभी यहां तक बैठे हो, जितने लोग अभी यहां तक बैठे हुए हो, मैं तुमको ट्रस्ट में बोल रहा हूं कि अगर तुम आधा घंटा या चालीस मिनट और बैठ बैठ जाते हो तो भाई तुम्हारा कंप्लीट ही हो जाएगा ना पूरा, फिर तुमको किसी चीज की कोई तकलीफ ही नहीं है। ब्रेक चाहिए नहीं चाहिए बता दो, ब्रेक चाहिए तो ब्रेक दे देंगे, ब्रेक नहीं चाहिए तो ब्रेक नहीं देंगे, मैं पोल दे देता हूं। ब्रेक चाहिए तो ट्रू वोट कर दो, ब्रेक नहीं चाहिए तो फॉल्स वोट कर दो, ठीक है। ब्रेक चाहिए तो ट्रू वोट कर दो, ब्रेक नहीं चाहिए तो फॉल्स वोट कर दो, आराम से कर दो, जल्दी करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। ओ भाई साहब 54% और 46%, अब मैं क्या करूं? अब एक काम करते हैं कि हम है ना एक मिनट का ब्रेक दे देते हैं, वैसे दो मिनट का देते हैं, अभी एक मिनट दो मिनट का ले लो। करना क्या है भाई ब्रेक में, मैं यहीं बैठा हुआ हूं, ठीक है, मैं कहीं उठ के नहीं जा रहा हूं, मैं बस अपना कैमरा बंद कर रहा हूं, ठीक है। दो मिनट का ब्रेक दे देते हैं, दो मिनट में एग्जैक्ट है, दो मिनट उससे भी कम है यार, चलो ठीक है, दो मिनट जाओ पानी नहीं पी के आओ, ठीक है, मैं भी बैठा रहता हूँ, ठीक है। भाई मेजोरिटी थी यार, अब मैं क्या कर सकता हूँ यार, ठीक है। दो मिनट का ब्रेक, your time start, फटाफट, मैं यही है, तुम कहीं नहीं, मैं कहीं नहीं जा रहा, तुम लोग जाओ, ठीक है। चलो एक दूसरे का मुंह देखते हैं। फाइव ओ क्लॉक तक भाई क्लास हमारी कंप्लीट पता है कब होगी, फाइव थर्टी तक कर देंगे हम कंप्लीट क्लास, आधा घंटा और है हमारे पास, आधे घंटे में चैप्टर कर लेंगे हम, ठीक है। आपके बारे में कुछ बताओ ना भाई, मेरे बारे में क्या बताऊं मैं तुमको, मेरा नाम Pranay Chouhan है, तुम्हें पता है मेरा नाम। चलो तब तक लीडर बोर्ड देख लो भाई। अरे ये ये क्या हो गया, हाँ ऐसा ऐसा अच्छा लग रहा है, लीडर बोर्ड ये रहा, ठीक है, देख लिया। मैं भी देख लेता हूँ ऐप में टॉप में आ रहा है कि नहीं हमारा वो। भाई। और एक बात सुनो ध्यान से यार, जितने लोग यहाँ पे बैठे हुए हो ना, मुझे शाम को यार पांच छह बजे सब लोग चाहिए यार Unacademy 9th and 10th के ऊपर, और इसको इसको प्लीज शेयर करना यार। मैं चाहता हूं कि आज है ना ज्यादा से ज्यादा लोग आए यार, कल भी आए थे बहुत सारे, बट उन्होंने दस क्वेश्चन से ज्यादा के आंसर नहीं दिए, मुझे पता चल जाता कितने। आज हमको एटलीस्ट सौ लोग तो चाहिए यार, मजेदार, कि सौ लोग आ जाएंगे तो मजा आ जाएगा हमारा, ठीक है। चलो शेयर वेयर कर देना इसको, करें स्टार्ट, हो गया अब तो दो मिनट यार। चलो भैया स्टार्ट कर लेते हैं हम। ए यार यहाँ पे ना पता है, हाँ चलो आ गया ना, ये रहा, ओके स्टार्ट। चलो, is matter around us pure, ये सब्सटेंसेस और उसके बारे में तुमको बता चुका हूं। Can't be broken down with physical processes, जिनको हम फिजिकल प्रोसेसेस से ब्रेक डाउन कर सकते हैं वो फिजिकल प्रोसेसेस से हो जाएंगे, जिनको नहीं कर सकते वो सब्सटेंसेस नहीं कहलाएंगे। हैं? हाँ, जिनको नहीं कर सकते वो सब्सटेंसेस कहलाएंगे। उल्टा बोल दिया भाई मैंने, <laughs> मुझे भी ब्रेक लेके आना चाहिए था। चलो उल्टा, हाँ उल्टा बोल दिया भाई। चलो ये क्या है, जैसे गोल्ड है तो गोल्ड क्या एक सब्सटेंस है, इसको हम फर्दर ब्रेक डाउन नहीं कर सकते, ठीक है। पहले तो मेरी बात सुन लो भाई, जो लोग अभी आ गए हैं ना, छह बजे पक्के से हमको हंड्रेड प्लस लोग तो चाहिए एटलीस्ट, जिसमें से नए भी काफी सारे होने चाहिए, ठीक है, नए भी काफी सारे होने चाहिए। तो make sure make sure make sure कि तुम क्या करो, तुम एक काम करना, हाँ किसकी क्विज करने वाले हम हम करने वाले हैं ग्रेविटेशन, तुम्हारे लिए जरूरी है आना, प्लस वर्क पावर एनर्जी, ठीक है। चलो ओके, ब्रेक है ही नहीं बीच में भाई, अभी ये तो उसमें तो चिल्ड आउट सेशन है, उसमें तुमको कुछ करना थोड़ी है। क्विज तुमको लाइव देनी, अपने फोन में क्विज चालू करके बैठे ना, और ऐसे मस्त बैठे बैठे क्वेश्चन के आंसर देते रहना, ठीक है, ये आंसर देते आंसर देते ऐसे करके देते रहना, ठीक है। चलो, और हाँ भाई तुम लोग एक मुझे एक बात बताओ कि मैं उस क्विज की लेंथ कितनी रखूं, मतलब हर एक क्वेश्चन में तुमको चालीस सेकंड चाहिए या बीस सेकंड चाहिए, ये तुम बताओ मुझे। चालीस सेकंड चाहिए या बीस सेकंड चाहिए? अरे यार लो पोल कर लो यार, ए बी कर लो भाई। कुछ कुछ न्यूमेरिकल्स भी होंगे, पर कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं जिनको तुम एक सेकंड में आंसर दे देते हो तो तुमको बहुत देर तक वेट करना रहता है। जैसे तुम्हारी इच्छा, न्यूमेरिकल तुम चालीस सेकंड तक वेट कर सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं मुझे, ठीक है, बता दो। चालीस सेकंड चाहिए तो ए और बीस सेकंड चाहिए तो बी। अगेन मेजोरिटी तीस सेकंड नहीं होता भाई, ऐप के अंदर जो मेरे पास में ऑप्शन है ना वो चालीस का। चलो चालीस परसेंट के लिए मैक्सिमम लोगों ने वोट किया तो जनता जनार्दन कर लेंगे, हम चालीस सेकंड देंगे, ठीक है। चलो बहुत ही तगड़ा। मैं यार देखो हर क्वेश्चन को चेंज नहीं कर सकता ना यार, उसमें ऐसा सिस्टम है। चलो कंपाउंड क्या होता है, can't be broken down further with physical process. जैसे H2O है तो एक कंपाउंड है, अब इसको मैं फिजिकल प्रोसेसेस से फर्दर ब्रेक डाउन नहीं कर सकता हूं, ठीक है, फिजिकल प्रोसेस से फर्दर ब्रेक डाउन नहीं कर सकता, ये बात हम पहले समझ चुके हैं। अब मिक्सचर क्या होता है, mixture can be broken down further with physical process. देखो मिक्सचर जो होता है एक फिजिकल रिएक्शन के कारण होता है, फिजिकल रिएक्शन समझ लो, रिएक्शन तो नहीं बट फिजिकल प्रोसेस के कारण होता है, ठीक है। फिजिकल प्रोसेस कैसा, जैसे मैंने इस शक्कर को पानी के अंदर डाला तो ये क्या हुई, एक फिजिकल प्रोसेस हुई, एक केमिकल प्रोसेस तो है नहीं है, ठीक है। तो अब क्या होगा कि मैं इस मिक्सचर को, अब ये मिक्सचर बन गया, इसको हम कंपाउंड नहीं बोलेंगे। कंपाउंड क्यों नहीं बोलेंगे, क्योंकि ये फिजिकल प्रोसेस से बना है, केमिकल प्रोसेस तो बना नहीं है ना। मतलब ऐसा शक्कर और पानी से हमेशा के लिए घुल थोड़ी गई कि अब कभी अलग ही नहीं होंगे, हो जाएंगे अलग आराम, आराम से। कैसे अलग कर सकते हैं, हम इवेपोरेट कर सकते हैं, ठीक है। नमक और पानी को इवेपोरेट कर देंगे तो नमक नीचे रह जाएगा, पानी उड़ जाएगा, पानी और नमक अलग अलग होगा, पानी वेपर्स के फॉर्म में चलेगा, ठीक है। तो मतलब कहने का मतलब कि मिक्सचर वो होता है which can be broken down further with physical processes, ठीक है। चलो अब जो मैटर है हमारे पास में, अब इस चैप्टर का नाम क्या है, is matter around us pure. तो इसका आंसर है कि हाँ प्योर भी होता है और इंप्योर भी होता है। प्योर कैसा होता है, देखो दो टाइप के मैटर है हमारे पास में, प्योर और इंप्योर, ठीक है, प्योर और इंप्योर। प्योर मैटर के अंदर हमारे पास में दो चीज आती है, एलिमेंट और कंपाउंड, ये हम देख चुके हैं, ठीक है। जैसे एलिमेंट मतलब जैसे कंपाउंड हो गया O2, element हो गया हमारे पास में हीलियम वगैरह, या ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का एलिमेंट जो भी है। कंपाउंड मतलब क्या होता है, जो एग्जिस्ट कर सकता है इंडिपेंडेंटली और ये नहीं कर सकता। मतलब कहने का मतलब कि ये दोनों प्योर है। प्योर मतलब हम इनको और फर्दर नहीं तोड़ सकते, ठीक है। फर्दर भाई फोन की बैटरी लो हो गई, भाई चार्जिंग पे लगा दो, क्या जा रहा है, ठीक है। चार्जर तो होगा ना घर पे अपने पास में। आपको मिमिकिंग आती है? यस, बिग बॉस के घर में मिमिकिंग आती है मुझे, थोड़ी बहुत आती है, ऐसे कुछ ज्यादा भी नहीं आती है। <laughs> बिग बॉस कहां से आ गया यार? नहीं यार, बिग बॉस नहीं बोलना चाहिए था, ओ my God, चलो कोई बात नहीं। ओके <clears throat> थोड़ी और अ, मोटी आवाज में बात करते हैं हम। मेरी आवाज जो है भाई, आवाज फटने लग गई, मेरी आवाज चली जाएगी यार, पानी पीने तो मुझे पता चला बोल ही नहीं पा रहा हूँ, भैया के सर होंठ हिल रहे, भैया की आवाज ही नहीं आ रही है। O two count भी कम, O two count भाई कंपाउंड है, O two, O two molecule है, सॉरी <laughs> ये मॉलिक्यूल है, O two molecule है, ठीक है। कंपाउंड तो हमारे पास में जो जैसे मॉलिक्यूल, जैसे हमने अभी हमने देखा molecule of elements, molecule of compounds, तो मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट क्या क्या हो गए, मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट क्या क्या हो गया, O two molecule of element हो गया, और कंपाउंड जैसे कि एच टू ओ हो गया, ठीक है। ओके, इंप्योर क्या होता है? अब देखो इंप्योर के तीन टाइप्स होते हैं, ट्रू सॉल्यूशन, कोलोइडल सॉल्यूशन और सस्पेंशन। तीनों अलग-अलग टाइप्स हैं, ठीक है, तीन अलग-अलग टाइप्स हैं, और मेनली हमको इस चैप्टर में यही डिस्कस करना है, क्योंकि ये सारी जो बकवास थी ये तो हम पिछले दो चैप्टर्स में कर चुके हैं, बकवास नहीं है बट ये सारी जो चीजें थी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, है ना। तो अभी हमको बस दो कुछ और करने एक्स्ट्रा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। सर रिस्पॉन्स नहीं दे रहे, पुष्पांजलि कहाँ रिस्पॉन्स नहीं दिया मैंने यार, किसको रिस्पॉन्स नहीं दिया? कंपाउंड केमिकल रिएक्शन में ब्रेक नहीं हो सकता है क्या? कंपाउंड केमिकल रिएक्शन से ब्रेक हो सकता है ब्रो। H2O को ब्रो जब मैं ब्रेक करूंगा ब्रो तो मेरे पास में हाइड्रोजन अलग मिल जाएगा ब्रो और ऑक्सीजन अलग मिल जाएगा ब्रो, बट ये जो होता है फिजिकल प्रोसेस नहीं हो सकता, ऐसा हलवा में नहीं होगा कि चलो बैठ गए आ जाओ ऑक्सीजन को, आज तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अलग करके रहूंगा। ये मैंने पानी निकाला बॉटल में से, ये मैंने पानी ढोला, पर इस रिएक्शन के पहले हमको मम्मी की डांट पड़ जाएगी, बट एनीवे हम थोड़ा ऐसा करके ट्राई करके देखते हैं। ओ हो हो, बहुत सारा आ गया, ठीक है। अब देखो ये पानी, तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि मैं इसमें से ऐसे हाइड्रोजन ऐसे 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 करके अलग अलग कर लूं, ठीक है, ऐसे हाइड्रोजन अलग हो जाए ऑक्सीजन अलग हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता। <laughs> अब इसका करूं क्या मैं, जब मैंने हाथ में निकाल लिया है, क्या किया जाए इसका, इसको कहीं तो डालना पड़ेगा भाई। <laughs> एक काम करता हूँ, हाँ यार नीचे डस्टबिन में डाल देता हूँ। <laughs> ओके <laughs> चलो बिग बॉस ओपी हो गया हमारा, और बाकी का हम इस जैकेट से, काफी अच्छी जैकेट है भाई ये, बहुत ही सही एब्जॉर्बेंट है। अरे गीला हो गया यार, चलो सैनिटाइजर लगा लेते हैं हाथ में पानी का। ओके तो <laughs> इम्प्योर मतलब true solution, colloidal solution, suspension. तो भैया थोड़ा फटाफट करो ना यार, ठीक है। अब ये देखो, अब ये होमोजेनस और हेटेरोजेनस क्या फंडा है, क्या है ये, क्या बकवास है भैया होमोजेनस हेटेरोजेनस। देखो भैया अब हम मस्ती के मोड में आ गए हैं, ठीक है। ये पानी जब से हमने डोला मस्ती के मोड में आ गए। अरे होमोजेनस का मतलब वो होता है, देखो मैंने पानी और शक्कर को मिक्स किया। भैया आप हर बार पानी और शक्कर को मिक्स करते हो कि मैं इसलिए बोल रहा हूँ भैया, मैं मैं इसलिए करता हूँ क्योंकि हमको बस मीठी मीठी बातें करनी चाहिए, तो हम सिर्फ मीठे पानी के ऊपर मीठी मीठी बातें करेंगे, ठीक है। अब पानी और शक्कर, you are so cute, thank you Sakshi, ठीक है। अब अब मैं अब मैं शर्मा जाऊंगा थोड़ी देर में, ठीक है। Anyway let's come back to the topic. तो होमोजीनियस मतलब क्या होता है, देखो हम पानी और शक्कर लेते हैं, ठीक है <laughs> पानी और शक्कर लेते हैं। अब उस पानी और शक्कर के अंदर मैं किसी भी जगह पे से एक चम्मच शक्कर, मतलब मान लो कि इसके अंदर मीठा पानी है, शक्कर और पानी मिक्स करके रखा है, ठीक है। अब मैं इसमें से एक चम्मच यहां से उठाऊं या एक चम्मच यहां से उठाऊं या एक चम्मच यहां से उठाऊं, मतलब सब जगह से मुझे सेम टू सेम मीठा लगेगा। तो ऐसी चीजों को हम होमोजेनियस बोलते हैं। मतलब कि equal composition of solute in solvent, solute in solvent का जो रेशियो है वो हर जगह सेम है, हर जगह सेम है। मतलब कि यहां पे अगर 10 ग्राम पानी के अंदर 1 ग्राम शक्कर है तो यहां के भी 10 ग्राम पानी के अंदर 1 ग्राम शक्कर होगी, ठीक है। और यहां पे अगर 20 ग्राम पानी अगर मैं कंसिडर करता हूं तो उसके अंदर पक्का 2 ग्राम शक्कर होगी, क्योंकि 10 में 1 है तो 20 ग्राम में 2 ग्राम होगी। मतलब ये जो प्रोपोर्शन है ना यूनिफॉर्मली कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। फिर भैया भयानक को बस सब शर्माना मैं है, I didn't get it. एक जमाना हुआ करता जब हमारे बाल इतने लंबे होते थे, यहां तक के, यहां तक के बाल थे, ऐसे आगे निकाल लो तो यहां तक के बाल होते थे। अभी काफी छोटे हैं अरे देखो, पर अभी भी अच्छे लग रहे हैं मुझे, टोपी वाला फैशन मुझे पसंद आ रहा है यार, ठीक है। बाल बड़े हो जाएंगे फिर भी हम टोपी ही पहन लेंगे, ठीक है। चलो, और हेट्रोजीनियस मतलब जैसे कि सैंड इन वाटर है, सैंड इन वाटर है। अब देखो सैंड इन वाटर में ऐसा होता है ना, पानी जो गंदा सा दिखता है उसमें कहीं कहीं जगह पे ज्यादा गंदगी दिखती है, काला काला, और किसी किसी जगह पे साफ पानी दिखता है। तो वो मतलब क्या है, यूनिफॉर्मली नहीं है सॉल्यूट और सॉल्वेंट, यूनिफॉर्मली सब जगह स्प्रेड नहीं है वो, तो उसको हम हेट्रोजीनियस बोलते हैं, ठीक है। चलो अच्छे लग रहे हैं भाई बाल, ठीक है। चलो मैटर इन सराउंडिंग, हाँ भाई मैटर इन सराउंडिंग चल रहा है अभी, हमारी सराउंडिंग में इतना सारा मैटर है, ठीक है, मैटर ही मैटर हो रखे हैं सब जगह पे। चलो तो अब देखो ये होमोजीनियस, होमोजीनियस के अंदर आता है सॉल्यूशन, मतलब जो सॉल्यूशन जो हमने किया, और हेट्रोजीनियस के अंदर आता है कोलॉइड और सस्पेंशन। अब देखो प्रॉपर्टीज देख लेते हैं सबकी। सॉल्यूशन के अंदर जो पार्टिकल साइज होता है ना वो लेस देन वन नैनोमीटर होता है। वन नैनोमीटर होता है ten to the power minus nine metre. याद करने का फंडा याद है क्या था इसका? नैनो, नैनो मतलब छोटा, छोटा मतलब माइनस, और नैनो न न नाइन न नाइन तो माइनस नाइन मीटर, बस ये याद हो गया। अब तुमको कभी कंफ्यूज नहीं होना। अब वो डेकामीटर होता है, ऑक्टामीटर होता है, तुम्हारा दिमाग कंफ्यूज नहीं होगा कभी भी। तुमको नैनो जब भी सुनाई देगा तुमको पता लगे हाँ प्रणय भैया ने बोला था कि नैनो मतलब माइनस और नैनो नाइन न एन नाइन, ठीक है, ऐसा हो गया, ठीक है। चलो अपीयरेंस, इसका साइज देखो वन टू हंड्रेड नैनोमीटर। ये देखो कुछ किताब, अब देखो ना अलग अलग किताबों में अलग अलग लिखा है यार, ये एनसीईआरटी की, शायद एनसीईआरटी की टेबल है, तो कुछ कुछ किताबों में एक से हजार भी देके रखा है। बस कहने का मतलब है कि उसकी रेंज थोड़ी बड़ी होती है और सस्पेंशन जो होता है वो और ज्यादा बड़ा होता है, ठीक है। चलो अपीयरेंस इसका क्लियर होता है, इसका क्लाउडी होता है, इसका क्लाउडी होता है। क्लाउडी मतलब थोड़ा सा धुंधला धुंधला सा, ट्रांसलूसेंट सा, ठीक है। चलो सेपरेशन, सेपरेशन मतलब इट डज नॉट सेपरेट, ये भी डज नॉट सेपरेट, ये सेपरेट हो जाता है। जैसे कि देखो अगर मैं छलनी से निकाल देता हूं, देखो कॉलर्ड मिल्क जो होता है ना वो कॉलर्ड होता है, ये बात ध्यान रखो, मिल्क जो होता है वो कॉलर्ड होता है, ठीक है। अब एक बात समझो कि मैंने पानी मीठा किया, ठीक है, या दूध मीठा किया, अब मैंने उसको छलनी से छाना, अब पता चला कि ऐसा तो नहीं होता कि छलनी के अंदर शक्कर रह गई और दूध नीचे गिर गया और दूध वापस फीका हो गया, ठीक है, दूध तो मीठा ही रहता है ना, तो वो इसलिए होता है <laughs> क्योंकि वो सॉल्यूशन होता है और वो सेपरेट नहीं होता है, ठीक है। उसके, उसका जो पार्टिकल का जो साइज होता है ना वो छोटा होता है बहुत, इसलिए वो उस छेद में से, छलनी के छेद में से निकल जाता है, ठीक है। फिल्टरेबिलिटी सेम चीज का same concept, passes through filter paper, ये भी पास हो जाता है फिल्टर पेपर के थ्रू, ठीक है, ये पास नहीं होता। Effect on beam of light, light can pass through. अब मतलब देखो एक ग्लास पानी अगर मैं ट्रांसपेरेंट ग्लास में लूं, जैसे कि ये बॉटल देख लो, ट्रांसपेरेंट सी तो नहीं है ये, बट एनीवे समझ लो कि ये ऐसी ट्रांसपेरेंसी बॉटल है, तो इसमें से लाइट पास हो रही है। लाइट पास होने का मतलब क्या है कि मुझे आर, आर पर अगर दिख रहा है, मतलब लाइट पास हो रही है। अगर ये बॉटल रख दूं तो ये लाइट के थ्रू यहां से, बॉटल के थ्रू यहां से लाइट पास नहीं हो रही है, इसलिए मुझे आर पर नहीं दिख रहा, ठीक है, पर इसके आर पर मुझे दिख जाएगा। अब ऑल दो तो कागज लगा हुआ है, बट हम इस कागज को निकाल देंगे, ठीक है। ये क्या मस्त लगता है ना, ये देखो, अरे सब नीचे गिर जाएगा, सब कुछ खराब हो जाएगा मेरा कीबोर्ड वीबोर्ड। चलो एनीवे, और ये ठंडा ठंडा होगा पूरा माहौल, ठीक है। <laughs> फिल्टर पेपर के छेद हंड्रेड नैनोमीटर से बड़े होते हैं क्या? हाँ भाई ऑब्वियसली, ठीक है। फिल्टर पेपर के छेद उससे बड़े होते हैं, तभी उसमें से उसके छोटी चीजें निकल जाती है, है ना भैया। एक आप हो जिसकी पढ़ाई मुझे समझ में आती है, नियति, नियति या नियति, that's so sweet of you, <laughs> thank you. चलो एनीवे एग्जांपल देकर रखा है हमको, ठीक है। हाँ, कॉलोइड क्या करता है, स्कैटर करता है लाइट को। स्कैटर मतलब जैसे कि अलग अलग डायरेक्शन में लाइट को स्कैटर कर देता है। जैसे कि देखो इसके थ्रू लाइट पास होगी तो स्ट्रेट निकल जाएगी, इसके थ्रू क्या करेगा, स्कैटर हो जाएगी। स्कैटर मतलब जैसे कि अलग अलग डायरेक्शन में से लाइट की जो बीम्स हैं वो स्कैटर हो जाएंगे, ठीक है, बहुत सही। और इसी को हम टिंडल इफेक्ट बोलते हैं। और ये देखो सस्पेंशन, सस्पेंशन में देखो कितने बड़े बड़े पार्टिकल्स हैं, इसमें से लाइट can not pass through, मतलब ऐसे से बहुत ही नाले का पानी निकाल लूं तो मैं उसके आर पार नहीं देख सकता ना, ठीक है। या फिर अगर टॉर्च चलाऊं तो टॉर्च भी लाइट आसपास नहीं आएगी, ठीक है। टिंडल इफेक्ट देख लो, टिंडल इफेक्ट क्या होता है, टिंडल इफेक्ट सॉल्यूशन में काम नहीं आता, मतलब सॉल्यूशन में नहीं दिखता। देखो सॉल्यूशन जैसे कि अगर इसके अंदर पानी होता, जैसे कि या फिर नॉर्मल कांच का ग्लास मेरे पास है नहीं यार, कांच के ग्लास में अगर पानी, ओहो ये तो विनी हो गई हमारी, ठीक है। कांच के ग्लास में क्या मस्त बिल्कुल ऐसे शॉट मारा मैंने टोपी का।
कांच के ग्लास में से अगर मैं टॉर्च जलाता हूं तो मुझे आर पर दिखेगी लाइट, पर उस कांच के ग्लास में से पास होती हुई नहीं दिखेगी ना। जैसे कि यहां पर देखो ध्यान से, यहां पे लाइट पास हो रही है, ये यहां से यहां पे लाइट पहुंच रही है, पर ये बीच में तुमको लाइट का बीम नहीं दिख रहा है ना, डायरेक्ट यहां से यहां पहुंच गई, ठीक है। पर जो कोलोइडल सॉल्यूशन होता है बी वाला, इसके अंदर तुमको एक पाथ भी दिखता है लाइट का, ठीक है। जैसे हमको सुबह सुबह कभी जल्दी से गलती से जल्दी उठ जाते हैं हम सुबह सात बजे की आ, क्या बोलते हैं उसको, भोर सुबह के साथ में, भोर भोर, अच्छा भोर ही सुबह को बोलते हैं, ठीक है, मधुर भोर, मधुर सुबह उठ जाते हैं हम, ठीक है। तो हमको जैसे खिड़की में जो छोटा सा छेद होता है उसमें से लाइट जो आ रही होती है, ठीक है, मस्त सुबह सुबह जो सूरज की लाइट आ रही होती है, उसका बीम हमको दिखता है ना पूरा रास्ता चलते हुए, और ऐसे धूल होती है बीच में, ऐसे डांस कर रही होती है। जरा कभी गौर से देखना उसको, ऐसे आ रहा, जैसे जहां पे तुमको बीम दिखाओ ना वहां पे घुस जाना ध्यान से और देखना कि ऐसे धूल के जो छोटे छोटे पार्टिकल्स है मस्त डांस कर रहे हैं। तो एक्चुअली क्या हो रहा है कि वो जो डांस करते करता ना, वो उस लाइट को, उस लाइट को स्कैटर कर रहा है अलग अलग डायरेक्शन में, ठीक है। अगर उस कमरे में धूल नहीं होती तो तुमको वो स्कैटरिंग या फिर वो जो लाइट है उसका बीम नहीं दिखता, ठीक है। चलो ब्राउनियन मोशन, हाँ वो तो ब्राउनियन मोशन, तो मतलब कहने का मतलब वो जो वो धूल के पार्टिकल्स नाच रहे हैं, ठीक है। मैं तुमको आसान फंडे समझा रहा हूँ, ब्राउनियन मोशन फिर तुम इलेवन ट्वेल्थ में ऐसे ही पढ़ोगे, ठीक है। चलो तो ये हो गया Tyndall effect, okay great. Component देखो तीन टाइप के मिक्सचर होते हैं, कौन कौन से, ट्रू सॉल्यूशन, कोलोइडल सॉल्यूशन, ठीक है, और सस्पेंशन, ठीक है। तो तीनों के अंदर जो कंपोनेंट्स के नाम है वो अलग अलग, तो हर चीज में कंपोनेंट्स, मिक्सचर मतलब क्या कि हमने दो चीजों को मिक्स किया, तो सॉल्यूशन के अंदर जिन दो चीजों को मिक्स करते हैं उनको हम सॉल्यूट और सॉल्वेंट बोलते हैं। कैसे याद रखोगे? अरे सॉल्यूट वो जो कम है और सॉल्वेंट वो जो ज्यादा है, ठीक है। पानी के अंदर शक्कर घोला तो शक्कर सॉल्यूट हो गया और पानी सॉल्वेंट हो गया। कैसे याद रखोगे? सॉल्वेंट देखो लेटर ज्यादा है ना, S O L V E N T, सात लेटर्स हैं मतलब ये ज्यादा है, और solute S O L U T E, छह लेटर्स मतलब ये कम है। ऐसे याद रख सकते हो। मैं तुमको बस याद करने के फंडे बता रहा हूं ताकि तुम एग्जाम टाइम में अगर कंफ्यूज हो जाओ तो तुमको ये फंडे आ जाए, क्लिक हो जाए दिमाग के अंदर। कोलोइडल सॉल्यूशन के अंदर हम जो दो चीज होती है उनको बोलते हैं disperse phase, dispersing medium. Suspension के अंदर हम जो होता है उनको बोलते हैं सस्पेंडेड पार्टिकल और सस्पेंडेड मीडियम, ठीक है। भाई नोट्स की खुशखबरी तुमको आज आज कल में मिल जाएगी भाई, अगर आज इस सेशन के बाद में और छह से सात की क्विज के बाद में अगर मेरे शरीर के अंदर थोड़ी सी जान बचती है तो आज ही मिल जाएगी, <laughs> ठीक है। चलो फिजिक्स का कंप्लीट रिवीजन साक्षी हम करवा चुके हैं, देखो जाके उसको, ठीक है। भाई यार मुझे ना तुम में से बहुत सारे लोग ना उठ के जा रहे हो तो क्या है कि मेरे यहां पर अपडेट नहीं हो रहा है सिस्टम में, ठीक है। मैं चाहता हूं मत जाओ यार, बैठे रहो, चिल करो ना। Okay any which way, next हम चलते हैं। ओके चलो ये हो गया। अब देखो कॉन्सेंट्रेशन क्या होता है, कॉन्सेंट्रेशन मतलब सॉल्यूशन, देखो कॉन्सेंट्रेशन मतलब कितना ज्यादा सॉल्यूट घुला हुआ है सॉल्यूशन के अंदर, ठीक है। तो ये दो टाइप के होते हैं, मास बाय मास और मास बाय वॉल्यूम, ठीक है। क्विकली बता देता हूं, मास बाय मास होता है mass of solute upon mass of solution, Mass of solution into hundred percent. और मास बाय वॉल्यूम सेम होता है, mass of solute upon mass of volume of solution, ठीक है। एक चीज, अगर मैं 100 ग्राम शक्कर, 100 ग्राम पानी के अंदर 50 ग्राम शक्कर डालता हूं तो पानी का जो मास है वो 150 ग्राम हो जाएगा, ठीक है। और अगर मैं 100, 100 एमएल पानी के अंदर, मतलब मान लो कि 100 एमएल ही 100 ग्राम, सौ, हाँ ग्राम पर लीटर होता है ना, तो 100 ग्राम पानी के अंदर कितना, 100 ग्राम पानी मतलब 100 एमएल पानी होता है, ठीक है, 100 ग्राम मतलब 100 एमएल होता है। अगर मैं इसके अंदर 50 ग्राम मतलब वही शक्कर डाल रहा हूं तो इसका वॉल्यूम इंक्रीज नहीं होगा, वॉल्यूम इसका 100 एमएल ही रहेगा भाई, इसका सिर्फ ये इंक्रीज होगा मास, क्योंकि जो शक्कर के पार्टिकल्स है ना वो पता है नई जगह एक्वायर नहीं कर रहे। देखो पानी मान लो कुछ ऐसा एक टाइल्स जैसा था, ठीक है, टाइल्स जैसा था, जो हमारा जो ग्लास है ना उसके अंदर जो पानी है उस टाइल्स के फॉर्म में था, ठीक है। तो जो H2O के मॉलिक्यूल्स होते हैं ना, मान लो कि वो ऐसे अरेंज थे, थोड़े दूर दूर अरेंज होते हैं ना, देखो लिक्विड के अंदर जो पार्टिकल्स होता है वो थोड़े दूर दूर अरेंज होते हैं, सॉलिड के अंदर बहुत पास होते हैं और गैस के अंदर और भी दूर दूर होते हैं, ठीक है। तो जो दूर दूर होते हैं तो बीच में जो जगह जगह बची हुई होती है ना, H2O के दो मॉलिक्यूल्स के बीच में जो जगह बची है उन जगहों पे जाके शुगर बैठ जाएगी, यहां पे शुगर के पार्टिकल जाके बैठ जाएंगे। इसी कारण इसका ओवरऑल साइज तो उतना ही रहेगा, ठीक है, भले इसका वॉल्यूम वॉल्यूम उतना ही रहेगा, मास तो बढ़ जाएगा, मास क्योंकि कंजर्व रहता है, ठीक है। चलो ये चीज है, ठीक है, और मास बाय वॉल्यूम वाला कर लिया, ठीक है, तो कॉन्सेंट्रेशन हो गया। अच्छा सैचुरेटेड मतलब कि इससे ज्यादा अब और हम नहीं घोल सकते इसके अंदर, ठीक है, एक लिमिट के बाद में शक्कर भी हाथ जोड़ लेगी कि बस भगवान अब मैं इससे ज्यादा और नहीं घोल सकती हूँ, ठीक है। एक टाइम ऐसा आएगा कि हम उसको घोल सकते घोल सकते, एक चम्मच डाली घुल गई, ठीक है, दो चम्मच डाली घुल गई, तीन चम्मच डाली घुल गई, घुलती जा रही घुलती जा रही घुलती जा रही है, ठीक है। पर एक टाइम ऐसा आएगा जब हम उसको और नहीं घोल सकते। तो हमको अगर उसके सॉल्युबिलिटी, यानी कि सॉल्युबिलिटी मतलब क्या होता है कि हम कितना घोल पा रहे हैं उसको, उसकी सॉल्युबिलिटी को बढ़ाना है तो हम टेम्परेचर इंक्रीज कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने देखा होगा कि गर्म पानी के अंदर शक्कर बहुत जल्दी घुल जाती है, ठीक है, एज कंपेयर टू ठंडे पानी में हम चम्मच से उसको गोल गोल घुमाते जाए, ठीक है। चलो टाइप्स ऑफ कॉलोइड्स, भाई ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, तुमको पता ही है बेसिक क्या है इसके अंदर, ठीक है, बेसिक सब क्या है तुमको पता ही है। जितने लोग अभी ज्वाइन करो ना भाई, अभी भी तुम पंद्रह मिनट से ज्यादा बैठो प्लीज, लास्ट के पंद्रह मिनट बचे हैं, पंद्रह मिनट बैठे रहो क्लास में, मत उठ के जाओ, ठीक है। सार्थक, साक्षी जो भी अभी अभी ज्वाइन हुए हैं, पंद्रह मिनट बैठे रहो भाई, कोई कोई सीन नहीं है, कोई कोई नहीं जा रहा है उठ के, ठीक है। चलो ओके, तो क्या हो जाएगा लिक्विड। अब देखो तुमको याद करने का फंडा बता रहा हूं, तुम ऐसे याद रखना, इसके हिसाब से डिस्पर्सिंग मीडियम के हिसाब से याद रखना, कैसे, gas gas liquid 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 solid solid solid. Gas in gas कभी नहीं होगा क्योंकि गैस इन गैस तो गैस ही हो जाएगा, तो इसलिए हम गैस इन गैस नहीं लेते हैं। Gas gas liquid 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 solid solid solid. और यहां पर फिर देखो गैस के सामने देखो liquid solid gas liquid solid gas liquid solid, ऐसे गैस लिक्विड सॉलिड, ठीक है। गैस सबसे फैली हुई, लिक्विड थोड़ा कम फैला हुआ, सॉलिड बहुत ही कम फैला हुआ, ऐसे करके इसको तुम याद कर लो। अब देखो लिक्विड इन, अब इसको याद करने का फंडा कुछ ऐसा है कि नीचे से याद करो, ठीक है, कुछ भी लगा सकते हो तुम, जैसे मैंने लगाया था सुबोध शर्मा जी फिर से इंग्लैंड फिर अमेरिका आए, ठीक है। अब तुमको जैसी इच्छा हो वैसे याद कर लो इसको, एक बार तुम ऐसे कर लेते हो तो तुमको पता चल जाएगा, ठीक है।
ये टेबल तो तुमको याद ही होनी चाहिए, ठीक है, ये टेबल तो तुमको याद ही होनी चाहिए। चलो सेपरेशन मेथड्स फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। सेपरेशन मेथड देखो, मिक्सचर तो हमने डिस्कस कर लिया, अब भैया हमको मिक्सचर को अलग अलग करना है। ये जो आपने मिक्सचर बनाया ना शक्कर और पानी का, ठीक है, ये दूध और शक्कर का चाय वगैरह बनाई आपने, हमको उनको अलग अलग करना है। तो कैसे अलग अलग करेंगे देखो, इन जनरल जिंदगी के अंदर अलग अलग डिफरेंसेस कैसे आते हैं, लोग सेपरेट कैसे होते हैं, किस कारण से सेपरेट होते हैं, because उनके बीच में कुछ डिफरेंसेस पैदा हो जाते हैं, किसी भी चीज का डिफरेंस। अरे भैया आप कैसे दुखी दुखी बातें कर रहे हो यार, बड़ी मुश्किल से तो भूला था मैं, फिर याद दिला दिया। <laughs> ठीक है, देखो ऐसा नहीं बोल रहा मैं, but in general, in general लोग या फिर किसी भी तरीके से सेपरेशन क्यों होता है, क्योंकि थॉट्स में डिफरेंस, किसी भी चीज में डिफरेंस हो सकता है, ठीक है। मान लो कि इन दोनों, जैसे ये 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 अलग हो रहे हैं, ये अलग हो रहे हैं और ये अलग हो रहे हैं, क्यों हो सकता है अलग? हो सकता है इनकी अर्निंग में डिफरेंस हो, हो सकता है इनके इनके सोचने के तरीके में डिफरेंस हो, हो सकता है इनके केस इनके अंदर कॉम्पेटिबिलिटी में डिफरेंस हो, मतलब इनको जो चीज अच्छी लगती है इनको नहीं लगती और इनको जो अच्छी लगती है इनको नहीं लगती। मतलब कहने का मतलब कब जब भी हमको किसी दो चीजों को अलग करना होता है हमको उनको भड़काना होता है, और उनको किस बेसिस पे भड़काते हैं, उनकी डिफरेंसेस के बेसिस पे, कि देख तू ऐसा सोचता है और ये ऐसा सोचते हैं तो इनसे अलग हो जा, ठीक है। ऐसे ही होता है ना जीवन के अंदर, ठीक है, ऐसे होता है जीवन के अंदर। तो वही चीज हमको यहां करनी है, ठीक है। हमको पहले डिफरेंस इन फिजिकल प्रॉपर्टी ढूंढना है कि भैया इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी में क्या डिफरेंस है और उसके बलबूते पे हमको भड़काना है अलग अलग तरीके से। सबसे पहला है फिल्ट्रेशन, ठीक है। अब देखो डिफरेंसेस कैसे हो सकते हैं, दरार कैसे पड़ सकती है, इन सब कारणों की वजह से पड़ सकती है, ठीक है। जैसे इंसानों में दरार कैसे पड़ सकती है सोचने के तरीके में, या फिर मान लो कॉम्पेटिबिलिटी में अलग अलग तरीके से, तो वैसे ही मिक्सचर केस में कैसे पड़ सकती है दरार, बॉइलिंग पॉइंट से, पार्टिकल साइज में डिफरेंस, अट्रैक्ट, इसमें इसमें डिफरेंस कि भाई कुछ मैग्नेट को अट्रैक्ट कर रहा है कोई नहीं कर रहा है, ठीक है। फिर इसमें डिफरेंस के सब्लिमेट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, फिर वेट में डिफरेंस, वॉलेटिलिटी में, वॉलेटिलिटी मतलब कि इवेपोरेशन कैसा हो रहा है, ठीक है, सॉल्युबिलिटी में डिफरेंस, ऐसा ऐसा करके हो जाएगा, ठीक है। चलो तो सबसे पहला फिल्ट्रेशन। फिल्ट्रेशन में डिफरेंस कौन सा, कौन सी चीज को हमने भड़काया, पार्टिकल साइज। भाई पार्टिकल साइज देखो, मैंने बोला इसको, इस मिक्सचर को बोला कि देख तेरे पार्टिकल के साइज बड़े हैं और इसके छोटे हैं, तो जब तू इससे पास होना तो चुपचाप तू ऊपर ही रुक जाना, क्योंकि तेरे पार्टिकल के साइज बड़े हैं, तुम दोनों अलग अलग हो जाओ, ठीक है। तो क्या वो बेचारे फिल्टर पर से गए और ये जो पार्टिकल्स थे यहीं रुक गए और पानी नीचे चले गया। क्यों? क्योंकि फिल्टर पेपर के जो पोर्स थे उसके साइज से बड़ा साइज था इसके उसका, ठीक है। जैसे कि ये है कॉफी बना रहे हैं मस्त फिल्टर कॉफी, हमारे इतनी सुंदर कॉफी नहीं बनती, हमारे तो गैस के अंदर दूध डालते हैं, दूध के अंदर कॉफी डालते हैं और चिपका देते हैं। बट जो थोड़ी अगर तुम अच्छे किसी रेस्टोरेंट वगैरह में जाओ तो बड़ी मेहनत से कॉफी बनाते हैं भाई, इसलिए हम चाय पी लेते हैं। <laughs> ठीक है, चलो फिर एक इवेपोरेशन, इवेपोरेशन मेथड, ये इसमें कौन सा डिफरेंस यूज करता हूं, वॉलेटिलिटी का डिफरेंस, ठीक है। जैसे कि कोई एक सब्सटेंस जल्दी इवेपोरेट हो जाएगा, कोई एक धीरे से इवेपोरेट होगा, ठीक है। तो जो जल्दी इवेपोरेट होगा उसको हम बोल देंगे कि चल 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 निकल निकल निकल, दूर जा, इससे दूर जा, तो इवेपोरेट हो गया, ठीक है। चलो ये इवेपोरेशन कैसे करते हैं भाई? ये देखो, ये बॉइलिंग, ये बॉइलिंग नहीं, देखो बॉइलिंग जो होता है पानी के थ्रू होता है। बॉइलिंग मतलब डायरेक्ट हमने पानी के अंदर कोई चीज डाल दी, ये तो इवेपोरेशन है। हमने यहाँ पर पानी इसलिए रखा है नीचे ताकि हम इवेपोरेशन के प्रोसेस को बूस्ट कर पाए। हमारे पास इतनी फुर्सत नहीं है ना कि हम दिन भर उसको सूरज में बैठे और देखें, ऐसे उसको ऐसे ताकते रहे, छह छह घंटे ताके जा रहे हैं उसको कि ये इवेपोरेट हो रहा है नहीं हो रहा है, इतनी फुर्सत नहीं हमारे पास में, तो हम उसकी स्पीड बढ़ा देते हैं। वॉलेटिलिटी बताओ एक बार, वॉलेटिलिटी मतलब कि कौन कितना जल्दी इवेपोरेट हो रहा है। जैसे अगर किसी की वॉलेटिलिटी ज्यादा है तो वो जल्दी इवेपोरेट हो जाएगा, किसी की कम है तो कम इवेपोरेट होगा। जैसे नमक और पानी के अंदर पानी की वॉलेटिलिटी अच्छी खासी होती है तो निकल जाता है, और नमक की कम होती है बहुत, इसलिए वो नमक वहीं रह जाता है, ठीक है। तो हमने क्या किया कि हमने इस, इसके अंदर मेन कंटेंट रखा हमारा, हमने डायरेक्ट पानी के अंदर नहीं डाला, हमने उसको पानी के ऐसे गैप रख के डाला ताकि पानी उसको थोड़ा थोड़ा हीट करेगा ना तो इवेपोरेशन जल्दी हो जाएगा, ठीक है। तो एक कलर डायफ्राम इंक, इससे हम सेपरेट कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया। लास्ट टेन मिनट्स, हाँ भाई last ten minutes. Crystallization, crystallization में भी सेम, देखो क्रिस्टलाइजेशन एक इवेपोरेशन का ही एडवांस तरीका है। तो जब हमको नमक और पानी को अलग अलग करना होता है ना, देखो क्या होता था कि नमक और पानी को अलग करने में कई बार है ना, अ, नमक के साथ पानी तोड़ जाता था, बट नमक की इंप्योरिटीज तो वहीं रह जाती थी, तो हमको और मेहनत करनी पड़ती थी बाद में, ठीक है। तो इसलिए हम नमक और पानी को क्रिस्टलाइजेशन से करते हैं ना, तो एक तरीके से करते हैं, तो उसमें क्या होता है कि सॉल्ट के क्रिस्टल्स बन जाते हैं। एग्जाम्पल है कॉपर सल्फेट एंड वाटर, ये देखो, ठीक है। तो यहां पर क्या हो जाएगा कि कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल्स बन जाएंगे, यहां पर ध्यान से देखो, ठीक है। क्रिस्टलाइजेशन एक हो गया। मैग्नेटिक सेपरेशन, ये तो बहुत आसान है, मतलब मैग्नेटिक नेचर, कोई चीज मैग्नेट को अट्रैक्ट कर रही है, कोई चीज मैग्नेट को अट्रैक्ट नहीं कर रही है, तो ये मैग्नेटिक सेपरेशन कहला जाएगा तुम्हारा, ठीक है। चलो कैसे, जैसे यहां पर मैंने और डाला, और मतलब जो हमारे सारे मेटल्स होते हैं, वो चाइना डिश क्या होता है, चाइना डिश कुछ नहीं होता है, एक कटोरी होती है जो हम उसको लैब में यूज करते हैं, उसका नाम चाइना डिश दे दिया, ठीक है। चलो तो ये पाउडर हो रहा है। अब ये क्या है, जो व्हील है ये मैग्नेट से बना हुआ है, ठीक है। तो जब ये यहां से पास होगा तो जो भी नॉन मैग्नेटिक चीजें होंगी तो वो यहां पे गिर जाएंगी, और जितनी मैग्नेटिक वाली होंगी यहां सब चिपकी हुई रहेगी, यहां तक चिपकी हुई रहेगी, यहां तक चिपकी हुई रहेगी और यहां से नीचे गिरेगी, ठीक है। तो ये अलग हो गया मैग्नेट वाला और ये नॉन मैग्नेट वाला अलग हो गया, ठीक है। चलो ऐसे एक और तरीका, जैसे कि रेत में सुई ढूंढते हैं, एक कहावत है कि रेत में सुई ढूंढेगा, तो रेत में सुई ढूंढने की एक निंजा टेक्निक है कि तुम एक चुंबक लेके चले जाओ, तो तुम चुंबक लेके ढूंढोगे ना तो अपने आप जो सुई होगी वो चिपक जाएगी उससे, ठीक है। चलो सब्लिमेशन, सब्लिमेशन डिफरेंस क्या आ जाएगा सब्लिमेटरी वर्सेस नॉन सब्लिमेटरी। जैसे कि इसका एक बहुत तगड़ा एग्जांपल है ammonium chloride and salt, ammonium chloride and NaCl, sodium chloride, ठीक है। ये तुम्हारे जो हमने कल मैराथन की थी जिसमें हमने सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए थे, उसमें भी हमने ये चीज डिस्कस की थी। तो बेसिकली क्या फंडा है इसका, फंडा कुछ ऐसा है, फंडा कुछ ऐसा है कि हमने यहां पर एक चाइना डिश रखी और उसके ऊपर उल्टा फनल रख दिया, ये, ये उल्टा फनल रख दिया। अब चाइना डिश के अंदर हमने अमोनियम क्लोराइड और सॉल्ट रख दिया। अब देखो अमोनियम क्लोराइड जो है वो सब्लिमेट हो जाती है, सब्लिमेट मतलब डायरेक्ट सॉलिड से वेपर फॉर्म में, पर सॉल्ट नहीं होती, ठीक है। तो अमोनियम क्लोराइड सब्लिमेट होते होते गई ढस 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 और ऊपर उसको कॉटन प्लग दिख गया, इसके वेपर्स को कॉटन प्लग दिख गया। तो अब क्या होगा कि ये, ये जो इसकी वॉल से चिपक जाएगी, ठीक है, वापस से कंडेंस हो जाएगी और इसकी वॉल से चिपक जाएगी फनल की। तो हमको नीचे यहां पर सिर्फ और सिर्फ, अ, सॉल्ट मिल गया और ऊपर हमको यहां पर वॉल से चिपका हुआ, अ, अमोनियम क्लोराइड मिल गया, ठीक है। चलो सेपरेटिंग फनल, देखो सेपरेटिंग फनल कब यूज करते हैं हम, जब हम इमिसिबल लिक्विड्स को लेते हैं, जैसे पानी और ऑयल, ये इमिसिबल है तो इसलिए हम अलग टाइप की फनल यूज करते हैं। नॉर्मल फनल कैसे होती है, ऐसी नॉर्मल फनल कुछ ऐसी दिखती है ना, ऐसी, ठीक है। ये सेपरेटिंग फनल है तो ये कुछ ऐसी दिखेगी इस टाइप की। इसमें क्या होता है कि जैसे थोड़ी देर तक हम रखते हैं तो क्या होगा कि जो केरोसिन ऑयल जैसे ऑयल वगैरह है वो अपना ऊपर आ जाएगा और पानी नीचे रह जाएगा। तो अब मैं क्या करूंगा कि इस नल को खोल दूंगा और इस नल को स्टॉप कॉक बोलते हैं इसको, हम नल को खोलेंगे नीचे गिरा देंगे तो क्या होगा कि ऑयल जब यहां तक आएगा तो मैं नल को वापस बंद कर दूंगा, तो मेरे पास में ऑयल अलग हो गया और पानी नीचे गिरा दिया मैंने, ठीक है, तो ये हो गया अलग। चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट डिस्टिलेशन। डिस्टिलेशन मतलब डिफरेंस इन बॉइलिंग पॉइंट। देखो जैसे ए एक लिक्विड और बी एक लिक्विड है, ए जो है वो 50 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल, सॉरी 50 तो बहुत कम हो गया, अ, 70 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल होता है और बी 100 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल होता है। तो मैं क्या करूंगा, मैं से-, इन दोनों का जो मिक्सचर है इसको है ना 70 डिग्री सेल्सियस पे बॉयल करना चालू कर दूंगा। तो क्या होगा कि ए बॉयल होकर वेपर्स बना लेगा और मैं उस वेपर्स को फिर अलग ले जाके कंडेंस कर लूंगा, और बी जो है वो वहीं का वहीं रहेगा, क्योंकि भैया वो तो मतलब उसके पास में तो वो तो ऐसे बॉयल होगा नहीं ना इस-, इतने टेम्परेचर पे, ठीक है। तो इसको कैसे करते हैं, इसको ऐसे करते हैं कि देखो ये कुछ ऐसा बहुत ही सिंपल सा इसका भी कंस्ट्रक्शन है। हमने क्या किया कि ये जो एक बीकर है इसके अंदर ये mixture of acetone and water, ये, ये mixture of acetone and water लिया। अब मैंने इसको बॉईल करना चालू किया, ठीक है, बॉईल करना चालू किया किसके टेम्परेचर पे, एसीटोन के टेम्परेचर पे, क्योंकि एसीटोन का बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, तो मैंने एसीटोन के टेम्परेचर पे बॉईल करना चालू किया। अब हाँ इंपॉर्टेंट डायग्राम्स भी है, ठीक है, ये, ये डायग्राम इंपॉर्टेंट ही है, ठीक है। ये मिसिबल लिक्विड्स है, इमिसिबल को तो हम सेपरेटिंग फनल से कर सकते हैं। अब क्या होगा कि बॉयल हो रहा है, बॉयल होते तो क्या होगा कि बॉयल होके बॉयल होके बॉयल होके इसके वेपर्स जा रहे हैं और यहाँ पे ऊपर हमने बंद कर दिया, इसको ऊपर बंद कर दिया, तो क्या होगा कि इसके जो वेपर्स हैं उसको कहीं तो जगह चाहिए जाने की, तो वो यहां से निकल जाएंगे चुपके से। अब ये जो फनल है ना, इसको हमने कोल्ड फनल बना रखा है, इसके अंदर हमने वाटर कंडेंसर लगा रखा है ताकि यहां से जो वेपर्स आ रहे हैं वो ठंडे हो जाए और वापस से उसको लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर दें। तो यहां हमको नीचे जो गिरता हुआ दिखेगा वो अल्कोहल हो जाएगा, ठीक है। Hello sir, I am a new student. Hello Pratigya, आप थोड़े से लेट आए बट कोई बात नहीं, आपका बहुत बहुत स्वागत है, अगली बार से आते रहना, ठीक है। अभी सेशन जो है वो खत्म होने वाला है, बहुत स्पीड से कर रहे हैं हम, ठीक है। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन क्या होता है, जैसे मान लो कि ए और बी दो लिक्विड्स हैं, इसका 70 डिग्री सेल्सियस है बॉइलिंग पॉइंट और इसका मान लो कि 85 डिग्री सेल्सियस है। अब देखो मैं 70 डिग्री सेल्सियस से बॉइल करूंगा तो पक्का ए तो बॉइल हो जाएगा, पर बी भी हल्का हल्का बॉइल होने लग जाएगा, क्योंकि उसका भी 85 डिग्री मतलब पास में है ना, तो हल्का हल्का सा बॉइल हो जाएगा वो, ठीक है, हल्का हल्का सा बॉइल हो जाएगा वो। पर हम क्या चाहते हैं कि ऐसा ना हो, बी अलग ही रहे। तो हमने बीच में उस सेम टू सेम कंस्ट्रक्शन के बीच में हमने ये यहां पर फ्रैक्शनेटिंग कॉलम लगा दिया। ये क्या है, बहुत सारे पार्टिकल्स हैं यहाँ पे, तो इन पार्टिकल्स के कारण क्या होगा कि देखो जो ये लिक्विड था हमारा, जैसे ए वाला लिक्विड और बी वाला लिक्विड था, तो जैसे ए वाले को हमको निकालना, तो ए वाला जो लिक्विड है वो तो आसानी से निकल जाएगा, ठीक है, इसके सारे वेपर्स, इसके वेपर्स के में इतनी एनर्जी होगी कि यहां से पास हो जाए फ्रैक्शनेटिंग कॉलम से और यहां से नीचे गिर जाए। पर बी जो है, सिंस कि उसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है, तो इसके सिर्फ हल्के फुल्के वेपर्स बनेंगे, तो हल्के फुल्के वेपर जो बनेंगे ना फ्रैक्शनेटिंग कॉलम से ही कंडेंस होकर वापस आ जाएंगे, वो ऊपर जा ही नहीं पाएंगे, ठीक है, बस।
क्रोमेटोग्राफी, क्रोमेटोग्राफी मतलब डिफरेंस यहां पर यूज होता है सॉल्युबिलिटी का। कैसे डिफरेंस यूज होता है देखो, हमने क्या किया, हमने एक पेपर लिया और उसमें एक इंक स्पॉट लगा दिया, ठीक है। अब यहां पर पानी जो होगा धीरे धीरे ऊपर जाना चालू कर देगा पेपर के अंदर। तो पानी जब ऊपर जा रहा है तो जो, अब देखो ये जो डाई है ना, ये डाई जो होती है ये अलग अलग कलर से बनी होती है, अलग अलग कलर के डाइज से बनी होती है, ठीक है, येलो, पिंक, ऑरेंज वगैरह। तो जैसे जैसे पानी ऊपर जाते आ जाएगा, ठीक है, तो जो पहले सॉल्युबल, जिसकी सॉल्युबिलिटी बहुत तगड़ी होगी वो फटाफट इसमें घुल जाएगा पानी के अंदर और पानी के साथ साथ ऊपर जाना चालू कर देगा। जैसे येलो कलर है तो येलो वाली डाई की सॉल्युबिलिटी बहुत तगड़ी है, येलो वाली सॉल्युबिलिटी की, येलो वाली डाई की सॉल्युबिलिटी बहुत तगड़ी है, तो जब पानी ऊपर जा रहा होगा तो इसको फटाफट सॉल्युबल करके फटाफट पानी के साथ ऊपर आ जाएगा। फिर ऐसे करके धीरे धीरे जिनकी सॉल्युबिलिटी कम होगी वो सब नीचे नीचे से ऊपर ऊपर आते जाएंगे। तो ये हो गया हमारे पास में क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। चलो सेंट्रीफ्यूगेशन, सेंट्रीफ्यूगेशन क्या होता है? सेंट्रीफ्यूगेशन कुछ नहीं होता। देखो हम जब भी किसी चीज को गोल गोल घुमा रहे होते हैं तो वो चीज अपने आप को पीछे की तरफ धकेलती है, ठीक है। जब भी मैं जैसे बॉटल को हम जैसे गोल घुमा लेते हैं, जैसे वो तुमने देखा होगा ना बहुत सारे वीडियोस वगैरह कि हम बॉटल को पूरी गोल घुमा लेते हैं, खुद ने भी घुमाया होगा भले ही खुले ढक्कन के साथ में, पर पानी नीचे नहीं गिरता। क्यों? क्योंकि इसका जो पानी है वो बाहर की साइड धका रहा है खुद को, ठीक है, उसको हम सेंट्रीफ्यूगेशन बोलते हैं। तो वैसे ही हम क्या करते हैं, जब भी हमको अलग करना होता है तो हम टेस्ट ट्यूब के अंदर जैसे दूध वगैरह, तुमने डेयरी वगैरह पे देखा होगा कि बहुत सारी जगह डेयरी पे वो टेस्ट ट्यूब के अंदर दूध डालते हैं और उसको एक मशीन के अंदर डालते हैं और उसको गोल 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 घुमाते हैं जोर जोर से। उसको क्यों घुमाते हैं जाके देख लेना, फिर नहीं देगा तो ठीक है, पास में आसपास कोई डेयरी हो, थोड़ी बड़ी डेयरी हो जहां पर कुछ कुछ ऐसा होता हो, ठीक है। अब उसको गोल गोल घुमाते तो क्या होता है कि ये जो, ये इसके जो इंप्योरिटीज है ना वो अपने आप को धकेलती है बाहर की तरफ। फिर जब हम सेंट्रीफ्यूगेशन करके, जैसे पहले देखो यहाँ पर सारी इंप्योरिटीज फैली हुई है, फिर थोड़ी देर बाद जब हमने सेंट्रीफ्यूगेशन किया, हमने गोल गोल घुमाया इसको, तो ये ऐसे गोल गोल घूम रही है, ठीक है। तो क्या हुआ कि इसकी जितनी इंप्योरिटीज थी वो एक साइड धका गई। अब हम जब इसको निकालेंगे तो हम उसकी इंप्योरिटी को इजीली अलग कर सकते हैं, ठीक है, जैसे सेंट्रीफ्यूगेशन की टेक्निक है। तो with this we come to the end of chemistry. Thank you so very much for joining in. बहुत तगड़ा मजा आया। आज छह बजे बस तुम लोग और आ जाओ मेरे साथ में, ठीक है, छह बजे तुम लोग और आ जाओ। छह बजे अभी कहां पे आओगे? Unacademy 9th and 10th YouTube channel के ऊपर हमें क्विज करने वाले हैं, बहुत ही फन क्विज होगी तुम्हारा। अगेन उसमें आधा एक घंटा कैसे निकल जाएगा पता ही नहीं चलेगा। वो तुम फोन पे भी दे सकते हो, जैसे तुमको बाहर जाना है तो तुम बाहर जाते हो तो फोन में क्विज देते जाओ, भले यूट्यूब का वीडियो ना देखो मेरा, बट एटलीस्ट वो क्विज दो। तो क्विज को ज्वाइन कैसे करना है, क्विज का कोड क्या है, वो सब तुमको उस वीडियो में देखने को मिल जाएगा, तो वो वीडियो एक बार चेक कर लेना, ठीक है। तो with this thank you so very much for joining in. अगर तुम लोगों ने अभी तक कोई सब्सक्रिप्शन चेकआउट नहीं किया तो मेक श्योर कि this is the perfect time to get a subscription. PC001 code लगा के तुम सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, हर चीज पे 10% का डिस्काउंट तुमको देखने को मिल जाएगा और इनफैक्ट तुम फ्री कोर्सेज अनलॉक कर सकते हो। बट मेक श्योर कि तुम क्विज में आओ जो शाम की 6 बजे होने वाली है, अभी थोड़ी देर में आधे घंटे के अंदर अंदर मैं तुमसे वहां मिलूंगा। क्विज भी फ्री होगी, मजा आएगा उस क्विज के अंदर। और आज जो हमारे पास में कितने लाइव व्यूअर्स हो गए हैं, एक सेकंड, हम स्क्रीनशॉट ले लें इसका जरा। भाई बहुत ही तगड़ा यार, सारे हमने 537 लाइव वॉचिंग कर लिया है, बहुत ही सही रिकॉर्ड हो गया है हमारा, ठीक है, बहुत ही मजा आ गया हमको। <laughs> ठीक है, ओके, तो हम इसको जरा स्क्रीनशॉट वगैरह ले लेते हैं, ठीक है, ओके। तो with this thank you. Leader board देख लेते हैं भाई, लीडर बोर्ड देख लो, ये लो, ये रहा लीडर बोर्ड आपका, ठीक है, ये रहा आपका लीडर बोर्ड। एक सेकेंड, हाँ जी, ये लीडर बोर्ड देख लिया। तो with this thank you so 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 very much for joining in. मिलते हैं 6 बजे जल्दी। नोट्स की खुशखबरी भी तुमको जल्दी मिल जाएगी। ये क्विज अटेंड करना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि भाई फिजिक्स को हाथ लगाए कुछ 10-12 दिन हो गए हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि वो 10-12 दिन के चक्कर में फिजिक्स पूरा गुल हो जाए दिमाग से, ठीक है। पहुँच जाना 6 से 7 बजे। जितने भी लोग आओगे वहाँ पर लिखना चैट में कि मैं स्पेशल क्लास से आया हूँ, मैं स्पेशल क्लास से आया हूँ, तो हम special shout out shout out खेलेंगे। तो with this thank you for watching this session. मुझे लगा, उम्मीद है कि तुमको बहुत पसंद आएगा। हमने केमिस्ट्री कंप्लीट कर लिया है, और अगर पसंद आया तो प्लीज 6 बजे वाली क्विज में आ जाना, सबके सब आ जाना, सबके सब, जितने लोग नए हो उतने भी पहुँच जाना, जितने पुराने हो वो सब पहुँच जाना, बिल्कुल पूरा भंडार लगा देंगे वहाँ पे हम, ठीक है। अभी के सेशन के लिए चलते हैं, तब तक हम कर लेते हैं हमारी छोटी सी स्माइल थेरेपी। जैसे ही मैं बोलूँगा स्टार्ट, तुमको 5 सेकंड के लिए सब कुछ भूल के, पूरे दिन की अच्छा या बुराई भूल के सिर्फ स्माइल करना है 5 सेकंड के लिए, ठीक है। चलो करते हैं start. Okay, with this, thank you for watching this video. I'll catch you guys at 6 p.m. today. Till then, goodbye. Love you. Thank you. Bye bye.